कि अब कि अब कि अब कर दो आ है अब आख आ इस बहुत ही खूब सरत सौट मीडल अब दा बैट करनेक्शन काव कॉर्मर के दिस्सा में चौके के साथ बल्ले बाजने अपना कि अब कि अब कि अब कि बहुत ही बढ़िया सुरवात यहां पर अच्छा अंदास खाता खुलनेगा फुल्टोस गेन खराब गेन थी सही नसियत स्क्वेर लेक के उपर से मिलेंगे पूरे छेरन बहतर इन सौट खराब गेन बैट डिलेवरी गॉद्ध कि अब कि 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 रिवर्स अटेम करने का प्रहास लेकिन उतनी ये बैक आफ लैंड गेन नहीं थी कि रिवर्स खेला जाए थोड़ी अगर सीधा खेलते तो रडार में वैसे ये गेन थी स्लोट में ये गेन थी 10 रन बाड के उपर है पहला ओवर चल रहा है इस बार एक रन के साथ स्कोर अब बढ़ेगा 11 रन स्कोर बढ़ता हुआ प्यूस अब पहली बार सामना करेंगे इस ओवर में अब जाए खुशक पहलोर की समापती 11 रन बिना किसी विकेट के नुक्सान पे लीला पॉल लायन्स लिला पॉल लाइन जिन्हों ने टॉस जीता था फिल्डिंग का फैसला किया था और वांदर वेला वाइकिंग्स को बल्ले बाजी के उपर आमंदरित किया था और बहुत ही बढ़िया पारी एक स्रही के द्वारा देखने को मिली अभी अभी युएस से लोटे है लेकिन फिर भी जो गेम यहां से वो क्रिकेट जो यहां से छोड़के गए थे ना ऐसा लगा वहीं से उन्होंने कंटीनी के अपनी गेम को और जानकारी के मुताबी एक वहाँ पर लेधर बॉल खिलते है वो तो क्रिकेट से लगातार जुड़े हुए है और एक स्पोर्स परस और बीस रणों की पारी मुरुगेस ने खेली थी सलामी बल्लेबास के रूप में तो अठासी रण बनाए थे 89 का टारगेट यहां पे लेके उत्री है और पहले वर की समापती पे लिला पॉर 11 रण बन चुके है भूमीन अब गेनबाजी का भार संभालेंगे सामने स्टलाट में गेन फिल्डर स्रेई गलती कोई करेंगे नहीं अमुमान आसान नहीं होता इस प्रकार का जब कैच आपको पीछे लेके दौड़ना पड़ता है पूरा प्रेजन्स ओफ माइंड आपका होना चाहिए नजरे अंतक गेंद के उपर आपको टिकाए रखनी पड़ती है और बखुबी तरीके से कच्छे फिल्डर की जो निशानी होती है न वो यहाँ पे साबीत करते हुए स्रेई अच दिन उनका अच्छा है अच कुछ भी वो गलत नहीं कर सकते और पहले विकेट का ग्यारा के उपर पहला विकेट गिरा है हैनिस अच्छे लग रहे थे लेकिन वैसे देखा जाएक हाफ वाली गें थी लेकिन नई गें में ये दिक्कत होती है जब गें नहीं होती है तो अमोमन हाफ वाली गें भी कई का बार ज्यादा हवा में चली जाती है और ग्यारा के उपर पहला विकेट गिरा है हैनिस पर्टिल आउट होने वाले पहले बल्ले बास डगाउट में वापिस जाएंगे और भुमिन क्या बात है गें बाजी में आए और विकेट के साथ उन्होंने अपना खाता खुला है सुरज नई बल्ले बास के रूप में एक बहुत ही खुबसरत कैच आज उन्होंने लिया था काव कॉर्णर की दिस्टा में अब सुरज नई बल्ले बास के रूप में उनके आने की वज़़ा यह है कि हैनिस को डगाउट में जाना पड़ा है यह अच्छा खूब सुरत कैच वहाँ पर स्रेई के द्वारा अच्छी गेन बाजी बहुत ही बढ़िया गेन क्या बात है खूब सरत गेन बाजी ओफ्स्टम के बाहर थोड़ा सफल करके स्वीप खिलने का प्रयास और सीधा विक्टो के उपर विक्टे संभाल नहीं पाए एक्सपोस हो गए वहाँ पे और अगर देखा जाए तो यह और कर यह गेन थी ब्लॉक हॉल में थी बिल्कुल ब्लॉक में यह गेन थी जो मार्जिन ओफ एरर बिल्कुल था नहीं वहाँ पे अच्छी गेन बाजी मानना पड़ेगा बहुत ही बड़िया गेन बाजी का प्रदसन इस ओवर में भूमिन के द्वारा पहले एक सैट बल्ले बाज सलामी बल्ले बाज हैनिस को चलता किया उसके बाद सूरज बीना खाता खोले डख लेके वापिस डगाउट में चले गए खूब सूरज गेन थी यह वैसे भी क्रिकेट में खास करेंगे भारतिय क्रिकेट में स्वीप एक डिंजर सौट माना जाता है वहीं प्रयास किया और विकेट का पतन लीला पॉल लाइंस अब थोड़ी दिक्कत में 11 ग्यारा रन 11 ग्यारा रन दो विकेट के नुकसान पे निर्वपटल नए बल्लेबास के रूप में बीच मैदान में अब अच्छा ओवर ये गुजर रहा है भूमिन के द्वारा बेहतरीन लगाता चेंज ओफ लेंथ देखने को मिला है अच्छी गेन यॉरकर ये भी थी आपसाइट की दिसा में और यहां से इस एंड से इस ओवर में देखा जाए तो भूमिन को अच्छा सपोर्ट मिल रहा है और अमूमन लेफ्टाम गेन बास है तो थोड़ा एंगल क्रियेट होता है ये नेच्राल एंगल होता है लेफ्टाम का बहुत ही बढ़िया अच्छी गेन बाजी काभीले तारिफ बहुत ही बढ़िया गेन बाजी का प्रदस्टन लगातार दो नटराजन वाली गेन दे पहले ऑप्षम के बाहर यॉरकर फिर बिलकुल विक्टो के उपर यह यॉरकर थी यह होना चाहिए अपने आप में एक कंसेस्टनसी होना एक अच्छे गिनबास की निशा नहीं है मेहंगा रहा था उसका खामियाजा यहां पर बुगता है उसका खामियाजा कवर किया है यहां पर लिला पॉलाइंस दो वर के बाद 12 रन दो विकेट के नुक्सान पर और इस पूरे टुनामेंट का आप लाइव टेलिकास देख सकते हैं स्माइल चैनल स्माइल चैनल फॉर यू वलसार से बिलोंग करते हैं ओपरेटर आनन पटेल और केमेरामेंट के तौर पे रौनक राठोड और हमारे साथ जाने पहचानी एक सक्सियत क्रीक हीरोस के स्कोरर काफी अनुभवी एक्सपिरियंस उनके पास सलमान रावत 845 मैचों का एक्सपिरियंस उनके पास और डीजे अपरेटर के तौर पे दिपेंड पटेल ओमसाई डीजे बामन विल से कि इस बार सीधे बल्ले से पॉइंट की दिश्चा में एक रन मिलेगा और कॉमेंटरी बॉक्स में राजे साचरियं मैं आप सभी का स्वागत करता हूं तीसरा ओवर है प्रगती पर तेरा रन है बार के उपर पिछला और बहुत ही बढ़िया रहा था भूमीन का सौड अच्छा ये लेकिन फिल्डर है मौजूद मात्रत दर्सक बनके रह जाएंगे थोड़ी सी दूरी थी वहाँ पर प्रयास किया लेकिन उतना इनफ उचाई उतनी थी लंबाई उतनी थी के छेरन देखे गई पारी का दूसरा ये छक्का पियूस पटल के बल्ले से आता हुआ गेन बाजी में परिवर्तन हुआ है भाविस पटल है ये इस बार स्वाट आम जैप खिलने का प्रयास लेकिन उच्छाल इस विकेट में आपको उच्छाल मिलेगा थोड़ी ओवर्कास्ट कंडिशन जरू चल रहे है अगल नहीं धर बॉल होता ना तो गेन बास को मज़ा आ जाता है ये ओवर्कास्ट कंडिशन अमूवन गूमाते है गेन को ये विकेट बहुत ही बढ़िया है रूम था अपस्टम के बाहर ज्यादा वाइड हो गई अपस्टम के बाहर वाइड कही सारा और इस वाइड की मज़द से स्कोर बढ़ता हुआ 20 रन पहला 21 माफ केज़ेगा अतिरी क्रणों का खाता खुला अपस्टम के बाहर लेकिन उसके लिए प्रोटेक्शन है वहाँ पे स्वीपर पॉइंट है गली में खेलाडी है थर्ड मैन है पीछे शॉट फाइन लेग है यह हवा में है लेकिन अपने ही फॉलो थुरू में है विकेट का पता नूत नहीं यह जो बाहुंस था ना विकेट का यह यहाँ पे परेशान हुआ है इसकी वज़ा से बल्ले बाद ने यह परेशानी के सामना करना पड़ा है डैक हीट किया था और अमूमन जब आब कॉरिडर अफ अनसर्टेंडी जो होता वहाँ पे अगर आप हिट करोगे न तो आपको अत्रीक बाउंस इस विकेट के उपर स्पेस्सेल ही मिलेगा और अत्रीक बाउंस को संभाल नहीं पाए उपरी किनारा लगा गेन बाज ने अपने ही फॉलो थुरू में एक सॉफ्ट डिस्मिसल और लीला पॉर लाइंस थोड़ी ट्रबल में 22 के उपर तीसरा विकेट किस्टा हुआ व्यूस एक अच्छे लग रहे थे एक छक्का जड़ चुके थे इस ओवर में लेकिन उनको भी वापिस अब डगाउट में चलता किया है साथ रन बना के वापिस चले गए हैस्टु डिपार्ट्स ऑन सेवन फेसिंग फॉर डिलिवरिस इंक्लूडिंग वन सिक्सिस इस ओवर की आखरी गेन होगी 22 रन तीन विकेट के नुकसान पे 89 का पीछा करने उतरी है लिला पॉल लाइन्स की टीम कि आप स्टॉम के बाहर कट किया है उसके लिए प्रोटेक्शन है बाउंडरी लाइन पे दूसरे के चेस्टा नहीं करेंगे और अब 23 कि तीन वर के समापती के बाद 23 तेईस रन तीन विकेट के नुकसान पे कि अब गेन बाजी का बाहर संभालेंगे स्विप खिलने का प्रयास था अच्छी गेन बाजी चेंज ऑफ पेस्ट वहाँ पे गती में परिवर्दन किया बढ़िया गेन बाजी पिर से उंगलिया गुमाए थी बहुत ही बढ़िया हाया में एक्सन है उनका अमूमन जो रिलीज डिगरी रहता है वो काफी उनका उपर से गिंद रिलीज होता है और खास करेंगे आपके पास चेंज ऑफ पेस्ट से उंगलिया गुमा सकते तो वह बल्ले बास को परिशन क कर सकता है जैसे इस ओर में देखने को मिला है अच्छी गेंद बाजी बहुत ही बढ़िया लेकिन ऑप्स्टम के बहुत दीशा से इस बार बढ़के और वाइट का ही सारा इस वाइट की मदद से 24 24 रन स्कूर बढ़ता हुआ इस बार हाफ वाली गेंद थी सीधे बल्ले से डाउन दा ग्राउंड है फिल्डर वहाँ पे मौजुद रन मातर एक ही प्राप्त होगा अच्छी गेंद बाजी इस ओर में भी पहला और जहां पे 11 रनों से सुरवात हुई थी उसके बाद दूसरे और मातर एक रनाय अबु रिवर्स अटेम नाकामियाब वहाँ पे प्रिमेडिटेडी सौट था पहले से मन बना लिया था और चेंज ओफ पेस गती कम हो तो उसके सामने यह रिवर्स वी उतना खासा अच्छा ओप्सन नहीं माना जाता इस पर गती थी यह चकमा दिया यह होना चाहिए गेंबाज में यह गेंबाज में होना चाहिए कि आप प्रेडिक्टेबल नहीं होना है चेंज ओफ पेस कर सकते लेकिन अंत में एकादा बीच में यह से तेज गेंध होनी चाहिए डॉट बाल के साथ ओवर की समाप्ती और अबाल के साथ गेंबाज प्रेडिक्टेबल नहीं होना है सब्सक्राइब करते हैं तो उनका जो इंटेंशन होता है वह ज्यादा से ज्यादा विक्टो के उपर गेंबाजी करना पड़ता है यदि अगर आप देखोगे ना फिल्डिंग पोजीशन भी बिल्कुल उसी लिहास से सब्सक्राइब करेंगे और कोई गलती नहीं कि पीछे हमन पटल कुद कप्तान है अमुवन विकेट की तौर पे वो खड़े रहते हैं बहुत ही अच्छी गें थी लगातार दबाव बना था बैसमें वांस तो गो फर दा बीक सॉट बट देर इस अडफिनेट एज एन मेक्स नुए नी मिस्टेक बिहाइं दो विकेट वाइड विकेट की पर हमन पटल इस नाइस बॉलिंग इस टेराफिक बॉलिंग बहुत ही बढ़िया घेनबाजी भूमीन के द्वारा पहले वर में भी दो विकेट निकाले से मातर एकरन दिया था और अच्छी सोच हेमन भाई की कप्तान की कि जो दबाव बना है वो दबाव को जारी रखा जाए उसकी छोटी गेन थी पूरा मौका था पूल सोट खेलने का लेकिन लॉंग लेक की दिशा में फिल्डर मौजूद है लॉंग लेक स्क्वैर लेक के बीच में से जब तक फिल्ड करेंगे एक रन आसानी से वहाँ पर प्राप्त किया और एक रन के साथ स्कोर अब बढ़ता हुआ 27 27 27 रन विकेंग जीनों ने अपना खाता खोला एक रन की मदद से अमीत के ओपर जिम्मेवारी होगी पूरी इस बार हटके रूम बना के अपने आपके लिए स्पोर्ट को पिक्क्या लैंद को पिक्क्या लैंद को बढ़िया तरीके से पड़ा है और मैक्सिमम जड़ा है इस सच्छे रन की मदद से 33 33 रन पांच वावर है चल रहा है यहां से मोमेंटम सिफ्ट करना होगा पहला हाफ जो भी गुजरा हो से आपको बूलना होगा दूसरे हाफ में वापसी करने क्रिकेट वापसी का खेल होता है अच्छी गेंदी एक रन आसानी से प्राप्त करने के कवर की दिशा में फिल्डर मौजूद है बड़ा सोट खिलने का प्रयास लेकिन वाइट का इसारा बल्ले बास से दूर काफी दूर निकल गई स्टेंड डिलीवर करने का प्रयास यह सोच अच्छी थी क्योंकि एक्स्ट्रा कवर में बाउंडरी लाइन के उबर फिल्डर है नहीं तो यह सोच अच्छी थी स्वीपर पॉइंट खड़ा है उपसाइट की दिशा में और लॉंग ओफ यह उपसाइट के उपर पीछे सौट थर्मेंट कवर बैकवर पॉइंट इस बार रूम था नहीं उतना सौट आम जैब जरूर खेला है मीड़ौन की दिशा में स्रेह मौज़ूद एक रन लेने का परियाप्त मौका इस एक रन के साथ अब स्कोर बढ़ता हुआ 36 रन 5 और की समापती 36 रन 53 रन चाहिए अब अठरा गेंदों में जीतने के लिए 53 रन रिकुवायर इन 18 बॉल्स रिंगल कप्तान गेनबाजी का बार संबालेंगे अच्छी गेन बहुत ही बढ़िया कठिन सवाल पुछा था पढ़ने के बाद थोड़ा काटा बदला था बाहर की और निकली थी लेक ब्रिक के अंदाज में लेक कटर ये गेन थी इस बाद सौट आम जैब बैक फूट पे गयो वेट ट्रांसपर किया अच्छा सौट आकवर्ड बाउंस की वज़त से वहां पे चौका मिल गया फिल्डर मौजू थे उचे लंबे कट के मुरूगें लेकिन रोक नहीं पाए और चौका ये वेलकम बाउंटरी जरूरत थी और इस चौके की मदद से 40 रन अब स्कोर बढ़ता हुआ 16 गेंदों में 49 रन चाहिए अब जीतने के लिए इस बाद लो फुल्टोस गेन बहतरीन तरीके से स्वीप खेला है और मिडल अब दा बैट वहां पे कनेक्शन हुआ है हाफ वेटर ये वैसे तो सौट था लेकिन ताकत पूरी लगी बहुत ही बढ़िया तरीके से वहां पे इंप्रोवाइस करके सौट को खेला 46 रन चटा हुआ है चल रहा है बहुत है सामने की दिस्था में हाफ फॉलिक गेंद है इंसाइड आउट सौट की अंदाज में सौट खेलने का प्रयास और मात्र वहां पे देखा जाए तो उंचाई प्राप्थ हुई एलिवेशन मिला नहीं इस बार हटके अपने आपके लिए रूम बना के खिलने का क्रॉस बैटर यह सौट सरी मौजूद बाउंडरी लाइन के उपर लॉंगान पर और अच्छे वर की समापती के बाद 49 उन्चास रन बारा गेंदों में 40 रन चाहिए जीतने के लिए तो एक ताबर तोड तेज पारी यहां से चाहिए ज़ादा से दादा मैक्सिमम में डिल करनी पड़ेगी यहीं कि 20 रन प्रती ओवर यहां पे जरूरत है यह ओवर काफी कुछ कुछ कुरूसल होगा यह इस ओवर के ओपर काफी कुछ डिपेंड करेगा और उसके लिए कप्तान ने जिम्मेवारी अब स्रेई को दी है भुमिन बहुत ही बढ़िया स्पेल अपना खत्मा किया दो वर में 12 रन देके 3 विकेट निकाले स्रेई पहला ओर बढ़िया रहा था मातरा 2 रन दिये थे एक महत्व पुरुन ओर में जिम्मेवारी दी है कप्तान ने फुल्टोस गेन थी और फिल्डर वहाँ पे बन गए दर्सक बहुत ही बढ़िया स्वाट पहली ही गेन के उपर 6 रन तो दबाव में अब गेन बास को लाने का प्रयास है बल्ले बास का लड़ना होगा यहां से ट्राइ करना होगा क्योंकि अमूमन हमने देखा है कल भी देखा था एक और में 16 चाहिए थे मिलन ने तीन गेनों में छक्के लागा के मैच को खत्म किया थे तो यह चमातकार हो सकता है अच्छी गेन थी इंतजार करना पड़ा क्योंकि फ्लाइट देते है गेन बास तेज गेन बास है लेकिन थोड़ा स्पीनर वाला अंदाज है उनका क्योंकि हाई डिगरी से गेन चुटता है और अगर आपके पास फ्लाइट होना तो वह बल्ले बास को दिक्कत में वो डाल करना पड़ा लेकिन चौके में गेन को तबदिल किया और स्कोर बढ़ता हुआ साथ रन दस रन इस ओर में आ चुके है ग्यारा रन इस ओर में आ चुके है 29 रन चाहिए 9 गेंदों में यह क्रिकेट एक बहुत इंटरस्टिंग खेल है यहां पे आप कुछ भी नहीं कह सकते 20 या 22 का उसाथ हमने बनते हुए देखा है कि छोटी गेन ऑप्स हम के बाहर कट क्या है स्वीपर पॉइंट में वन बाउंस फिल्डर के पास गेन जाएगी एक रन का परियापता मौका मिला और 61 एक साट रन और एक साजेदारी अच्छी हो रही इन दोन के बीच में 35 रनों की 14 गेंदों में साजेदारी हो चुकी है सेटप हो चुका है इस साजेदारी को अगर फीनिस में खत्म करते हैं न तो यह बहुत ही उमदा उनके लिए कॉन्फिनेंस हो गाई और वैसे भी नॉक आउट मुक पेस बैक बैक ऑफ लेंद रिंगल मौजूद थे वहाँ पर सॉट एक्ष्ट्रा कवर की दिशा में और जिसकी जरूरत थी जिसकी खोज थी यहाँ पर विकेट की वो स्रेई ने दिलाई है 61 61 के उपर पांचवा विकेट गीरा है और एक सेट बल्ले बाज विकेंड को चलता किया लेकिन 10 गेंदों में 20 रणों की एक उमदा पारी और अपनी टीम के लिए उम्मिदे बरकार रखे गए है और सबसे बड़ी बात अमित पटेल अभी भी वहाँ पर मौझूद है तो मैच यहाँ से कहीं भी मुड़ सकता है सांध गेंदे 28 रण ये एक इमपोर्टन गेंद होगी इस उबर की ये जो आखरी गेंद है वो काफी कुछ निर्भर करेगी कि आखरी ओर में कितने रण आपको डिफेंड करने पड़ेंगे या तो कितने का यहाँ पर रण जेस करना आएगा आखरी ओर में ये सब कुछ डिपेंड करेगा इस गेंद के उपर मेहल पडिल नहीं बल्ले बास के रूप में एक महत्वा पुरुन गेंद का सामना करेंगे फुल्टोस गेंदी और कलायों के सारे और पूरी ताकत के साथ चौका बड़ोरा इंपोर्टन ये गेंदी उसके उपर एक चौका मिला है तो ये थोड़ा रन कम करेगा और 24 रन अंत में छे गेंदों में अब चाहिए जहां पे 40 रनों की जरूरत थी 16 रन आये स्रेई के पिछले ओर में और वो मोमेंटम भी सिफ्ट हुआ है उस 16 रनों की मदद से छे गेंदे 24 रन चाहिए लड़े है यहां पे लिला पॉर लाइन्स की टीम जी है पहला हाफ अगर देखा जाए तो वांदरवेल वाइकिंग्स के पक्स में था लेकिन उसके बाद दूसरा हाफ बढ़िया बल्ले बाजी अच्छी वापसी की और भाविस अब आखरी छे गेंदों में 24 रन बचाने के लिए कप्ता ने जैमसान एंड से उनको लगाया गया है शी गेन बाजी वाइट काई सारा दुबार डालनी पड़ेगी और अब ट्वेंटी थी ते बीस रन चाहिए पांच गेंदे बची है बड़ा सोट खिलने का प्रासी इंबैलेंस वहाँ पे थोड़े हुए लेकिन फिर भी छे रन देके चली गई वाड़ा सोट क्या बात है गिरते पड़ते लेकिन अपनी टीम को उठाएंगे ये जस्बा कायम है इनका क्योंकि ये लड़ा ये गेम अब जीद के उपर आ चुकी है क्योंकि मनजीले जिद्धी है रास्ते भी जिद्धी है अब तो इनका होसला भी जिद्धी है बहुत ही बढ़िया बल्ले बाजी ये सोट अच्छा लगा इंबैलेंस थोड़ा जरूर हुए लेकिन ताकत पूरी थी छोटी पटकी वी गेन किनारा मिला पीछे किनारा अमुमन जब भी लगता है न तो तेज गति से गिन ट्राविल करती है थोड़ा काटा बदला था गेन ने दूसरा रण लेना चाहते है और नॉन स्ट्राइक एंड के उपर विकेट अपना अगर देखा जा तो अब तीन गेंदे 16 रण चाहिए तीन गेंदे बची है 16 रणों की यहां पर जरूरत है बहुत ही बढ़िया सोट बहतर इन क्या बात है स्टेंड एंड डिलिवर डिपोजेट किया लॉंगन के उपर से हाफ फॉली गेंड को बैक फूट पे गए वेट ट्रांसफर किया और कनेक्शन इतना बहतर के जो 16 रण चाहिए थे ना वो अब 10 के उपर आ गया है दो गेंदे बची है दसरन चाहिए क्या बात है बहुत ही बढ़िया जो उनका जज़बा है जीत का वो उन्होंने कायम रखा वो कहते हैं ना कि विजेता वो नहीं बनते जो कभी असफल नहीं हुए बलकि वो बनते हैं जो कभी हार नहीं मानते और इनोंने हार नहीं मानी है बहुत ही बढ़िया पारी उम्दा पारी अमित के द्वारा एक एकजम्पल सैड किया है अपनी टीम के लिए सभी टीमों के लिए किराब बे जजबा होना आपमें जीद होना जीतने की तो आप कहीं भी पहुंच सकते है बहुत ही बढ़िये ये भी सौड अच्छा है फिल्डर को है दूढ़ा वहाँ पे जिसकी जरूरत थी प्रयास अच्छा था सौड भी अच्छा था लेकिन अनफॉर्चुनेटली दुर्भाग्य साली माने जाएगे फिल्डर को दूढ़ निकाला डीप लॉंग लेक की दिसा में और जो एक उम्मीद की लौ थी अब वो ऐसा लगता है कि दीरे दीरे बूझ रही है यहाँ पे क्योंकि एक गेंद में दस रन चाहिए अगर एक भी ज्यादा गेंद नहीं आती लिगल डिलिवरी होती है तो यहाँ पे जीत का पंच लगाया है वांदरे वेला वाइकिंग्स ने मितुल नहीं बल्ले बास के रूप में अब एक गेंद और दस रन चाहिए अगला मुकाबला जो है उंडाच और सुपर किंग के बेच में तो सुपर किंग ने टॉस जीत के बैटिंग ली है उंडाच की टीम फिल्डिंग के लिए रेडी रहेगी और आखिर में विकेड यहाँ पे मिला है और एक गोल्डन डग भी आया है तो नौ रन से इस मैच को जीता है काफी कुछ ड्रामेटिकल यह मैच रहा लेकिन अंत में वांदर वेला वाइकिंग्स रियली वाइकिंग्स की तरह खेले किंग की तरह खेले उन्डास की टीम जल से जल फिल्डिंग के उपर आ जाएंगी बीना टाइम वेस्ट किये तो बहुत ही बढ़िया इस मुकाबले को देखने में मज़ा आया अच्छी क्रिकेट दोनों तरप से देखने को मिली टॉस जीता था वैसे लिला पॉल लाइंस ने फिल्डिंग का फैस्टा किया था अठा सीरन बॉर के उबल लगा दिये वांदरवेला वाइकिंग्स ने 89 का पीछा करने उत्रे थे लिला पॉल लाइंस की टीम पहला हाफ काफी अच्छा रहा था वो वांदरवेला वाइकिंग्स के पक्स में रहा लेकिन एक उमदा पारी अमित के द्वारा 16 गेनों में 29 और वीकेंड 10 गेनों बाइंस केल वांदर वाल उक्वारी स अवार बाली नाम पना आओर गो वाली अवार वाली के असे के दाली लाइकिंग्सWell झाली का ँ्क्वार. भीका पार्म हाँक्वार किहां रहा षांबिगक्स here경 झाल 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 किया तार्गेट बॉर्ड के उपर रखना चाहते हैं जो लक्सियां का दबाव है वो पहले बॉर्ड के उपर रखने की उनकी मंसा है सिन्धाई की उंडाज को यहाँ पर पहले फिल्डिंग के लिए उनना मंतरित किया है जल से जल्द मुकाबला सुरू होगा मैस अप प्रिमियल लीग पाटिदार समाच के द्वारा आयो जित आठ टीमें इस प्रत्योगीता में हिस्सा ले रही है सभी नॉकाउट मुकाबले वन डे फिनिस साथ मेच आज पूरे दिन इसस जैमसन क्रिकेट ग्राउंड के उपर झाल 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 है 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 इस तुनामेंट के अगर ऑफिस सेल्स की बात की जैए इस मैच में अंपायर के तौर पे स्रेई पटेल और अदिपतेस जंपायर की भूमिका में नजर आएंगे स्कोरर के तौर पे हमारे साथ सलमान रावत आठ सो पैथिस मैचिस का उनके पास अनुपव और इस पूरे टुनामेंट का इस मैच अप पाटिदर प्रीमियल लिग 2022 पहले सीजन का पूरा आखोदे का हाल आप सुन पाएंगे स्माइल चैनल फॉर यू जिसके ऑपरेटर है विष्टा आनन पटेल बलसार से बिलोंग करते हैं और कैमेरामेंट के तौर पे रोनक राठोड बहुत ही बढ़िया खुपसुरत कैमेरा कैप्चरिंग उनके द्वारा और डीजे की सुवीधा यहाँ पे ओम साइं डीजे दिपेंड पटेल जो बामनवेल से बिलोंग करते हैं और अज़ा कॉमेंटेटर राजे साचारिय में आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारे मित्र और हमारे पैनल के दो और बहुत ही बढ़िया कॉमेंटेटर मिस्टर सरपराज भाई माकडा और राज चोहान आज अपने व्यक्तिगत और ओकेजन में बीजी है बहुत ही बढ़िया वो भी दो कॉमेंटेटर सरपराज भाई माकडा और राज चोहान बीजी है आज कहीं और अपने परस्टनल ओकेजन में रिवर्स है टाम किया है लेकिन फिल्डर है सौट थर्मेन के उपर सिंद्धाई सुपर किंग्स जो टॉस जीत के जीनों ने बैटिंग का फैसला किया प्रसांत और मेहुल कप्तान नॉन स्ट्राइक एंड के उपर मेहुल स्ट्राइक के उपर है प्रसान एकरन बॉर्ड के उपर लग चुगा है कि अप्स्टम के बहार रूम था कट करने का प्रयास लेकिन रैंज में थी नहीं थोड़ा जल्दी वहां पर बल्ला चला इसहल लगा गेन बाज ही बहुत ही बढ़िया पार्थ पटेल अच्छे गेन बाज है पाटीदार समाथ से एक बढ़िया गेन बाज के तौर पे उबरे है पार्थ पटेल इस बार छोटी गेन थी गुड लेंद के ओपर टपा पड़ने के बाद बहुती बड़िया तरीके से जल्दी पोजीशन में आ गए और क्रॉस बेटेड वहाँ पे सौट आम जैब पूल खेला स्क्वेर लेक की दिशा में एक बहुत बहतरीन चौका बटोरा और खाता खोला प्रसंद इस चौके की मदद से अपना वेरी अरली ओफ दे माक विद बाउंटरी सा स्टलाइड स्टॉट आफ लेंद दिलिवरी वांस तो ट्राइड परफेक्ली स्टाम जैब पूल और चोवर्स दे स्क्वेर लेक अरिया फर दे बाउंटरी और दे स्कोर फाइड रन बहुत ही बड़ी आई है सौट पैक फूट पे जाके गुड लेंद की गेंद के उपर मिडल अप दा बैट कनेक्शन ये कंट्रोल में इतने अच्छे थे ना कि जैसे ही गेंद बल्ले के उपर लगी छे रन की छाप लग गई और स्कोर इस छे रन की मदद से बढ़ता हुआ 11 रन और पारी का ये पहला छक्काता हुआ प्रसांद के बल्ले से इस बार अपर करटा अपसाइड की जिसा में रूम था हवा में ज्यादा खेला है नो मैंसलर में गेंगिरेगी लेकिन देखे जाएगी चौका बहुत ही बढ़िया बल्ले बाजी नाम है प्रसांद पटेल चौके की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ पहले और की समाप्ती के बाद सीन्दाई सुपर किंग 15 रन सुपर किंग है ना तो सरवात उस प्रकार की होगी पंद्रा रन बीना किसी विकेट के नुक्सान पर पहली दो गेंदे तीन गेंदे अगर देखी जाए तो अच्छी रही थी पार्त की लेकिन उसके बाद एक बड़िया चौका बटोरा वहाँ से कॉन्फिरंस आया फिर दूसरी गेंदे के उपर और फिर ओपसाइट के बाहर एक उच्छाल वाली गेंद को अपर कट में तबदील करके चौका बटोरा आसिस अलेजंडरी क्रिकेटर उनाई से बिलॉंग करते है गेंबाजी के उपर और समके बाहर एक्स्ट्रा कवर की दिसा में स्ट्रैड एंड डिलिवर लुक एट द पोज ओफ मेहुल पटेल देखने लायक यह सौट था खड़े खड़े और बहतरी न सुर्वात यहां पर भी सोर में मेहुल जॉइन द पार्टी विद प्रसान पटेल इन द सेकंड ओवर और छेरन के साथ आसिस का स्वागत किया है उन्चे नम्बे करके वो प्लेयर है बले बाजे बाउंस वाली गेंदे उनको ज्यादा परेशान करती नहीं है यह भी सौर्ट अच्छा है यह भी सौर्ट बहतर है इस बार भी स्ट्रेंड एंड डिलिवर यह छेरन वाला लगातार बैक टू बैक टू सिक्सिस पहले कवर का एरिया चुना उसके बाद लॉंग ओफ के उपर से हुवाई यात्रा पे गेंद को बेजा नाम है मेहूल पटेल बहुत ही बढ़िया पारी एक लीडिंग फॉर्द एक्जम्पल यहाँ पे सेट कर रहे है 27-27-27 रन इस छेरन की मदद से अब यह भी छोटी गेंदी बैकफूर्ट पे यह इनको परेशान नहीं करेंगी काव कोरनर की दिशा में मिलेगा चौका आउट फिल्ड बहुत ही तेज है और पूरी तरीके से कंट्रोल में है मेहूल पटेल क्योंकि कॉन्फिरंस जब एक बड़ा स्वाट आपको खास करके बूस्ट हो जाता है तो वहीं कॉन्फिरंस नजर आ रहा है बल्ले बाजी में मेहूल क्या चौके की मदर से 31 31 ताबढ़ तोड बरिया पारी मेहूल पटेल के द्वारा चार गेंदे 17 रन यह भी इस बार सीधा जिस दिसा में से गेंद आई उसी दिसा में तेज गती से गेंद को डिलीवर कर दिया डिपोजिट कर दिया साइट स्क्रिन के सामने चौका बटोरा दो छक्के, दो चौके, इस ओर में स्कोर बढ़ता हुआ 35 रन मेहंगा अवर गुजरता हुआ 20 रन अल्डेडी इस ओर में आ चुके है और आसिस एक लेजंडरी क्रिकेटर है लेकिन यहाँ पे प्रतिष्ठा की जंग थी वो जीती मेहूल ने doesn't matter about the experience, doesn't about the reputation because it's a question of reputation of Mehul Patil इस बार भी, कडाक बले बाजी, ताब अड़तोर, क्या बात है इतना बहतर सौट, छे रन देके चला गया, stand and deliver ताकत भी है, इनके पास, और किस दिशा में गेन को बेजना है न सही तरीके से जानते है, उनको मालूम है कि गेन किस रडार में आ रही है, किस लेंध की उपर आ रही है, कहां पर बल्ला चलाना है, ये बली बादी जानते है, ये अगर अंतक्तिक गयना, तो काफी नुक्सन पहुचा के जा सकते है, उन्डाज को, और छे रन की मदद से छक्का जड़ा है, और इस सब पूरी तरीके से इस उवर में एक वनवे ट्राफिक रहा है, चार छक्के, दो चौके, 26 रन, 32 रन माफ कीजिगा, आसिस पडल के पहले ओर में आये, चार छक्के आये, दो आपसाइट की दिशा में, दो आनसाइट की दिशा में, और जहां पे छे रन के साथ सुरुवात की थीस उवर की, और छे रन के साथ ही खत्मा कर दिया, दो वर के बाद 47 रन, सिंड़ दै सूपर किंग बिना किसी विकेट के नुकसान पे पिशला वर बहुत ही बढ़िया था, पूरी तरीके से धवा बोला, बहतरीन पारी मेहुल पटेल कप्तान है, साथ गेने 33 रन, चार छक्के, दो चौके समिल, और साथ में प्रसांच, पांच गेन्दों में 14 रन, एक छक्का उन्होंने भी जड़ा है, दो चौके उन्होंने ज़रूरत थी इस एक बहुत ही बढ़िया सुरुवात की खास करके पावर प्ले में, तो वो सुरुवात मिल चुकी है, ओर आई मिटंन अब गेन बाजी का बार संबालेंगे गेन्बाजी में परिवरतन कावरीं एंड इंड से अब गेन बाजी का संबालेंगे दोर 47 रण ऑंसाइट प बाइमाँ में तो और बांब सेटालिस रन ओंसाइड पे लोंगव कॉरननर डीप में स्क्वेर क्रॉस बेड़ेट सौट खेलने का प्रयाज वैसे लोफ फुल्टोस थी आप्स्टम के बाहर हवा का रूख भी काफी कुछ असर करता है इस ग्राउंड के उपर जब से यहां पर ग्राउंड बना है वहां से में देखता रहा हूं कि हवा का रूख एक इंपोर्टन पहलू रहता है फिर से क्रॉस बेड़ेट सौट खेलने का प्राइस है सौट सिलेक्षन थोड़ा मुझे गलत लग रहा है क्योंकि आप्स्टम के बाहर फुल्टोस हाफ फॉल लिकिन अगर सीधे बल्ले से खेले तो थोड़ा परिणा बेहतर हो सकता है क्योंकि एक्ष्ट्रा कवर बाउंडर कि अंपायर दिपेस पटिल के द्वारा दिपेस पटिल अंपायर फ्रंट अंपायर और स्क्वेर लेंग अंपायर स्रेई कि अगर फोटीनाइन उन्चास रंग लेकिन क्या है इनको स्टेंड डिलिवर करने का इनका एक ट्रेड मार्क सौट है मेउल का वो ज्यादा पसंद करते हैं अच्छी गेन बहुत ही बढ़िया वाइडीस यॉर कर कटिन ये सवाल था जो पिछला ओवर जहां पे 32 रन आये थे उसके बाद तुरंत दूसरे ओवर में एक बढ़िया सेट बल्ले बास जो अच्छी बल्ले बास ही कर रहा है उसको खामोस रखना अच्छे गेन बास की न अच्छी सोच जानते है कि बड़े सोट आना ही रहे तो एक दो एक दो से स्ट्राइक रोटेट करना स्कोर बाड को चलाना एक अच्छी साजेदारी यहां से होती है और इन दोनों के बीच में पहले विकेट के लिए साजेदारी भी हो चुकी है पचास रुनों की तो प्लै गेंबाजी बहुत ही बढ़िया लाजवाब गेंबाजी का प्रदस्थन अगर आप इस गेंबाजी में खासियत देखोगे न तो ज्यादा चेंज ओफ लेंथ दिखा नहीं है ज्यादा वेरियस इनोंने दिखा नहीं है लेकिन बस अपना जो कॉन्फिरंस है ब्लॉक हॉल म तो यह एक अच्छे गेंबाज की निशानी होती है तीन ओर के बाद 51-51 रन बिना किसी विकेट के नुकसान पर 17 की ओसत से पहले तीन ओर में रन बने है मितेस पड़ेल अपने पहले ओर में मातरा चार रन दिये बॉलिंग चेंज हैस बिन वर्क येर फॉर दा उंडाच पार्थ इन इस सेकंड ओवर फ्रॉम कावेरी एंड इन दे फॉर्थ होवर श्टार द प्रोसीडिंग इन फॉर्थ होवर पार्थ पटिल पहला ओवर महंगा राहता पंदरा रन आये थे लेकिन श्ट्राइक गेंद बाजे कप्तान ने बरोसा दीलाया है अच्छी गेन आई और कंती लेक्स्ट्रम के बाहर विकेट कीपर वहां पे आसिस बीट हुए अच्छी फिल्डिंग का प्रदर्शन पीछे सॉट फाइन लेक की दिसा में लेकिन कॉपल अफ रंस दो रन लेने का पूरा मौका कर दो कि अत्रिक में रन गीने जाएंगे अच्छी गेन थी यह पैरों को पकड़ा था बल्ले बास के कि अच्छी गेन फिर से वापिस उसी लाइन और लैंथ के उपर यहां पर बल्ले बास के पैरों के उपर ओन साइड लेक साइड ओरियेंटेड गेन बाजी दो गेंदों के उपर परेशान किया और इस पहले ओर में और इस ओर में अगर कंपेरिजन देखा जाए ना पार्त का तो उन्होंने बदला विये किया है कि गती ज्यादा इस बार प्रोड्यूस कर रहे है इस ओर में बहुत ही बढ़िया बैक ओफ लें गेन थी क्रॉस बैटेड सॉट खिलने का प्रयास इस नाइस बालिंग हिटिंग उन्टो गूड लेंथ एरिया और पेस इस इनफ फर बीद बैस्में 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 वन्स ट्राइब बीग विद ग्रॉस बैटेड ओर मीड विकेट बट इस नाइस बॉलिंग रियली जहां पर दोवर में 47 रन बने थे और पिछले आठ गेंदों की बात की जाए तो मातरा छे रन आये हैं तो अच्छी वापसी बहुत ही बढ़िया इस बार भी सायद कीनारा लगा ऐसा लगा मुझे या क्रॉस बैटेड सॉट लगातार क्रॉस बैटेड बल्ले बास ये बल्ले बास पसंद करते हैं लेकिन उसके लिए क्या है ना थोड़ा आपके आर्क में गेंद चाहिए और सबसे बढ़िया बात क् बैक ओफ लेंद तो भी आप क्रॉस बैटेड सॉट का आपको परिणाम मिल सकता है लेकिन यहां पर उपर गेंद बादी तो हुई है लेकिन बिल्कुल हुआ क्या सरीद के करीब से गेंदे गुजर रही है अच्छी वापसी पार्थ की कि अपसाइट की दिशा में एक्ष्ट्रा कवर में डीप में फिल्डर मौजुद और इस एक रन के साथ स्कोर अब बढ़ता हुआ 55 पच्पंद रन इस उबर की आखरी गेंद होगी दो रन मात्र इस उबर में आये है अभी तक अच्छी तरीके से खत्म करना चाहेंगे पा खामोसी जो चा गई थी ना उसे बड़े सौट के साथ उस खामोसी को खत्म किया है और छे रन के साथ ओवर की भी समाप्ती हुई है चार ओवर की समाप्ती पे 61 स्कोर बढ़ता हुआ और 13 गेंदों में 23 के उपर खेल रहे 23 के उपर प्रसांद पटेल 11 गेंदों में 35 के कवाले में जाएंगी बहुत ही बढ़िया सौट था प्रेसर रिलिस करने वाला ये सौट चार ओर के बाद 61 बिना किसी विकेट के नुक्सान पर सिन दई सूपर की करके बाका जाएंगा एकिस विके बादिया सौ ता के बादिया सौट झाल झाल और विकेट मिला है जी यहां एक सेट वले बस और मीतेस डिजव करते थे विकेट को क्योंकि पहला और भी बहुत ही बढ़ी आ रहा था मातरा चार अन दिये थे तो यहां पर विकेट की संभावना थी उनके ओर में उसी लिए कफ्ता ने उनके उपर बरोसा रखा और गेन बाजी के उपर उनको लगाया क्योंकि विकेट की तलास थी उनको और एक बड़ा विकेट यहां पर मिला है मेहुल के रूप में 61 एकसंट की उपर पहला विकेट की रहा है एकसर्ट रनों की साजेधारी यहाँ पर दूटी है तो दूसरा हाफ यहाँ पर विकेट आया है दूसरे हाफ में पहली गेंट के पर और मितेस पहला और भी अच्छा रहा था मातरा चार अंदिये थे सेड बल्ले बास को खामोस रखा था जो सुरुवात मीली थी उसे थोड़ा कंट्रोल में लाये थे मितेस और विकेट को अपकेक सा उन वो कर रहे थे डिजव कर रहे थे और बड़े बल्ले बास को वापीस बिजस्तने हल नहीं बल्ले बास के रूप में और पैरों को पकड़ा इस बार भी बल्ले बास के और स्रेः का इसारा वाइड फुल्टोस गेन थी विकेट की बर बीट हुए और बाई के रूप में चौका मिलेगा क्योंकि तेज गती से हमोमन फुल्टोस आसान नहीं होता इस गेन को रोकना और बहुत ही बढ़िया स्कोर यहां पर बढ़ता हुआ अब 66 मिलेट हक में गया बल्ले से बल्ले गेन लगी नहीं लेकिन फिर भी चौका दे के चली गई पर अब कर दो के लिए कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अच्छी गेंबाजी हो रही है इस ओवर में एक बाई का चौका जरूरा है लेकिन उसमें गेंबाज की कोई गलती थी नहीं यह भी अच्छी गेंथी बिल्कुल जड में ब्लॉक होल में गेंदा आली कठीन सवाल पुछा था वहाँ पे आस्किंग टॉफ क्वेस्टन बाई दमितेस नॉट अप्रॉपर रिप्लाई बाई दस नहल और इस सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ शिक्स्टी सेवन श्नेहल पडेल आफ्दमाग विद दस सिंगल पांच वावर ये प्रकती पर है अच्छी गेन ये भी खोद के निकालना पड़ा कॉपी बुक स्टाइल में सीधे बलने से कॉवर की दिशा में मानना पड़ेगा ला जवाब चौका आज के दिन का सबसे मेरे लिहास से कुपसरत सोट क्योंकि अपने आपके लिए जगा बनाई थोड़ा हटे लैंथ में बिल्कुल फुल फेस अप दा बैट लैंथ को पड़ा और बिल्कुल क्रेकेटिंग सोट कॉपी बुक स्टाइल में कॉवर एक्स्ट्रा उगर के बीच में जो गैप थाना उसे दुंडा इस प्रकार के सोट देखने में खूपसूरत लगते हैं क्लास दिखाता है यह बल्ले बास की कि इन्हें के पास ताकत भी है और सीधे बल्ले से खिलने की नजाकत भी है और चौके की मदद से स्कूर बढ़ता हुआ 71 क्रोस बैड एट सोट खिलने का प्राइस बारत ताकत इस्तमाल करना चाहते थे लेकिन ओवर की समापती डॉट बॉल के साथ यह ओवर हुआ समाप पांच ओवर के बाद 71 इककतर सीधे सूपर किंग एक विकेट के नुकसान पे मेहुल जीनोंने 12 गेनों में 35 रोनों की एक पारी खेली पहले विकेट के लिए 61 रोनों की साजेदारी की प्रसांद के साथ और अब जिम्मेवारी होगी प्रसांद के उपर 15 गेंदों में 27 सामने श्नेहल पटेल मौजूद है इस ग्राउंड के उपर जब पहला टूनामेंट हुआ था नौसारी वर्षा लेवा पाट ओला नेम प्लीज अगर ओर अप्र अग्यार गंदवाजी का बाहर समभालेंगे गंदवाजी परिवर्तन के रूप में अवर जैमसन एंड से गेन बाजी करेंगे पहली गेन के उपर छक्का बड़ो रहा है स्निहल इस ग्राउंड से बलीबादी वाकिफ है ग्राउंड के चपपे चपपे से यहां के मैनेजर है विकेट किस प्रकार से खेलती है कहां पे उच्छाल है और कहां से आप स्पॉट को पिक कर सकते यह सब बलीबादी जानते है पीच कुरेटर भी है यहां के वो बड़ा सोट खेलने का इस बार उंगलिया गुमाई थी प्रयास था के बड़ा सोट खेले लेकिन उसके लिए थोड़ा गेंद की लाइन्थ को पढ़ना पड़ेगा वहां तक जाना पड़ेगा बहुत ही बड़ा सोट इस बार रडार में है आर्क में है और मिडल अप दब बैट फूल फेस अप दबैट स्क्वेर लेक की दिशा में बहतर इन सोट वहां पे मानना पड़ेगा अपने आपके लिए थोड़ा रूम बनाया थोड़ा बैक फूट पे गए और क्रोस बैट एडिये मैक्सिमम जड़ा ये गेंद बाजी अच्छी है थोड़ा उनसे दूर रखने का प्रयास है उंगलिया घुमाते हैं अगर आपके पास इंडेक्स फिंगर का इस्तमाला बच्ची तरीके से कर सकते तो इस विकेड में गुमाओ भी मिलेगा इस बार रडार में गेंद थी सौट अच्छा था बढ़िया था काफी तेज गजी से गेंद ट्राविल कर गई फिल्डर के पास और एक रन के साथ वहाँ पे संतुष्ट होना पड़ेगा अस्तनिहल को और अब स्कोर बढ़ता हुआ 84-84 रन छठा ओवर चल रहा है ये भी अच्छी गेंद थी वैसे तो थोड़ी उपर डाली थी बड़ा सोट खिलने का जरूर प्रयास था क्रॉस बेटेड सोट काफी प्रयास की है प्रसान ने एक दो बार सफुलता मिली है लेकिन ज्यादा तर बीट हुए है क्रॉस बेटेड सोट खिलने का प्रयास में अब अच्छे और की समाप्ती हो चुकी है सिंदधाई सूपर किंग 85 एक विकेट के नुकसान पे आट गेंदों में 14 के उपर स्निहल और प्रसान 16 गेंदों में 28 के उपर खिल रहे हैं कि अब घेनबाजी का भार संभालें के काविरेंड से 85 पंचा सीरेंड बाड के उपर लग चुके है सात्वा वल्ले के आए है जई ये 12 गेंदे काफी कुछ महत्व पून होगी कितना टार्गेट आपको मिल सकता है रची सुरवात सिंदधाई सूपर किंग को मिली है उचे उसे बड़े स्कोर में कनवर्ट करना जरूर चाहेंगे क्रोस बैड हवा में है सागर वहां पे लेकिन दर्सक बनके रह गए हवा के साथ ये सौट खेला और हवा के साथ ये बेनिफिट मिलता है इस ग्राउंड के उपर और खास करके जब इस एंट से गेनमाजी होती है तो यहां से हवा का रुख गेन बाजों को, अबलने बाजो को मदद करता है अगर आप सहीं स्पोर्ट को पिक कर सकते हैं लेंद को बढ़िया तरीके सागर आप जज करके शौट खिलोंगे happening हवा का रुख मदद करेगा पीक दा लेंद वेरी अर्ली पीक दा स्पाट वेरी अर्ली कनेक्शन बहुत ही ठीक हुआ छेरन देखे गया इस बार बड़ा सोट खिलने का प्रयास लेकिन निगाहे कहीं और थी गेन कहीं और चली गई यह सोच अच्छी आपस्टम के बाहर थोड़ा बल्ले बास से दूर रखा जाए फिर से वहीं प्रयास था बल्ले बास से दूर रखने का उपरी किनारा लगा लेकिन जो सौट फ्रम लो विकेट कीपर आसिस प्रयास जरूर किया लेकिन वहां पर दूर रह गई गेन्स विकेट की पर से 92 बानवे रन फिल्लिंग में परिवर्तन पीछे एक सौट फडमेन है बैकवर्ड पॉइंट है एक्स्टा कोवर है क्रोस बैटेड ओन साइड की जिशा में खिलने का प्रयास था लेकिन ये थोड़ी गेंद उपर थी रडार में थी नहीं और थोड़ा सौट जल्दी खेले गती जो थी उसे पढ़ नहीं पाए लेंथ थी उसे पढ़ नहीं पाए और अच्छी वापसी गेंबाज जई पडल की सांतरन अब तक इस ओर में आये हैं लेकिन उतने ज्यादा ये फरक नहीं करेंगे क्योंकि दो गेंदे अगर ठीक तरीके से निकाल लेते हैं तो ये उम्दा ओर बाना जाएगा खास करके डेथ ओर में क्योंकि साथ वावर चल रहा ही है फुल्टोस खराब गेंथी है और सही नसियत प्रदान की है श्निहल ने फुल्टोस गेंबाट डिलवरी विद्धा मैक्सिमम ओवर दा स्क्वेर लेग एरिया और छे रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ नाइंटी एट रन और दोसों के स्ट्राइक रेट से बल्लेवाजी कर रहे है यहां पे श्निहल पटेल दस गेंदेव का सामना किया और 20 रन अच्छा अपना फॉर्म दिखाया है और अच्छा साथ निभाया था मेहुल के जाने के बाद और साजेदारी अच्छी हो रहे है इन दिनों के बीच में सागर मौजूद है और अच्छी फिल्डिंग का प्रदसन यहां पे निष्चित तौर से दो रन बचाई अपनी टीम के लिए और इन दो रन की मदद से सो रन का अकड़ा छुआ है यहां पे सिंदाई सूपर किंग ने साथ ओर के बाद सो रन बोर के उपर लगा दिये है स्कोर अप तीन फिगर में जा पहुँचा है विकेड मातर एक ही की रहा है और सबसे अच्छी बात 39-49 रनों की साजेदारी इन दोन के बीच में हुई है जई के पहले ओर में 15 रन आये है महंगे वो भी साबित हुए है अमर पटल अप गेन बाजी के उपर आखरी ओर में कावेरियंट से गेन बाजी का भार संभालेंगे उंड़ा अच्छा ड्रिम लेंड के लिए लेकिन जो स्कोर चाहिए थे ना सिंदे सूपर किंग का फैसला सही साबित हुआ है चोटी पटकी वी गेन थी पटकोगे तो पड़ेगे फटके हमारे सरपरास भाई हमेशा बोलते है कि इस वीकेट के उपर पटकोगे ना तो फटके पड़ेंगे और बहुत ही बढ़िया सोट कंट्रोल में थे पूरी तरीके से बैक फूट पे गए और सबसे अच्छी बात क्या होती है ना पूल सोट खेलने के लिए कि आपका हेंड आई कॉर्डिनेशन बिल्कुल सही होना चाहिए आपकी जो नजरे होती है वो गेंद के उपर होनी चाहिए बिल्कुल सही तरीके से और कंट्रोल और बैलेंस वो सही होना चाहिए ये अच्छी गेंथी ये ब्रेक करवा सकते है एक ओफ स्पीनर की जो खासियत होती है वो इनके पास है इंडेक्स फिंगर गुमाते है इनका रिष्ट बिल्कुल सीधा रहता है और अंत में रिलीज अच्छा करते है इस बार भी लेकिन कदमों का इस्तमाल ओफ स्पीनर की गेंद को जहां से टपा पड़ा वहीं से पिक किया लेंद को पड़ा लेंद को जज़ किया स्पॉट को पिक किया और लॉंगन की उपर से छक्का बटोरा फिल्डर थे लेकिन दर्सक बनके रह गए क्या पारी खेल रहे प्रसांद पटेल तीन रन अब दूर है मात्र अपने अर्धस अतक से वन वन टू एक सो बारा रन ये भी मेहंगा ओवर गुजरता हुआ इस बार हाफ ओल गेन डाउन दा ग्राउंड दूसरे रन की चेस्टा करेंगे और अच्छी रनिंग बीट्वीन दा विकेड क्योंकि फिल्डर काफी दूर था वहाँ पे पार्थ जब तक वहाँ पे आके फिल्ड करेंगे पूरा मौका था परियाप्त मौका दो रन लेने क 114 रन एक रन मातर दूर प्रसांद 49 के उपर 22 गेंदों में एक अच्छी साजेदारी पहले की मेहुल के साथ और क्या बाद है वाट वे टू फिनिस वे अफ दौ फिप्टी ब्रिंग अफ फिप्टी एन क्या सहीं वहाँ पे उन्होंने एक अंदाज अपना दिखाया है बहुत ही बढ़िया अंदाज में खत्म किया है वाट वे टू प्रिंग अद फिप्टी सता की यह आधा था लेकिन महत्व इसका ज्यादा है और क्या प्लेयर ने समाबांधा है बहुत ही बढ़िया पारी और छे रन एक और मिलेगे इतनी बढ़िया फॉर्म में है तो दिक्कत होगी नहीं हाफ ओल इगे ने लगा तर इनके रडार में रहती है कि तब आठ होवर की समाप्ति के बाद 126 रन 126 हुए है 127 का टार्गेट मिला है सिर्दाइ सूपर किंग जिन्होंने टॉस जीतके बैटिंग का फैसला किया और टीम मेनेजमेंट को भी लगा कि यह फैसला उनका बिल्कुल सही था क्योंकि जब आठ होवर में आपके पास ब के से बदल जाता है टीम का एक होसले के साथ उत्रे की सिर्दाइ सूपर किंग की टीम और यह जो होसला मिला है ना उसका पूरा स्रेज आएगा प्रसंद पटेल आज के दिन का दूसरा आधा सतक बना है 25 गेंदों में 61 एक साट रन नाबाद पारी और मेहुल पटेल 12 आठ होर की समापती के बाद 126 रन हुए है प्राप्त क्या होगे इतने परियाप्त तो आने वाली कहानी अब आपके साथ रूबरू करेंगे आपके सामने बया करेंगे कुछी देर में दूसरी पारी की आखो देखा हाल के लिए आपके साथ वापिस जुडेंगे 127 का टार् आपके साथ जुडेंगे जेदारी पहले की मेहूल के साथ और अग्याद पर आप स्कूर कार देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया पारी प्रसान 61-61 की और खुबसरत सुरवादी मेहूल पटल ने और अच्छा फिनिस की आंत में श्निहल 22 रन और अच्छी साजेदारी पहले विकेट के लिए स्क्राल 22 सोला incarnation, कि लिए सम्ट याो जी बायर पाराफ . उत्तत्र तोन राफ्ट 3 विससेदार विकेट के अच्छी स्कूर है। झाच्छी साजेँ déjà कि गगि असीका है वित तो पत्तक्राण है 계속 eveningS झाल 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 कप्तान मेहूल पड़ेल खुद गेन बाजी में भी लीड करेगे अपनी टीम को अच्छे हर्फन मौला और लाउंडर खिलाडी है तेज गेन बाज भी करते हैं कई कबार स्पीन गेन बाजी भी करते हैं आफस्टम के बाहर वाइड का इसारा पहला रन बाड के उपर लगता हो वाइड की मदद से रिवर्स एटम किया है बैकवर्ड पॉइंट के उपर से फिल्डर को बीट किया है हाथों में लगी थी वैसे तो गेन तो हाफ़त चांस तो यह माना जाएगा ड्रॉप चांस में गिना जरूर जाएगा कनेक्शन अच्छा हुआ था लेकिन ताकत जो आनी चाहिए वो मिली नहीं और एक रन के साथ बल्ले बाज ने अपना खाता खोला टीम का स्कूर बढ़ता हुआ दो रन सौट अच्छा है यह लेकिन मिड़न की दिशा में श्नेहल डाइरेक्ट त्रो चाहिए कहानी खत्म करने के लिए के जी नहीं अच्छी फिल्डिंग का प्रज़सन पहले बल्ल्ले बाइज दबाऊ बनाना चाहते थे फिल्डर के उपर लेकिन अच्छी फिल्डिंग का प्रज़सन द्वार मीड़। की दिशा में अच्छी गेन बाजी थोड़ा फ्रंट फूट के ओपर इन्वाइट किया था सीधे बल्ले से खिलने का प्रयास था लेकिन लेंथ को पढ़ने में नाकाविया अच्छा वर गुजरा है मेहुल के द्वारा मात्रा दोरन इस ओर में अब तक दिये है आखरी गेन के ओपर हवाई फायर किया है सामने चौका बटो रहा है वन बाउंस ट्रेट इन्डू दा फैंस इतना सीधा के तीर भी सर्मा जाए स्ट्रेट एजन एरो और चारन के साथ ये ओवर हुआ समाप पहले वर की समापती उंडाच ड्रिम लेंड छे रन बीना किसी वि कर दो और अब डॉट बॉल के साथ यहां पी ओवर की समती माफ कीजिगा थोड़ी दिक्कत हुई थी जरा स्कोरिंग में उसकी वज़ा से तो अब कन्फरमेशन हो चुका है पहले और की समापती साथ रन बीना किसी विकेट के नुकसान पर अमित अब गेन बाजी का भार संबालेंगे कावेरी एंड से दूसरे ओवर में पहले और में साथ रन दिये मात्र कोई विकेट गीरा नहीं 117 का टारगेट यहाँ पे सेट किया है पहार जैसा लक्षांक यहाँ पे खड़ा कर दिया सिंदै सूपर किंग ने बहुत ही बढ़िया पारी प्रसान के द्वारा देखने को मिली अंतक डटे रहे अपनी टीम को लीड किया और अब गेनवाजी में वह कॉंफिरेंस कोर का जो है वह रहेगा क्योंकि जब बड़ा स्कॉर बड़ा टार्गेट आपके पास होना तो मार्जिन ऑफ एरर गेनवाज के लिए काफी कम हो जाता है दबाव जो होता है ना वह थोड़ा कम रहता है अगर आप एकादा सिक्स लग भी जाते हैं आपको तो वह ज्यादा उतना मैटर करता नहीं क्योंकि आपके बास डीपोजीट में रन होते है उतने अमित अब गेनवाजी करेंगे कि अमर पहली बार सामना करेंगे अच्छी गेन थी चकमादिया उपसाइट के उपर फ्लाइट थोड़ी प्रदान की थी गसिट के खिलने का प्रयास्ता स्वीप खिलना चाते थे अच्छी सुर्वात अमित की सुर में पीछे एक सौट फाइन लेग है डीप मीड विकेट थर्टी यार सर्कल के अंदर स्क्वेर लेग डीप में है लॉंग अन बाउंट लाइन के उपर है इस बार क्रोस बैटेड ऑपसाइट की गितिसा को खिलना चाते थे अक्रोस दलाइन लेकिन अच्छी गेन बाजी है अर्क से बल्ले बाज़ की अर्क से दूर रखने का प्रयास से उनके räडर में देना नहीं चाहते है अच्छी सोचे गेन बाज़ की है इस बार connection हुआ इस बार बल्ले के उपर gain चड़ी है तो देखे जाएगी 6 रन बहुत ही बढ़िया shot ये middle of the bat connection भी हुआ और जो spot था न उसे बहतरी इन तरीके से pick किया है और ये जादा confidence बढ़ाएगा बल्ले बाज अमर का दो गेंदे dot हो चुकी थी उसका दबाव था तो ये थोड़ा pressure release करेगा 6 रन की मदद से 13 रन फिल्लिंग में तबदिली होगी अब long on के filter को mid wicket की दिसा में खड़ा कर दिया है और स्नेहल खुद अब mid on के उपर 30 यार circle के अंदर offside के उपर cover है extra cover है mid off है सामने गली position है छोटी पटकी हुई gain खराब gain थी पूरा समय लिया अपना और shot arm वहाँ पे full face of the bat ये shot खेला और ताकत पूरी थी shot के पीछे छे run की मदद से 19 run ये अच्छा over गुज़रा है इस बार पैरों के पर गेंथी बल्लेवास के पैरों को पकड़ा है वहाँ पे और पैरों के पर गेंथे कराई थी लेक बाई अत्रिक मेरे अन गीने जाएंगे और सिंगल लेक बाई की मदद से 20 run up score पड़ता हुआ ति ये ओवर थोड़ा अच्छा गुज़र रहा है उड़ा ड्रिम लेंड के लिए पहले ओर में जहां मेहुल के मात्रा साथ रन आये थे तो इस ओवर में दो मैक्सिमम दो चक्के जड़ चुके हैं स्ट्राइक क्यों पर अब जैनिस फिल्लिंग में अब तब्दिल्या राइट हैं के लिए सौट थड़ में हैं पीछे इस बार आप्स्रम के बाहर सफल करके अपने आपके लिए थोड़ी जगा बना के डाउन दा ग्राउंड सौट खेला है लॉंग ओन के उपर फिल्डर मौजूद है रन एक ही मात्रा प्राप्त होगा और इस एक रन के साथ ये ओवर हुई समाप दोवर की समापती 21-21 रन ब उन्डाच ड्रिमलेंड 127 का यहाँ पे पीछा करने उतरी है क्योंकि पहार जैसा लक्षांक यहाँ पे खड़ा किया है सिन्दै सूपर किंग की टीम ने 126 रन बनाए थी विकेट मात्र एक ही गवाया था उन्होंने बहुत ही बढ़िया साजेदारी पहले विकेट के लिए उसके बाद दूसरे विकेट के लिए भी हुई और एक बहुत ही बढ़ा टार्गेट यहाँ पे लेके उतरी है उड़ाच ड्रीमलेंड की टीम सुरुवात अच्छी हुई है दो और में साड़े दसकी ओसत से 21 रन बने है राज अब गिनबाजी का बार संबालेंगे कलियारी से गरिल्यू क्रिकेट खिलते है गिनबाजी परिवरतन के रूप में पाउर प्लेख खत्म होने के बाद अब जैमसान एंड से राज सामने की दिसा में हाफ ओली गेंती स्ट्लोट में दिस नेहल है पीछे फिल्डर नीचे फिल्डर और पहले विकेट का पतन यहाँ पे अमोमन सेफ फिल्डर है स्नेहल गल्ती करते नहीं है अब जैमसान एंड से फिल्डर पहले विकेट का पतन यहाँ आएंगे कॉमेंटरी बॉक्स में संपर करेंगे सलमान रावत का विकेट के साथ यहाँ पे सुरवात हुए इस और में कप्तान ने विकेट के लिए राज को लगाया और अपने कप्तान के भरों से के उपर खड़े उत्रे है राज पार्थ नहीं बल्लेबास के रूप में सॉर्ट यह सीधा है अपने फॉल्टर में फिल्ड किया है अच्छी गेन बाजी बढ़िया गेन बाजी राज के द्वारा गती है इनके पास और जो पिछला सॉट जो विकेट अगर आप देखोगे न तो वो हवा के विपरुद वो सॉट खेला था हवा का रूख कावेरी एंड के और चल रहा था उसके विपरुद सॉट खेलने के प्रयास में विकेट मिला है इस बार बैतरीन सॉट कनेक्शन अच्छा फिल्डर को बीट किया है लेकिन बाउंडरी लाइन पे है फिल्डर वहाँ पे अमित मौजुद जब तक फिल्ड करेंगे एक रन लेने का पूरा मौका था और पार्थ ऑफ दमाक विद्ध सिंगल स्कोर बढ़ता हुआ नों बल्ले बाजों को पहली तीन गेंदे विकेड भी आया है और जब भी अमूबन विकेड मिलता है तो गेंद बाज का थोड़ा कॉंफिनेंस बढ़ जाता है उसकी लाइन लेंथ गती सब कुछ थोड़ा अलग लगने लगता है इसलिए अमूबन ज्यादा तर गेंद बाज विकेड की तलास करते हैं और अब 22 रन उंडाच यह सौड अच्छा है ब्यहतर है सौड लेंद को अच्छी तरीके से वहां पर जच किया है लेंद को पड़ा है और मैक्सिमम छक्का वहां पर जड़ा स्क्वेर लेक के उपर से गुड लेंद के उपर वैसे दो गेंद टपा खाई थी लेकिन गती कम थी और पूरा वहां पर समय लिया बल्लेबाज अमर ने अपना और सौटाम जैप पूल बहुत ही बड़ी आया खेलते हैं अमर छे रन में उसे डिपोजिट कर दिया स्क्वेर लेक के उपर से 28-28 रन बल्लेबाज है अमर पटेल और स्कुर बढ़तावा 34-34 तीसरा ओवर ये चल रहा है विकेट आया लेकिन थोड़ा महंगा भी हो रहा है ओवर इस बार क्रॉस बैटेड हवा में ज्यादा है लेकिन उतनी उचाई मिली है लंबाई भी मिली है कि देखे जाएगी पूरे छे तो डॉट बॉल के साथ जाओ ओवर हुई थी शुरू हूँ वहाँ से अब अच्छे रन के साथ ओवर को खिया एक खत्म तीन गेंदों के उपर लगातार तीन मैक्सिमम बैक टो बैक कंजुगिडो थ्री सिक्सेज बाई अमर पटेल पहले स्क्वेर लेक के उपर से फिद दो लॉंग उन के उपर से तीन ओर के बाद 40 रन एक विकेट के नुक्सान पर करते हैं कि मैं लीला पॉर से बिलॉंग करते हैं कि लिफ्ट आम गेनबास एक और गेनबाजी में परिवर्तन मैंग पटेल पहली गेन के उपर एक रन के साथ 41 रन स्कोर बढ़ाया है चौथा और यह प्रकती पर है कि इस बार आप्स्टम के बाहर दुबारा डाननी पड़ेगी वाइट का इसारा है स्रेई पटेल के दौरा 42 बाया लिस रन आप्स्टम के बाहर पीछे सौट थर्मेन है एक बैकवर्ड पॉइंट है कवर है लॉंग आप सामने बाउंटरी लाइन के उपर अच्छी गेन, you miss, I hit straight into the block hall अमर की पारी को यहाँ पे समाप्त किया है एक बढ़िया पारी, उम्दा पारी अमर पटेल आट गेंदों में 30 रन के उपर खेल रहे थे, नौमी गेंद आई सीधी ब्लॉक में, सीधी ब्लॉक हॉल में और विक्टो को वहाँ पे एक्सपोस कर दिया, बहुत ही बढ़िया उम्दा गेंद बाजी और लिफ्टाम गेंद बाज, अमोवन उनसे अपेकसा करते है के ब्लॉक हॉल में गेंद आएगी, यॉरकर आएगी, कठिन सवाल ये पूछेंगे और वहीं हमारी अपेकसा के उपर खरे उतरते हुए, लिफ्टाम गेंबाज मयंक और तलास थी यहाँ पे विकेट की, सिंधे सुपर किंग को वो दिलाई है, मयंक ने बायाल इसके उपर दूसरा विकेट गीरा है, अमर पटेल एक सैट बल्ले बास को चलता किया है, 9 गेंदों में 30 रन, 5 छक्के उसमें सामिल तो सिंगल उन्होंने लिये ही नहीं है, सभी जो 30 रन बनाए वो सभी छक्के के मैक्सिममम के आए इस बायरा उपसाइट की दिशा में क्रॉस बेटेड आसेज पटेल नहीं बल्ले बास, एक रन के साथ खाता खोला, एक लेजन्डरी क्रिकेटर आसेज पटेल उनाई सिंधर से गरलू क्रिकेट खेलते हैं मुवन 43 तयाल इस रन चौथा वर प्रगति पर है, यह वर अच्छा गुजर रहा है यह छोटी गें थी लेकिन उतिनी तरीके से पूरे कंट्रोल में थे नहीं पार्थ उसकी वज़़ थी कि थोड़ा लैक उफ बाउंस उच्छाल का अबाव नजर आया और इस विकेट में आपको कई कबर अनिवन बाउंस भी देखने को मिलेगा ओवरल मतलब स्पॉर्टिंग विकेट है यह टर्न भी है, उच्छाल भी है कई ऐसे पैची से जहां पे गेंदे थोड़ी उच्छाल का अबाव भी लेती है इस बार आपस्टावी की दिशा में कवर और मीड़ोफ के बीच में स्टिहल मौजूद है जब तक फिल कर एगर रन लेने का पूरा परियाप्त मौका मिला इस एक रन की मदद से 44-44 स्कूर बढ़ता हुआ जिमाफ की गया 45-45 रन और डॉट बॉल के साथ ये ओवर की समाप्ती चार ओवर की समाप्ती के बाद उड़ा ड्रीमलेंड का स्कूर है 45 दो विकेट के नुकसान पे अच्छा ओवर पीछला मयंग का गुजरा मातरा 5 रन आए और एक विकेट भी हासिल हुआ जिस समाफ्य विकेट के बाद आए कि इसनेहल एक और लिफ्टाम गेंद बाज अब गेंद बाजी का बार संबालेंगे कावेरी एंड से गेंद बाजी परिवर्तन में दूसरे हाफ में अब गेंद बाजी के सुरुवत करेंगे इसनेहल सामने आसिस चार ओर का खेल खत्म हो चुका है पहला हाफ खत्म हो चुका है चौबिस गेंद में बयासी रन चाहिए अब जीतने के लिए 20 से भी ज्यादा का उसत रिक्वाइर्मेंट है पहली गेंद के ओपर बड़ा सौट उठाने का प्रयास लेकिन इनकी गेंदे थोड़ा एंगल जरूर करेंगी खास करके दाएंहाथ के बल्ले बास के लिए कि लेफ्टाम गेंद बास एक टीम में होना एक अपने आप में एक अच्छा बेनिफिट होता है कि उनका एंगल का आप इस्तमाल कर सकते है पिर से उसी दीशा में हवा में ज्यादा उठ गई है एक सौफ्ट डिसमिसल श्निहल के लिए अपने ही फॉलो थूरू में कोई ग बड़ा इंसाइड आउट सौट खिलने का प्रयास था लेकिन होवा में ज्यादा चड़ी गई और फोटीफाइग पैतालिस के उपर तीसरा विकेट गिरा सागर अब नई बलने बास के रूप में दौनजा से गरिलू क्रिकेट खेलते और लेधर क्रिकेट के भी अच्छे फाई की उपर पहले ही अपने ओर में विकेट निकाला है इस निहलने यह इनकी यूएस पी है अमोमन ऑफसाइट के बाहर वाइडिस यॉरकर यह ज्यादा डालना पसंद करते है और बल्ले बास से मतलब दूर रखने का प्रयास वो ज्यादा उनका रहता है बल्ले बास को यहां से ज्यादा प्रयास करना पड़ेगा अगर वाड़ा सौट खिलना है किनारा वहां पे लगा था टॉप एज पीछे फिल्डर सौट थर्डमेन के उपर जब तक फिल्ड करेंगे एक रन लेने से नहीं रोक पाएंगा ची ओवरल गेंड बाजी यह बैक ओफ लेंड ग जाना चुके थे अच्छी गेन उपर गेंड डाले थी क्रॉस बैटर सौट खिलने का प्रयास लेकिन थोड़ा सौट जल्दी खेले रुक्के आई ये गेन अगर देखा जाए ना ऐसे कई पैचीस आपको विकेड में नजर आएंगे जहां पे गेन थोड़ी रुक्के आएगी तो इंतजार करना पड़ेगा आपको ये गेन अच्छी है आपसाइड की दिशा में लॉफ्टेड ड्राइव जैसा ये सौट खेला था और इस एक रण की मदद से दिरे दिरब स्कोर बढ़ता हुआ 47-48-48 रण पांच ओर की समापती उड़ाज ड्रीम लेंड 48-3 विकेट के नुक्सान पे स्वागत पतेल कॉमेंटरी बॉक्स मा आओ जो स्वागत पतेल कर दो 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 कि राज गिनबाजी कब बार संभालेंगे पहला वर अच्छा रहा था राज का अगर देखा जाए तो 19 रन आये थे थोड़ा महगा भी रहा था लेकिन अच्छी बात थी विकेट मिला था सफल ओर था वो लेकिन बड़िया गिनबाजी मानना पड़ेगा मयंक और अश्टनिहल के द्वारा एक एक विकेट उनको मिला अच्छी गेंथी किनारा लगा था वहाँ पे सिधे बल्ले से खिलने का प्रयास था लेकिन पड़ने के बाद थोड़ा एंगल क्रियेट हुआ था एक आउसाइड एज वहां पर लगा जरूर सीधे बल्ले से स्वाट खिलने का प्रयास अच्छी गेंड बाजी राजकी द्वारा फुल्टोस गेंड ये गेंड खराब थी लेकिन उसके ओपर भी विकेड मिला है जब आपका दीन अगर अच्छा होना गेंड बास के रूप में और मयंग वहां पर मौझू थे लॉंग ऑन की दिशा में कोई गलती नहीं की और वो कहता है अगर ऐसे गेंड बास के तौर पर आपका दीन अच्छा होना तो खराब गेंड के उपर भी आपको विकेड मिलता है और ये ग्राउंड में खास्यत है हमां का रूख कई कबार ग कि आपको करना है आपको किसा में सोट खेलना है यहाँ पर गलती कर दी में अंच्या पर चौथा ग रहा है झाल झाल फुल्टोस गेंधी इस बार क्रोस बेट अट काव कोर्नर के उपर से इस बार मैक्सिमम मिल जाएगा छेरन की मदद से स्कोर अब बढ़ता हुआ फिप्टी फाइब पच्पन रन स्क्रीन के उपर आग देख सकते हैं उपर डाली और दूसरी गेंधी आगे डाली हाफ फॉली गेंधी लेकिन मसला क्या हुआ के थुड़ी ज्यादा हवा में चली गई लंबाई मिली नहीं उचाई ज्यादा मिली और एक से फिल्डर को दूंडा स्नेहल को वहाँ पे और अब पच्पन के उपर पाँचवा विकेट की रहा है छठावर प्रकति पर नैलसन स्कोर औन स्कोर कार 5545 आफ्टर 5.5 सब कुछ 5 नजर आएगा आपका स्कोर करके उपर यह नैलसन स्कोर है 56 रन पाँच विकेट के नुक्सान पे उंडा ड्रीम लेंड तो बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन यहाँ पे सिंदाई सूपर किंग के गेंदबाजों के द्वारा और ओवरल टीम यूनिट की बात की जाए ना तो टीम पर्फरमंस बहुत ही बढ़िया रहा है सिंदाई सूपर किंग का पहले बहुत ही बढ़ा एक टार्गेट बाड के उपर रख दिया उसके बाद जब गेंदबाजी की बारी आई तो वहाँ पे भी राज पटेल जीनों ने तीन विकेट निकाले श्निहल उनको भी एक विकेट मिला उसके अलावा मयंग पटेल उनको भी एक विकेट मिला तो बारा गेंदों में अगर देखा जाए तो 71 इकत तरण चाहिए ना मुम्किन ये लक्षांक माना जाएगा और सम्भव अब कामिये बन चुका है उन्डा ड्रिम लेंड के लिए तो एक तरीके से देखा जाए तो मैज आपचारिकता भी मानी जाए तो उतना कहना कम नहीं होगा मेहुल खुद कपतान अब गेंबाजी का बार समभालेंगे सात्वे और में इस बार ऑप्स्टम के बाहर एक्ष्ट्रा कवर के दिशा में और चौका मिलेगा अच्छा कॉपी बुक क्रिकेटिंग ये शॉट था अच्छा एरिया वहाँ पे पिक किया एक्ष्ट्रा कवर का जानते है फिल्डर बाउंडरी लाइन के उपर कोई मौजूद है नहीं कि इस बार सिदे बल्ले से हवा में है पीछे फिल्डर नीचे फिल्डर और कोई गलती नहीं कि स्निहल पडेल एक और बढ़िया तीसरा कैच इस पारी में उनने लिया है और इस पोजीशन के उपर लॉंग अन लॉंग अफ के उपर एक सेव फिल्डर वो माने जाते है हवा में ज्यादा चली गई थी हाफ फॉली वैसे दो गें थी लेकिन इस बार भी हवा के विपरित सौट खेला और ज्यादा हवा में चली गई एलिवेशन मिला नहीं वापि छठा वर्थ साथ रन के उपर गी रहा है जाई पटेल डगाउट में वापिस चले गए है अक्सर अब नई बलेबास के रूप में क्रॉस बैटेड सौट खिलने का प्रयास लाइन कहीं और थी बल्ला कहीं और चला तो comprehensive convincing यहाँ पे victory जरूर माने जाएगी यह बहुत ही बढ़िया प्रदाशन सिन्दाई सूपर किंग के द्वारा एक one way ट्राफिक ऐसा लगा पूरी तरीके से हावी रहे सिन्दाई सूपर किंग सुरुवात से ही जहां से पारी शुरू हुई थे फिर gain बाजी में भी लग जो मैं बात कर रहा था कि सिन्दाई सूपर किंग की टीम की बहुत ही बढ़िया प्रदाशन गेन बाजी में बल्ले बाजी में भी overall एक one way ट्राफिक जैसा रहा दब दबा रहा है सिन्दाई का मैच में सागर के बल्ले से रिवर्शिप एटम के रूप में चौका यहां पे मिला है बहुत ही बढ़िया सौट इंप्रोवाइजसन किया था और येक परफेक्शन होता ही सौट के उपर और लेधर बॉली अमूमन खेलते हैं तो परफेक्शन तो दीखेका ही सौट के उपर आपको चौके की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ 66 66 रन 7 ओर की समापती 6 विकेट के नुक्सान पे उंडाच ड्रीमलेंड आखरी 6 गेंदों का खेल बचा है रन तो बहुत ही चाहिए 67 रन बनाने है लेकिन 61 माफ की जगा रन बनाने लेकिन येक इंपॉसिबल असंभव काम है तो सब्सक्राइब में वह अपचारिकता निभाने आए हैस निहल कि फुल्टोस गेंड पहली गेंड और फिल्डर है डीप में कोई गलती नहीं करेंगे अक्सर को वापीस जाना पड़ेगा एक बड़ा सौट खिलने के प्रयास में डीप स्क्वेर लेक में फिल्डर को दोन न करेंगा कदमों का इस्तमाल लेकिन अच्छी गेंथी जानते थे थोड़ा दिमागी खेल वहाँ पे स्निहल ने खेला और लेंथ को पीछे खींचा एक रण के साथ अब स्कोर 67 67 रण क्रोस बैटेड हवा में ज्यादा फलक में गेन बल्लेबास की हलक में जान जी नहीं लेकिन थोड़ी आगे गिरी अच्छा प्रयास किया था मयंक ने वहाँ पे एक्ष्ट्रा कवर दी समय कैस लेने का लेकिन पहुंच नहीं पाई वहाँ पे दो रण की मदद से 69 लेकिन मानना पड़ेगा काभिले तारिफ ला जवाब उम्दा प्रदासन सिंड़ाई सूपर किंग के द्वारा एक तरफा जैसे ही यहाँ पे मैच में दबदबा रहा उनका पहले जरूरी था टॉस जीत के बैटिंग का फैसला किया था तो जब भी आप फैसला करते है बैटिंग का तो आपके जहन में टार्गेट रहता है तो वो टार्गेट यहाँ पे बड़िया तरीके से सेट किया 117 का target डिया लेकिन उसके बाद कई कबार क्या होता है जब इतना बड़ा target आपको मिलता है तो थोड़ा confidence ज्यादा रहता है और थोड़ा lazy elegant game बाजी में नजर आता है लेकिन यहाँ पे सिंधाई ऐसा कुछ उन्होंने किया नहीं पुरी तरीके से अच्छे run rate के साथ इस match को व और वहीं काम उन्होंने क्या उनके game बाजोंने और अंत में मातर 69 69 रन बना पाई है उन्डाच dreamland की टीम और 58 57 रनों से convincing और comprehensively इस मुकाबले को जीता है तॉस जीता बैटिंग की 126 रन बनाए 61 रन प्रसाद ने बनाए 35 रन मेहूल ने बनाए थे इस नहल ने 22 रन बनाए थे जब 127 का target मिला उसको डिफेंड करनी की जरूरत थी सिर्दई को और बहतरीन तरीके से ला जवाब डिफेंड किया इस target को 2 विकेट मिले इस नहल पटेल को 6 रन देके 3 विकेट निकाले राज पटेल और एक विकेट मिला मयंको और मेहूल पटेल कप्तान उनको भी एक विकेट प्राप्थ हुआ तो इस प्रकार से इस मुकाबले को जीता है 57 रनों से और अगर देखा जाए तो all-rounder performance किया है यहाँ पे श्निहल पटेल ने और इस मैच के man of the match श्निहल पटेल 22 रन और दो विकेट बहुत ही बढ़िया all-round performance उनके लिए तो श्निहल पटेल मैनब दा मैच इस दूसरे मैच के और सबसे बड़िया बाद की फिल्डिंग में भी उनके अंक बड़े है तो यह भी एक फैक्टर ध्यान में रखके उनको मैनब दा मैच का खिताब दिया जाएगा अगला मुकाबला होगा जैस रॉकर्स देगाम और रॉयल चैलेंजर बॉस्टन के बीच में अगला मुकाबला होगा टॉस दीता था रॉयल चैलेंजर बॉस्टन ने और फिल्लिंग का फैसला किया है तो आर्सीवी के कप्तान से बिंति करेंगे कि जल से जल फिल्लिंग के सजावट कर दे और जैस रॉकर्स देगाम अपने दो सलामी बल्ले बाजों को बीच मैदान में बेच दीजिए दोनों टीम के कप्तान देगाम और रसीबी के कप्तान आएंगे यहाँ पे झालいい के रहाँ ओतान आएंगे यहाँ पे मुआ यहाँ गभा हैक साथ जेगी के कित्स हूआँ साथ को अभूर्स एओावे यहाँ रड़ला यहाँ झालिeousदे क के छ resolutions आबसे बल्ले देगाई झाल्पल लिवघvaं आएंगे गुना कित्वार लोग ā paycheck Dallas झाल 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 तानवर चोद्रन झाल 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 वर्टेवी सरान डेविक झाल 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 कार्प्त झाल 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 पाच अवर छत्रिस रन तौन विकित झाल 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 जैस रोग अस देगाम छेवर की समापती 45 पैतालिस रन रॉयल चलेंजर्स बॉस्टन आर्सी भी जीनों ने टॉस जीट के फिल्लिंग का फैसला किया पहली छो छेवर बहुत ही बढ़िया तरीके से गुजरी है बांध के रखा है एक मात्र ऐसे बल्ले बाज मनन जो डबल फिगर में पहुँच पाए नौ गेंदों में 22 रनों की अच्छी पारी खेली तीन शिक्सर मैक्सिमम उस पारी में नजर आए लिकन उसके अलावा कोई भी बल्ले बाज मनन का साथ नहीं दे पाया और अब जो तस्वीर जो कहानी हमारे सामने बया है एक छेवर के बाद 45 पैतालिस रन पांच विकेट के नुक्सान पे सादकपर और गोरगाम गोरगाम वारियर्स और सादकपर टीमना केप्टन कोमेंटरी बॉक्स मा आवे गेन बाजी की अगर बात की जाए तो बहुत ही बढ़िया गेन बाजी दो विकेट हितेस पटेल दो और में दस रन पुनित एक और में एक रन एक विकेट और देव पटेल एक और नो रन एक विकेट राज पटेल दो और तेईस रन एक विकेट तो यह है कि पुनित अब गेन बाजी का पार सम्भालेंगे जtechn है कि बहुत ही अच्छी गेंद जड़ में थी और कर गेंद थी उच्छाल थोड़ा ज़्यादा मिला इसलिए विक्तों को मिस किया पहली गेंद के ओपर एक कठीन सवाल पूछा पुनित ने पुनित पहला और भी बढ़िया रहा था मात रेकरन दिया था इस बार उंगलिया गुमाई थी फ्लाइट प्रदान की थी टर्ण कराने का प्रयास था और चेंज ओफ पेस यह होना चाहिए अगर आप तेज गती से डालते हो बीच-बीच में चेंज ओफ पेस करते हो तो क्लेवर गेंद बास की एक निश्चा नहीं वो माने जाती है अगर मौडर्ण टैनिस क्रिकेट में भी देखा जाए तो गती में ज्यादा से डाधा परिवर्तन करते हैं गेंद बास उंगलिया गुमाने का ज्यादा प्रयास करते हैं जब खास करके डैथ होवर चल रहे होते हैं न तो वो चेंज ओफ पेस गती में परिवर्तन वाली गेंदे काफी किफाईती साबीत होती है यह सोट बड़ा खेलने का प्रयास था लेकिन अंद्रुनी की नारा इंसाइड एज लेके डाउन दग्राउंड फिल्डर डिप मिड्विकेट पे मौज़ुद एक रन का पूरा मौका मिला 47 से तालिस रन इसे एक रन की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ लगातार अंत्राल पे विक्टे यहां पे मिली है तो अच्छी गेंद बाजी का प्रवदसन आरसी भी के द्वारा इस बार उपरी की नारा छोटी गेंद थी टॉप एज लगा है फिल्डर उसके नीचे मौज़ुद लेकिन गेंद को पकड़ा है कैज तो पकड़ा है लेकिन बाउंटरी के बाहर से तो छेरन मिलेंगे समापती सान्थ और के बाद प्रेसर रिलीजे जरूर करेगा यह सौट और डेथ ओवर जो बाकी की सांद गेंद बची है जो सांध गेंद जो बची है बाकी की उस पर जादा से जादा बड़े प्रहार करने पड़ेगे जितना target आपके पास होगा उतना ही gain बाजो को confidence मिलेगा और मौका मिलेगा target को defend करनेगा ओवर की समापती साथ और के बाद 54-54 run पांच विगेट के नुकसान पे देगा हम 54-54 run साथ और की समापती के बाद जैस रॉकर देगा हम कि लिए वहसे हां कि हमें बाद 54 प्र दो दी जे हमें बहुत ये अच्छी गेन बाजी पहली गेन देव के द्वारा यॉरकर गेन थी और इससे पहले भी देव पहले और में नौरन मात्र दिये थी अपने यह भी अच्छी गेंद थी पिछली थोड़ी हाफ व ओली थी इस बार थोड़ी उपर डाली थी गेन क्रोस बैटेड एक्रोस दलाइन शॉट किलने का प्रयास लेकिन परिणाम सुन्या अच्छी गेन बाजी काभी लेता रहे वाकिए अच्छी गेन बाजी देव के द्वारा इस बार फिर से बैक उफ लेंथी उपर डाले थी क्रोस बैटेड वहीं प्रयास किया इंसाइड एड लगा थोड़ी मिस्फिल्ड वहाँ पे दूसरे रन का प्रयास है अच्छी रनिंग बिट्वीन दा विकेट चाहिए और थ्रो वहाँ पे ठीक भी आया था कालेक्शन भी अच्छा हुआ था लेकिन विकेट का मौका बना था लेकिन विकेट में वो परिवर्थित हुआ नहीं है अच्छी रनिंग बिट्वीन दा विकेट इस बार भी बड़ा सॉट खेलने का प्रयास जरूरी हाफ वाली गेंथी यह सीधे सॉट वाली गेंथी फुल फेस अप दा बैट अगर आप सीधे बल्ले से खेल सकते हैं तो हवा का रूख भी आपको फाइदे मन हो सकता है लेकिन गलती यहाँ पर कर रहे हैं कि एक्रोस दा लाइन लगातार सॉट करने के प्रयास है उसकी वज़ा से जो चाहिए कनेक्शन जो ताकत चाहिए वो आ नहीं रही है और जितने रन चाहिए वो भी नहीं आ रहे है तो 57 रन दो गेंदे बची अभी बीसी ओवर की इस बार ये भी अच्छी गेंद सिधा विक्टो के उपर यो मेस आई हेट बहुत ही बढ़िया गेंद यॉरकर गेंद थी फिर से वहीं प्रयास था के एक्रोस द लाइन क्रोस बैटेड गेंद कहीं और थी लाइन को पढ़ने में बिल्कुल नाकामियाब रहे है और चठा विकेट यहाँ पे 57 के उपर गिरा है ये पहली पारी की य आखरी गेंद होगी लेकिन मानना पड़ेगा आरसी भी बहुत ही बढ़िया गेंद बाजी पूरी तरीके से हावी रहे हैं और लगातार अंतरल पर विकेट भी निकाले है सादाक प्हर और गोरगाउं के कफ्तान आएंगे यदि कफ्तान अकर मादूद नहीं है तो टीम से कोई भी वाइसकेटन हो तो भी आएगा क्यूँकि टॉस करना है तो सादक पर के कप्तान गोरगाम के कप्तान कप्तान के बीहलफ में वाइस केप्टन भी चलेगे टॉस के लिए आना है इस बार किनारा लगा बहुत ही अच्छी गेन वाजी देव पडिल क्या बात है पहले यॉरकर उसके बाद आपस्टम के बहार बैक ओफ लेंद गेन बल्ला तो चला लेकिन किनारे लेके गया और साथवा विकेट आठ होर की समाप्ति पहत देगाम 57 रण मात्रा बना पाई है आरसीबी टॉस जीत के फिल्लिंग का जो फैसला किया बिल्कुल सही ये फैसला उनके लिए साबित हुआ एक मात्रा बल्ले बाज मनन जीनों न बाईस रणों की पारी खेली और अंतमे नो गेंदों में बारा रण जीत पटेल नाबाद रहे अच्छी गेन बाजी तीन विकेट देव पटेल को मिले हीते इस पटेल ने दो विकेट निकाले पुनित और आज उनको एक एक विकेट हसिल हुआ तो अब आठ होवर की समापती के बाद जैस रोकर देगाम 57 रण हुए है प्राप्त क्या होगे इतने परियाब तो 58 का टार्गेट मिला है कुछ कि झाल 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 कि शुरुबात की है गेन बाजी में इस बार सीदे बल्ले से थुड़ा हवा में जरूर रहा था इन दी एर फॉर वाइल बद चांस फ़र सिंगल से इनफ चांस फ़र सिंगल खाता खुला है एक रन की मदद से पुनित उन्होंने भी अपना खाता खुला अफ दमाग विद द सिंगल जैंटले पूस इंटेंसली पूस इन फ्रंट अब दा कवर इस बार उचाल मिला आपस्टम के बाहर रूम था परियापतर कट किया एक रन की मदद से दूसरा मिलेगा मिस फिल की वज़ा से अच्छी रनिंग बिडूइन द विकेट बढ़िया ता और चार रन स्कोर बढ़ता हुआ मानव पटेल जीनों ने दो रन के साथ खाता खुला अपना और अपने ही फॉलो थुरू में एक सॉफ्ट इसमिसल आसान सा उंगलियों पर चोट जरूर लगी है लेकिन चोट लगी है यहाँ पर आरसीबी को पहले विकेट के रूप में विकेट मिला है और चार अन के उपर पहला विकेट गीरा है ब्रेक्थू दिलाया है मनन पटेल ने कप्तान स्ट्राइक जब स्ट्राइक गेंदबाज होते हैं उनके उपर अमूमन बरोसा रहता है कि आप विकेट निकालेंगे तो चार अन के उपर पहला विकेट गीरा है पुनित कॉटन बोल्ड बाई मनन पटेल एक सॉफ्ट डिस्मिसल माना जाएगा आसान सा कैच वहाँ पे कोई गलती नहीं की और स्ट्राइक गेंबाज जो उनकी भूमी का होती है वो भूमी का बहतरीन तरीके से निभाई है यहाँ पे स्ट्राइक गेंबाज की रूपे मनन पटेल ब्रेक्थ्रू दिलाने की आवस्सक्ता होती है जो भी प्रमुक गिनबाज होते हैं उनकी तो वो बहती बढ़िया तरीके से काम किया है राज पटेल अब नए बल्ले बास के रूप में बीच मैदान में आएंगे अब स्ट्रम के बाहर काफी दूर है दो वाइट का ही सारा जग अब ऐसे खड़े-खड़े खेलने का प्रयास लेकिन सहीं फैसला दुबारा डालनी पड़ेगी इस गेंड को इस वाइट की मदद से पांच रन इस बार लो फुल टोस गेंथी बैक फूट के उपर जाके कलाईयों के सहरे डिप मीड विकेट की दिसा में 30 यार सरकल के अंदर जब तक फील्ड करेंगे एक रन का पूरा मौका मिलेगा और इस एक रन के साथ राज ने अपना खाता खोल और टीम का स्कोर पहले और की समापती के बाद छे रन एक विकेट के नुकसान पर तार्गेट उतना बड़ा है नहीं तो अच्छी सुरवात लेकिन तकलिफ क्या है कि एक विकेट गीरी है यहां पर आरसीबी कि अगर देखा जाए तो और वैसे भी जब आप एक कम टार्ग लगातार आपको बनाए रखना पड़ता है तबी आप एक लो टार्गेट को डिफेंड कर सकते हैं वो कई कबार हमने देखा है कई मैचिस में से टार्गेट डिफेंड करते हुए इस बार लेक्स्टम के बाहर वाइट कहीं सारा तेज गती से गेंट डाले थी लेकिन दिश गलत थी अच्छी गेंट थी यह सीधे बल्ले से और एक रन वहां पे जेंटली पुस्ट जान बुच के खेला था इस सौट को क्योंकि जानते थे एक कवर का फिल्डर थर्टीया सरकल से काफी दूर है ओपसाइट की ओपर पीछे सौट थर्डमेन है बैकवर पॉइंट कव पर एक्स्ट्रा कवर सामने मिड ओफ जॉप साइट की फिल्डिंग और पाप लेके दौरान जो फिल्डर होते है वह एक लॉंग ऑन के उपर लेकिन उस लॉंग ऑन के फिल्डर को बीट किया उनकी दाई और से गेंद काव कॉर्नर और लॉंग ऑन के बीच में से बेदी औ और बहतरीन तरीके से सोट वहां पे खेला सीधा एक बिल्कुल अलंग दा ग्राउंड सोट लो फुल्टोस गें थी टाइमिंग सहीं होना चाहिए था वो पूरी तरीके से सहीं हुआ और बारारन इस चौके की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ वेलकम बाउंडरी ये मानो उपर तो अगली गेंद होगी फ्री हीट बाजुए खुलने का मौका मिला है यहां पर बल्ले बास को और उसकी ओपर चौका भी गया है तो यह ओबर थोड़ा महंगा गूजर रहा है जहां पर मैं बात कर रहा था कि लो स्कोरिंग मैच है तो थोड़ा आपको अच्छी गे फ्री हीट थी यह सौट वहां पर अपना खेल सकते दें लेकिन फ्री हीट कंटीन्यू होगी यह कि वाइड है कि वाइड उसके ओपर वाई तो दो रन और एड की जाएंगे 19 रन फ्री हीट अभी भी कंटीन्यू है लेकिन मौका इस बार आज की लिए है और लो फुल्टोस गेंथी सीधा कवर की दिशा में लेकिन कोई मसला होगा नहीं फ्री हीट थी कि अब भीस रन इस सिंगल की मदद से स्कूर बढ़ता हुआ है लेकिन जो जरूरी रन थे इस ओर में अब तक आ चुके है कि अब समके बहार यह वाइड़ी सी ओर कर लेकिन ज्यादा वाइड हो गई अतरिक गेंद दुबारा डालनी पड़ीगी 21-21 रन तो इस ओर में लाइन और लेंज से काभी दिक्कत हो रही है गेंबास को अतरिक रन ज्यादा आ रहा है इस ओर में लो फुल्टोस गेंदी यह बई कलायो के साहरे डीप स्क्वेर लेग में मोड़ा है फिल्डर डीप में मौजूद है जब तक फिल्ड करेंगे एक रन लेने का परियाप्त मौका है 22-22 रन अच्छा ओवर यह गुजर रहा है बल्ले बाजिल लिहास से कर देखा जाए तो इस बार थोड़ी जगा बनाई थी अपने आपके लिए हवा में थोड़ी देर गेंद रही थी क्योंकि उंगलिया गुमाई थी थोड़ी फ्लाइड भी प्रदान की थी लूप दिया था और इंतजार करके खिलना पड़ा बल्ले बास को यह चोटी गेंदी अपर कट आप साइड की दिशा में हवा में फिल्डर उसके पीछे भागे के गली पोजीशन में अच्छी फिल्लिंग निस्चित तोर से वहाँ पे रन रोके है दो रन अपनी टीम के लिए बचाए है और इस दो रन की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ बड़ 24 24 रन दोवर की समापती के बाद तो पिछले ओवर में अगर देखा जाए तो 18 रन जीत के उस ओवर में आये है और अगर देखा जाए तो 36 गेंदों में 24 रनों की दरकार है यहाँ पे जीतने के लिए RCB को तो रन अर बॉल से भी कम सिच्वेसन यहाँ पे मौजूद है RCB के लिए दिक्कत होनी नहीं चाहिए जीतने के लिए 24 रन दोवर के बाद एक विकेट मानो पटेल पांच गेंदों में 12 के उपर और आज पड़र रॉनर बॉल इनिंग पांच गेंदों में 5 रन एक मातरा सफल गेंदबाज मनन पटेल पहले और में छे रन देगें उन्हें एक विकेट निकाला और पहला और उनका अच्छा रहा था विकेट भी मिला था तो कप्तान ने उनको जारी रखा है लेकिन यहां से अब छोर बदलेगा कावेरी एंड से गिन बाजी लेके आएंगे तीसरे ओर में इस बार लो फोल्टोस गेन और स्टैंड और डिलिवर खराप गेन को डिपोजिट किया मिड विकेट की उपर से छे रन के लिए बहुत ही बढ़िया उम्दा ये सौट कमाल लाजवा बल्लेबाजी खराप गेन थी और खराप गेन को सही नसियत देते हुए मानव पटेल तीसरन ये स्कोर बढ़ता हुआ छे रन की मदद से छे रन के साथ स्वागत हुआ है यहां पर इस ओवर में मनन पटेल का और इस ओवर से हमोमन इस एंड से दिखा जाए तो रन आते है तो बल्लेबाज के फाइदे में रहता ये एंड अगर दिखा जाए तो इस बार थोड़ा जल्दी सॉट को खेल गए अत्रीक बाउंस मीला था लेकिन पूल सॉट के लिए जो मैं पहले भी बात की थी ना कि आपके हेंड आई कॉरडिनेशन वो सही होना चाहिए नजरे आपकी गेंड के उपर होनी चाहिए लेकिन वो हट गई थी इसके लिए जह फेस अप दा बैट, मिडल अप दा बैट कनेक्शन हुआ और बहतरीन तरीके से लॉंग ओन के उपर से उसे डीपोजिट किया छेरन के लिए और इस छेरन की मदद से 37, 37 रन स्कोर बढ़ता हुआ एक विकेट के नुकसान पर आरसी भी क्या बात है, स्टैंड एंड डिलिवर इस बार, ये कट कॉपी और पेस्ट था, पिछले आ जो छक्का था उसका बिल्कुल एक्सन रिपिले था, गेंद भी सही, बिल्कुल वहीं गेंद, रडार में और रडार में डालोगे, ना पाले में डालोगे, बल्ले बासके तो हव बाले में जाएगी बाउंडरी के, बेहतरीन तरीके से सौट को यहाँ पे खेल रहे और कनेक्शन इतना बढ़िया हो रहा है कि जैसे ही गेंद लगती है न बल्ले पे छे रन की छाप लग जाती है, इस बार पठकी हुई गेंद थी बैक आफ लेंद परिणाम जी एक टपे रहा था, लेकिन दूसरे ओर में धाबा बोला है, इस बार वाड़ा ग्रेट सौट, ब्रिलन पीस ओफ कनेक्शन, सफल आउटसाइड यह आप स्टम, बेहतरीन तरीके सब ने आपके लिए जगा बनाई, और गेंद की जो लाइन थी ना, जो लेंद थी ना, उसको पड़ा, और इतनी सही तरीके से पड़ा, कि मिडविकेट की दिस्था में सिक्सर जड़ा, छे रन की मदद से पचास रन बोड़े के उपर, पीछले ओर में 32 रन आए, जब दो ओर में 32 रन मनन को आए, तीन ओर के बाद 50 रन, काफी मेहगा ओर रहा, पिछला ये ओर मेहगा नहीं था, बलके मैच को खत्म करने का, मन्जिल के करिप ले जाने का, ये वो ओर था, तो अब ये वन साइडेट, एक वन वे ट्राफिक बन चुका है, यहां से अगर देखा जाए, तो RCB की जीत निश्चित तोर से तै मानी ज जाएगी, जैसे पिछले मुकाबले में सिनिदाई सूपर किंग ने किया था, तो इस बार यहां पर भी वहीं का मार्सी भी ने किया है, पहले अच्छी गेन बाजी की, सत्ता वन के उपर रोका देगाम को, और जब बल्ले बाजी की बारी आई, तो रंद्रेट को भी एक अ लाइन सौट खिलने का प्रयास, 9 गेंदों में 26 मानना पड़ेगा मानो पटेल, बहतरीन पारी, ला जवाब कमाल बल्ले बाजी, और राज पटेल 10 गेंदों में 19 रन, कप्तान है टीम के, इस बार कॉपी बुक स्टाइल में एक कवर की दिशा में कवर ड्राइव खिला है, लेकिन फिल्डर मौजुद तो इंतजार करना होगा अभी भी जीत के लिए, 53 टैप पंद रन, ये सौट बहतर है, ये सौट अच्छा, ये सौट बड़ा है, फिल्डर है उसके नीचे हवा के विपरित सौट, और विकेट का पतन, उंगली उठी है अंपायर की, मतलब बाह जाने का रास्ता, 53, 53 टैप पंद के उपर यहाँ पे गिरा है विकेट, और अभी भी इंतजार करना पड़ेगा, पांच रन चाहिए जीतने के लिए, एक गेंद बची है, इस वर की, और 53 के उपर दूसरा विकेट गिरा है, आर सीबी का, अगले मैच का टॉस होने जा रहा है, गोरगाम वारियर्स और जैपाटी दर सादक पौर के बीच में, हवा में उपरी किनारा, फिल्डर, जी नहीं है, फिल्डर वहाँ पर पहुंच गए थे, लेकिन ओवर की समपती कोई वहाँ पर मसला नहीं, कोई विकेट गीरेगा नहीं, और अब चारन जीतने के लिए जरूरी है, 24 गेंदे बची है, चार रन यहाँ पर जीतने के लिए चाहिए आरसीबी को, चार और की समपती 54 रन, अब अब साइट की दिशा में फुल्टोस गें, एक्स्ट्रा कवर की दिशा में जा रहा है चौका, चौका नहीं बलके यह जीत का पंजिता, कॉम्प्रिहेंसिव विक्ट्री बहतरीन तरीके से अठ्थावन का टार्गेट था, वो 25 गेंदों में पूरा किया, आठ विकेट से मुकाबलेगों जीता, वेल्डन, रोयल चैलेंजस बैंगलोर, रोयल चैलेंजस बॉस्टन आर्सी भी, बहुत ही बरिया प्रदसन, बिल्कुल चैलेंजस की तरह खेले, और अठ्थावन का जो चैलेंज था, मेहज मातर 25 गेंदे खेलके, वो टार्गेट हासिल किया, और कन्वेंसिंग कॉंप्रिहेंसिव विक्ट्री टॉस जीत के, जो उन्होंने फिल्डिंग का फैसला किया था, वो सही सावीत हुआ, सत्तावन पे रोका देगाम को, और अठ अठावन का टार्गेट मातरा चार दस हमलोव एक ओर में समाप किया, मानो पटेल 26 गेंदों की एक बहतरीन पारी, और राज पटेल 11 गेंदों में 20 गेंदों नाबाद रहे, लेकिन बावेश पटेल जीनों ने जीत का पंच लगाया, विनिंग सौट उनके बल्ले से आया, और इस मुकाबले में अगर देखा जाए तो एक man of the match के रूप में जो center person होता है, जिनका एक comprehensive contribution होता है, जीत में जिनका सबसे बहतरीन योगदान होता है, तो वो है देव पटेल, क्योंकि जो 77 रणों पे रोका हूं, उनमें सबसे बड़ा योगदान था देव का, तीन वि जई पार्टीदार 11 सादकपर और गोरगाम वारियर्स के बीच में toss हो चुका है, तो toss से खबर यह है, जई पार्टीदार 11 have won the toss and decided to fielding first, तो जई पार्टीदार 11 के कप्तान जिनोंने toss जीता है, और fielding का फैसला किया है, मतलब सादकपर को chase पसंद है, वो chase पसंद करेंगे, कुछी देर में आपके साद वापिस जुड़ेंगे, आज के दिन के चौते quarter final के लिए उस match की आँखो देखी, कहानी वापिस आपके सामने बया करेंगे, कुछी देर में हुआप़े से बाके सादकी आपके सादके सामने के सामने ज्यूतасा है, म shaping का अज़ि का यह है, चई यह नवागे कुछी पसंद दिनके सामने के सुछी तेर देर देरbie me that लिए कैसे तेर हमाने बयाराई झाल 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 मैं सब पार्टिदार प्रीमियल लिग 2022 पहला सीजन और जैमसन क्रिकेट ग्राउंड खुब सरतिये मैदान हरंगाम रांकुआ रोड के उपर और इस ग्राउंड को बनाने में जो इसका पूरा स्रेज हो जाएगा इस ग्राउंड के फांडर ऑनर मिश्टर रमेज भाई पतेल और वो लेवा पाटिदार समाज के प्रमुग भी है उसके अलावास नहल भाई पतेल स्यादा से देवु पतेल विशाल पतेल अम्रत भाई पतेल इस्वर भाई वैशनव मिनेज भाई पतेल कोच है पीच कुरेटर है कंसल्टन्ट है और उसके अलावा जो के स्कोरर हमारे साथ अपनी भूमी का नीपा रहे सलमान रावत एक बहुत गड़ा नाम 835 में चुका अनुपव है उनके पास और यूट्यूब इस पूरे टूनामेंड का आखो देखा हाल आज का ये वंडे फिनिश टूनामेंड चौथा क्वाटर फाइनल चलता हुआज के दिन का इस टूनामेंड का आखो देखा हाल आप स्माइल चैनल फॉर यू उसके ओपर देख पाएंगे ऑपरेटर के रूप में आनंद पटेल कैमेरा मैन है रॉनक राठोड डीजे ऑपरेटर दीपेंड पटेल मामन विल से ओम साइं डीजे के ओनर और कॉमेंटरी बॉ परियर्स और जई पाटिदार इलेवन सादक पॉर के बीच में अच्छी पाटिदार इलेवन की कप्तान जिन्होंने टॉस जीतार पहले उन्होंने फिल्डिंग का फैसला किया है अच्छी गेन बाजी मीरल की जो आंतर समाज यहां पे हुआ था पिछली बार एकता उपन आंतर समाज वहां पे एक मैच टाई हुआ था सेमी फाइनल जिसमें सबसे बड़ी भूमी का मीरल की थी तीन गेन्दों में एक रन चाहिए था मात्र धोडिया पटेल समाज के सामन में वह सेमी फाइनल था बहुत इब भभी उंदा गेन-बाजी का प्रतशन किया था तीन गेन inse Property बचा था और टाई किया था वह मैच ओँ भाडिया वहां पे प्रतशन रहा था मीरल का पने टीम को फाइनल में पहुचा या था इस बार क्रोस बैट है क्या बात है ताकत ये पूरी थी इस सौट के उपर वो देखते है न रौमन पवल याद आते है यूंकि अंदाज बिल्कुल वही था परफेक्शन उतना सही के मिड विकेट के उपर से पूरे छेरन देके चला गया और कनेक्शन इतना अच्छा था ना जो मधूर आवाज आई थी ना बैठ और बॉल के बीच में लग गया था ये छेरन देके जाएगी पहला जक्का इस पारिक आता हुआ कि गोरगाम के लिए कि साथ रंड बसकुर बढ़ता हुआ इस छेरन के मदद से इस बार आप्स्टम के बाहर ये लाइन और लेंद बहुत ही अच्छी है जो मैं टाई हुआ था वहाँ भी मैंने देखा था कि ये लाइन और लेंद था ये बहुत ही बढ़िया तरीके से कंसेस्टनसी इनको यहाँ पे और हाइड भी है अच्छी हाया मैक्सन है तो उच्छाल भी मिलता है इनको आप्स्टम के बाहर ये जही है लेकिन इस बार थोड़ी ज्यादा बाहर हो गई दुबारा डालनी पड़ेगी आठ रन इस वाइड की मदद से प्रजय कप्ता ने टीम के खुद टीम को लीड कर रहे है एक छक्का ओलेडी लगा चुके है पहुत ही अच्छी गैंती उच्छाल भी मिला था बल्ले का फेस ओपन करके थोड़ में की दिशा में खेलने का प्रयास लेकिन फिल्डर को दूंडा वहाँ पे मौजुद थे फिल्डर विकेट कीपर के साथ एक सौथ थर्मेर है डेकवाड पॉइंट कवर है और एक्स्ट्रा कवर सामने मीड ओफ ऑन साइट कवर मीड ओन है डीप में एक्स्ट्रा डीप में स्क्वेर लेग इस बार रूम था अप्स्टम की दिशा में फिल्डिंग वहाँ पे मिस वहाँ पे देखने को मिली किसन के द्वारा एक और की समापती के बाद 10 रन गोर्गाम वारियर्स बिना किसी विकेट के नुकसान पे अच्छा वर यह गुजर आ था मीरल का अगर एक वो जो मैक्सिमम एक सिकसर आया उसको अगर निकल दिया जाए तो बाकी की गेंदे जो उनका यूएस पी है उनकी स्ट्रेंथ है ओप्स्टम के बाहर वहीं लगातार गेंद बाजी की पहले और की समापती गोर्गाम वारियर्स दस रन टॉस जीत के फिल्डिंग का फैसला किया है जैपार्टी दर सादक पर की टीम ने खुद कप्तान पिंटू अब गेंद बाजी का बार संबालेंगे काफी पूराने और अनुबवी क्रिकेटर इसी ग्राउन के उपर मुझे उनका एक मुकाबला याद है जो आरसीबी के साथ हुआ था उसके बारे में बाद में बात करेंगे काफी इंट्रेस्टिंग वो मुकाबला था आज भी वो मेरे जहन में है करें फूल्टोस गें थी और फूलटोस के साथ इसरे चाहलेर में वैसे खरब थी बैट डिलिवरी गॉट दर ट्रीटमेंट विद दर मैक्सिमम ओवर स्क्वेर लेग एरिया ये लो फूल टोस क्रॉस बैटेर अक्रोस दर लाइन लेकिन मिलेगा इस बार भी छे रन क्या बात है पीछला स्क्वेर लेक के ऊपर इस बार फ्लैट गया ये लेकिन फिर भी छे रन देगे चला गया लो फूल टोस ये भी खरब गेन लेकिन अगर आप क्रोस बेटे ताकत रखते हैं ना तो इस प्रकर के सोट आप खेल जकते हैं अब दबाव में गेन बास कप्तान को यहाँ पर नहीं बखसेंगे कप्तान ने जिम्मेवारी नी टीम को लीड करने की कावेरियंट से गेन बाजी सुरू की लेकिन दो गेंदों के उपर बैक टू बैक टू मैक्सिमम दबाव में गेन बास इस बार थोड़ा बचेने का प्रयास आप स्टम के बाहर अच्छी लाइन और लेंद है यह स्टम के बाहर की क्योंकि रवी जिस प्रकार से इंद्या बल्ला चलता है ना इनके बल्ले में वो लिविंग स्टोन वाली ताकत है उसकी वज़े से उनकी आर्क से और रडार से गर दूर रखा जाए ना तो यह बहतर आप्शन होगा इस बार थोड़ा ज्यादा बाहर दुबार डालनी पड़ेगी इस सिंगल की मदद से वाइड की मदद से स्कोर बढ़ता हो 23 23 तेईस रन इस बार किनारा लगा था लेकिन काफी नीची रही थी उसकी वज़े से विकेट कीपर उतना आसान नहीं होता इस प्रकार के कैचिस लेना अमिस थे वहाँ पे इस विकेट कीपर के तौर पे लेकिन आसान नहीं होता जब इस प्रकार का कट लगता है ना लेमन कट जैसा तो वह काफी नीचा रहता है कि इस बार प्रजाई के वहले से यह कॉपी बुक वहीं सौट था जो पहली और में उन्होंने मिरल के सामने खेला था उसका यह बिल्कुल कट कॉपी और पेस्ट था किकी लेंद भी वहीं थी लाइन भी वहीं थी गिन्बाज मात अलग था लेकिन परिणाम छे रन था और इस छे रन की मदद जी माफ कहिजएगा चौके की मदद से स्कोर बढ़ता हो ट्वेंटी एट अठाइस रन बहुत ही बढ़िया बल्ले बाज जी मानना पड़ेगा दोनों छोर से और आज के दिन की पहले विकेट की सबसे बढ़िया साजेदारी सिंधरी सूपर किंग के बल्ले बाजों के द्वारा हुई थी मेहूल और प्रितेस जो जिनोंने 61 रनों की साजेदारी की है पहले विक काव कॉर्णर को टार्गेट करने का लेकिन क्लेवर गेन बाजी अंत में और दोबर की समाथती के बार 29 रन बीना किसी विकेट के नुक्सान पर गोरगाम वारियर्स जो मैं बात कर रहा था कि जैपाटी दर सादकपर और आरसीवी के बीच में जो यहां पर पहला सीजन हुआ ग्राउन का जो ओपनिंग था नौसारी वलसाल लेवा पाटीदार समाज के बीच में वो टूना वहां पर आरसीवी और जैपाटीदार के बीच में जो मुकाबला था तो एक बहुत ही बढ़िया इस ग्राउंड के उपर अब तक मैंने देखा हुआ वह सबसे बहतरिन मुकाबला था विकी अब गेन बाजी का भार संभालेंगे 29 रन दो बर की समापती के बाद बिना किसी विकेट को नुक्सन पर अच्छी साजेदारी पांच गेनों में 14 के उपर रवी पटेल और प्रजय कप्तान है साथ गेनों में 13 के उपर गेनवाजी में परिवर्तन जैमसन एंड से अब गेनवाजी का भार संभालेंगे विकी लिफ्टाम गेनवास छोटी पटकी वी गेन थी रहाँ पर रूम था फिल्डर है अमिस वहाँ पर लेकिन पैरों से रोकने का प्रियास नहीं रोक पाएंगे चौका मिलेगा बहुत ही अच्छा ये सौट था आपसम के बाहर अमूमन रूम मिलता है खास करके जब डाएं हाथ का बले बास खेल रहा हो न तो ये उनके लिए हाथ कुलने का एक मौका बन जाता है तो इस मौके को यहाँ पर चौके में तबदिल किया फिल्डर मौझूत थे अमिस लेकिन काफी फासला तेह करना था स्वीपर पॉइंट से लेके वो डीप थर्डमें तक का और चौका मिला स्वागत है यहाँ पर एक गेन बाज वीकी का चौके के साथ कि फास्ट टाइम स्पीन इंट्रोडिस किया गया इस बार भी रूम था आप स्टम के बाहर लेकिन सीधा स्वीपर पॉइंट अमिस के हाथ में एक रन मिलेगा और एक रन के साथ 34 स्कूर बढ़ता हुआ अच्छी गेन थी यह हलके हाथ हो से रक्साक्तमा गूरूप से खेला है इस सौट को रवी नहीं अच्छी साजेदारी पनप रही हैं दोनों के बीच में और एक सेट अप होना चाहिए एक प्लैटफॉर्म अगर आपको खड़ा करना है तो सबसे ज़्यादा जिम्मेवारी जो सलामी बल्लेबाजों के उपर होती है कि टार्गेट आप कितना खड़ा करेंगे वो ज़्यादा से ज़्यादा तैस सलामी बल्लेबाज करते हैं यह सुरुवात अगर अच्छी होगी ना तो अंध भी अच्छा हो सकता है कि इस बार कॉपी बुक स्टाइल में लॉफ्टेट ड्राइव कवर की दिसा में मीरल मौजुद एक रन प्राप्त होगा अच्छा होगा वैसे का देखा जाए गुजर आए एक चौका जरूर आया लेकिन उसके बाद वापसी अच्छी है लेफ्टाम और्थोड़क्स पीन और विकीन है कि सब्सक्राइब वांस टू फॉर दस्वीप यह थोड़ा आधा स्वीप था आधा वो थोड़ा फ्लिक खिलने का प्रयास लेकिन कुछ भी पूरा नहीं हुआ क्योंकि रन सुन्य मिला दुबारा डालिये इस गिन को क्योंकि वाइट का इसारा अमपार के दुबारा लिफ्टाम और्थोड़क्स अमूमन यह लोट रेजेक्टरी गिन बाजी पसंद करते है उसी वज़ा से यह उपसाइट की उपर डालते है यह वहां से लोट रेजेक्टरी का उनको बेनेफि आज जहां पर अमिस खड़ रहे है गेन वहीं जा रही है किसे ने गेंद को गेंदने अमिस का एड्रेस दे दिया है स्वीपर पॉइंट में थे वहां भी गई और अब कवर में तो वहां भी उनका पीछा किया गेंदने तीन ओर के बाद 38 रन गोरगाम वारियर्स बीना किसी विकेट के नुकसान पे आठ गेंदो में 16 के उपर रवी पटेल और 19 के उपर खेल रहे है प्रजाई मातरा 10 गेंदो का सामना किया है स्ट्राइक रेट बहुत ही बढ़िया है दोनों का कप्तान खुद पिंटो पहला ओवर थोड़ा मेहंगा रहा था 19 रन आये थे तो वो जो महंगा हुआ रहा था वो रैपिटेशन को थोड़ा यहाँ पे सुधारने का प्रयास पिंटो के द्वारा उसी वज़ज़ से खुद कप्तान ने अपने आपको गेंबाजी के उपर इस बार एंड चेंज होगा जैमसन एंड से डालेंगे अच्छी गें थी लेमन कट वहाँ पे किनारा लगा था शॉट तो खिलने का प्रयास जरू था आड़े बल्ले से लेकिन थोड़ा लैक अफ बाउंस था उच्छाल जो था उसे पड़ नहीं पाए थर्टी नाइन उन्चालिस रन पीछे सॉट फाइन लेगे है डीप में मीड विकेट है डीप स्क्वेर लेगे सामने लॉंगण डीप में है लेकिन इस बार जो लॉंगण वाला फिल्डर है न वो भी दर्सक बनके रह जाएगा क्योंकि ओप साइट की दिसा कि ये हाफ वा लॉंचा दिया है फोटी फाइफ पैतालिस रन ये हेलिकॉप्टर निकाला है नो मैंस्ट लैंड में गिरेगी जो सॉट फ्रॉंद फिल्डर सॉट बढ़िया खिलने का प्रयास लेकिन उसके लिए थोड़ा ज्यादा आपको बैक फूट पे जाना पड़ेगा हाफ वाली क करेंगे थोड़ा बैक फूट पे ज्यादा जाना पड़ेगा आपको कि इस बार क्रॉस बैटेड फिल्डर है डीप में मौझूद जब तक थ्रो करेंगे एक रन आसानी से प्राप्त करेंगे इस एक रन के साथ 47 रन ये भी ओवर अगर देखा जाए नो रन इस ओर में भी अब तक आ चुके है इस बार डाउन दा लेग वाइड का इसारा नाखु से अपने आपसे जानते है कि ये स्क्वरिंग गेंधी कीना अब यगा साहर लग जादा ना तो पीछे चौका जा सकता था क्योंकि आउट्फिल तेज है ये फाइन लेग है वो थोड़ा ज्यादा खड़ा है तो लॉंग लेग की दिशा में से चौका जा सकता था कि ये सौड़ बहतर ये सौड़ अच्छा है ये सौड़ छे रन वाला है वाड़ा ग्रेट सौड़ बहुत ही बढ़िया स्लॉक्स भी आखरी गेंध के उपर छे रन के साथ पिंटू के स्पेल को खत्म किया जी माफ की जगए एक गेंध बाकी अभी भी चौवन रन फिप्टी फॉर चौवन रन इस छे रन की मदद से बहुत ही बढ़िया बल्ले बाजी प्रजाई के द्वारा इस बार स्टेंड एंड डिलिवर पिछला स्क्वेर लेक के उपर से तो इस बार जीस दिशा में से गेंध आई ना उसी दिशा में तेस गती से गेंध को बेज दिया साइड स्क्रीन के उपर येक और मैक्सिमम आया बैक टू बैक टू बैक टू सिक्सिस एंड ओफ दी ओवर विद दो मैक्सिमम स्कोर आफ्टर कंप्लेटिंग 4 ओवर 60 रन विदाउट लॉस 38 रन प्रजाई फेसिंग 14 डिलिवरीज रवी पटेल 18 रन फेसिंग 10 डिलिवरीज आज के दिन अगर देखा जाएदा दो हाफ सेंचूरी हम देख चुके है तो यहाँ पे तीसरी उसकी भी सक्यता है उसकी संभावना है क्योंकि प्रजाई 38 की ओपर खेल रहे है और आधा सफर अभी मात्रा तेह हुआ है पहली पारी का तो समय काफी ज्यादा है उनके पास और 38 की ओपर खेल रहे है प्रजाई तो लीड कैसे करना है टीम को लीडिंग फ्रॉम दो फ्रंट वो एक्जम्पल यहाँ पर सैट कर रहे है प्रजाई इसे पहले ये काम बहतरी इन तरीके से मेहूल ने किया था सीन्दई के और से खेलते हुए तो वहीं कप्तानी वाली पारी प्रजाई के बल्ले से भी आ रही है यहाँ पर अब मिरल गेनबाजी के उपर मिरेकल की अपेक्सा है यहाँ पर टीम को कि उपन अंतर समाज में तो वह मिरेकल किया था उन्होंने सुपर ओवर में तो यहाँ पर भी वह जरूरी है चार ओवर साथ रन चोटी पटकी वी गेनती स्टेंड एंड डिलिवर किया है और उसे छे रन के लिए डिलिवर किया है लॉंग उन के उपर से उतनी भी छोटी यह वैसे गेन नहीं थी लेकिन जिस प्रकार से रवी का बल्ला चल रहा है न और वह जिस प्रकार के पोजीशन में थे इतना पूरा बैलन्स था कंट्रोल पूरा था और सबसे बढ़िया बात कि जो फोराम है न उनका उसका अच्छा इस्तमाल किया इस सौट को खिलने के लिए और छक्का बढ़ोरा चांसर रन छे रन की मदद से इस बार वहीं प्रैयास किया था लेकिन ऊपरी किनारा लगा है फिल्डर है नीचे फिल्डर पीछे फिल्डर ड्रॉपства है क्यूंकि कैच थो चुटा लेकिन चौका भी गया है ये काफी कुछ खलेगा कैच आप नहीं छोड़ सकते, कल देखा था हमने बटलर के चार कैचिस छूटे थे, लेकिन अनफॉर्टुनेटली राजस्तान जीत नहीं पाई थी, लेकिन बात हम कर रहे हैं कि ड्रॉप चांस की, वो कितना महंगा पढ़ता है, वो हम IPL में भी देख चुके हैं, और लोकल क मौका कितना खलेगा, कितना नुक्सान पहुचाएगा, 70-70 रन स्कुर बढ़ता हुआ, इस बार हवा में हैं, फिर से मौका नीचे गेन, और ये खाट से क्या बात है, वाड़ ग्रेड कैच, सो ब्रिल्लियंट पीस ओफ कैच वाइद अमिस पटेल, फासला काफी तै करना थ से दोड़के हुए अपनी गेंद, अपनी नजरे गेंद के उपर बनाए रखनी होती है, और ज्यादा नुक्सान पहुचाएगा, उससे पहले मीरल ने वापीस चलता कर दिया है, बले बाज रवी को, एक बड़ा सोट खिलने का प्रयास जरूर किया एक छक्का आ चुका थ था ना, इस ओर में साइज विकेट लिखा था, नए बल्ले बास के रूप में, नए रूल के मुताबिक भवेस, श्ट्राइक के उपर आएंगे, विक्रॉस का जो नियम है अब वो निकल चुका है, 70-70 रन, पहला विकेट गिरा है, साजेदारी को तोड़ा है मिरल ने, मिरेकल की अप एक साथ ही वो किया है मिरल ने यहाँ बे, विकेट को वैसे भी डिजर्व कर रहे थे, अच्छी गेंद थी, सर्प्राइस किया बाविस्वामी को, जाने दिया लेट टू दो विकेट कीपर, क्योंकि जानते है कि गेंद अच्छी है, और अब प्रोटेक्शन वो कट अगर लगता ना, उसके लिए प्रोटेक्शन है पीछे थर्डमेन, थर्टी यार सर्कल के अंदर, सेवंटी सित्तरन, आप्स्टम के बाहर गती ज्यादा थी, लेकिन लाइन खराब थी, वाइट का ही सारा, सेवंटी वन इकत्तर इस अत्रिक वाइट की मदद से, बावेश स्वामी एक बहुती बढ़िया अच्छे ओल राउंडर खिला रही है, हरफन मौला खिला रही है, और लेधर क्रिकेट भी खिल दे, कोज भी है, यह सौट अच्छा, यह सौट बहतर है, स्टेंड लेवर है, तो मिलेगे छेरन, बहुती बढ़िया, क्या बात है, बावेश स्वामी, आफ दो माक विद दो मैक्सिमम, इसा सौट अफ लेंड डिलेवरी, यह भी महंगा ओवर गुजरा है, विकेट आया है, लेकिन ओवर महंगा है, इस बार जगा बनाई है, छोटी पटकी वी गेन, फिल्डर है, वहाँ पे देखना होगा, रंद रोके है, अच्छा प्रयास, ब्रिल्लेंड पीस अफ प्रेजन्स अफ माइंड, अच्छी सतरकता वहाँ पे देखाई, बाउंडरी लाइन के उपर, और निश्ची तौर से, पांच रन बचाई अपनी टीम के लिए, क्योंकि ये छक्का जा सकता था, और 78, 78 रन, 5 ओर की समापती के बाद, मिरल का आईये स्पेल हुआ खत्मा, दोवर में 28 रन दिये उन्होंने, और एक सफलता हासिल हुई, लेकिन सबसे महंगे साबित हुए है कप्तान, दोवर में 41 रन, बिन्टू, तो पांच ओर के बाद, 78 अठतर रन बोर की ओपर लगा दिये है, गोरगाम वारियस्ट ने, 14 गेनों में 38 की ओपर खेल रहे है, प्रजाई पटेल, और अभाविस्वामी, जो तीन गेनों में 7 की ओपर, एक छक्का ओलेडी लगा चुके है, अच्छे वर में अब कावेरी एंड से गिन बाजी की जिम्मेवारी समभालेंगे किसन, अच्छी गेन थी, यह यॉरकर थी, आउस्पिनर है लेकिन फिर भी यॉरकर डाली है, इनके पास उंगलिया घुमाने की काबिलिया थे, इंडेक्स फिंगर का अच्छा इस्तमाल करते हैं यह, और जो फ्लाइट चाहिए, वो जो डाइरेक्शन चाहिए, वो सब यह प्रदान करते हैं, और सबसे अच्छी बात इनकी कलाया है, वो जहें न, रिष्ट उनका सीधा रहता है, क्या बात है, यह सौट देखिए, चौका मिल जाएगा, अक्वर्ड बाउंस वहाँ पे, लेकिन यह सौट कमाल था, यह सौट लाजवाब था, इससे पहले हमने कॉपी बुक कवर ड्राइव देखा था, यहाँ पे, यह ओप साइट की दिशा में चाके, बैक फूट पे चाके, वो जो फ्लिक होता है न, वो देखा, यह कमाल लाजवाब सौट है यह, यह मॉडरन टैनिस क्रिकेट का यह फंडा है, उसकी यह देन है, न आपके लिए, लेकिन फॉलो किया, वो जो जगा थी न, छोटी सी, जो स्टंप और बल्लेवास के बीच में, वहाँ से गेन को निकाला, यह क्लेवर बॉलिंग है, फुल्टोस गेन, और जिस प्रकार के फॉर्म में चल रहे है न, प्रजा यह गेन आप इतको नहीं दे सकते क्योंकि इनके रडार में जाएगी न, और खास करके पैरों पे गेन आएगी तो यह 6 रन के लिए उससे डिपोजिट करी देंगे, 6 रन के साथ 89 और 48 के उपर प्रजाई, उम्दा पारी, कमाल, लाजवा, बल्लेबाजी, प्रजाई पटिल के द्वारा, अभी तक तो भिया खेल रहे, 17 गेंदे मातरा खेली है, और लीडिंग फ्रम दो फ्रंट, कप्तान है टीम के, फुल्टोस गेन, लो फुल्टोस और यह 6 रन नहीं, बलके आधा सतक बाड के उपर रखने वाला यह सौट था, बल्ला दिखाएंगे कैमरे के सामने, क्योंकि आपने काम ही बढ़िया किया, सतकी आधा है, महतव इसका ज्यादा है, और इस बल्ले बाजने क्या समा बांधा है, 18 गेंदों में 54 रनों की पारी नाबाद, अच्छी और सबसे बढ़िया ताबर तोड पारी, जहां जहां मौके मिले है, उस मौके को उन्होंने मैक्सिमम में सिक्सर में तब्दिल किया है, और मात्रह 18 गेंदों में 54 रनों की पारी खेलना अपने आप में एक बहुत ही अच्छे बल्ले बास की निशानी मानी जाती है, यह क्रोस बेड़ेड यह इनका ट्रेड मार्क का कॉबी बुक सौट है, जो इनका सौट है यह फ्लैट सिक्सर जो आप देखोगे ना, बार-बार लगातार देखने को मन करेगा, क्योंकि आप रिपले में भी देख पाओगे, कि इतना आसान नहीं थी यह गेंद वैसे, लेकिन फिर भी उसको हाफ बैटर सौट, हाफ बैटर इतनी ताकत लाना, यह एक अच्छे प्लेयर की निशानी होती है, अब एक संद रिपले में देख पाओगे, देखना, और के बीचे गैप है, वो बढ़ा करते हैं, क्योंकि ताकत मिलती है वहाँ से, और हाफ बैटर जो इनका फोरा महेना, उसका बरपूर तरीके से इस्तमाल करते हैं, और 101 रंच छेवर की समापती के बाद 19 गिनों में 60 के उपर प्रजय पटिल, झालर जो झालर सक्तमाल के बाद घस्तमाल करते हैं, क्यों तो नहींए अदिल, इस बार स्टेंड एंड डिलिवर किया है कवर की दिशा में क्या बात है नो कोई फिल्डर वहां पे मौजुद नहीं था एक आसान सा वहां का गयाप दूंडा और चौके के साथ यहां पे विकी पटेल का स्वागत किया इस दूसरे उबर में एक सो पांच रन बहुत ही बढ़िया पारी बाविस पटेल जॉइन दपार्टी विद प्रजाई यह अच्छे मेरिट के उपर सॉट खिलना जानते हैं बाविस स्वामी गेंद की जो टैक्टिक जो मेरिट होता है उसको अच्छी तरीके से भापते उसके बाद अपना सॉट स पाइडिस्ट लॉंगा ने खड़ा वो डिप मीडविकेट है डिप में स्क्वेर लेक शॉट फाइन लेक शॉट लॉंग लेक के रूप में खड़ा है वो कि इस बार आप साइट की दिशा में फिल्डर वहां पे ऑन अक्वर्ड बाउंस और काटा बदल लिया गेंने चौ मिल रहे 22 पटल भी और एक स्टार्ट अप ऐसा मिल चुका है एक स्टाप अच्छा हो चुका है तो उसे बड़े स्कोर में तब्दील करना पड़ेगा और आज के दिन का सबसे हाई एस टोटल 126 हम ने देखा था सीन धाई के द्वारा क्या वो रेकॉर्ड तूट सकता है इस बार रिवर्स लेकिन नाकाम्याब लेकिन अच्छी पारी प्रज़ई के द्वारा एक स्टेटमेन रखा है प्रज़ई ने आज छोटी गेंद थी पटकी भी गेंद बाहर की और निकली और बाहर भी चली जाएगी फिल्डर वहाँ पे मौजूद थे लेकिन मातर दर्सक बनके रह गए प्रयास किया लेकिन उतना परियापती है था नहीं छे रन निकल गए बहुत ही बढ़िया यह सोट था यह लाजवाब सोट था क्योंकि उचल भी था गुमाओ भी था लेकिन कनेक्शन इतना बहतर हुआ कि मिडोफ के उपर से यह चक्का निकल गया यह सोट बहतर है यह अपर कड़ इस बार कवर्स फीपर पॉइंट के बीच में से छे रनों के निकल दिया बहतर ही इन सोट कमाल और लाजवाब पारी पिछले ओर में प्रजाई हमने देखे प्रजा होगी इस उवर की 121 रन पॉड़ के उपर 121 तो आज के दिन का हाईएस टूटल पॉड़ के उपर मेरे ख्याल से तो रखा जाएगा इससे पहले 126 था कि इस बार ऑफ साइट के बाहर वाइड का इसारा दुबारा डालनी पड़ेगी इस गेन को और 122 रन वन ट्वेंटी डू बहुत ही बढ़िया ओल राउंडर खिला रिये बाविस्वामी अच्छे ओल राउंडर में उनका नाम सुमार होता है ओपन क्रिकेट भी काफी खिलते है शौट आम जैब मिड विकेट के बीच में वहां से चौका बटो रेंगे वन बाहूं स्ट्रेट इंडर दो फैंस चौके की मदद से इस ओवर को किया है समाब जहां चौके के साथ सुरू हुआ था ना वहां चौके के साथ ओवर भी समाब्थ हुआ है चारन की मदद से 126 रन आज के दिन का हाईय स्कूर 126 था तो वो तो लेवल हो चुका है लेकिन गोरगाम वारियर्स मानना पड़ेगा जई पार्टीदार के कप्तान ने टॉस जीत के फिल्लिंग की फैसला अब उन्हें लग रहा होगा के यह साथ मैंने गलती नहीं कर दीना पीछे मुड के जब देखेंगे के टार्गेट इतना बड़ा दे दिया है लेकिन लाजवाब पारी मानना पड़ेगा गेन बाजी ऐसा नहीं के खराब हुई है लेकिन बल्ले बाजी अच्छी हुई है प्रजई जिनोंने साथ रन उससे पहले रवी 28 रनों की पारी खेली लेकिन उसको जॉइन करने के लिए जब 22 स्वामी आये ना तो वो डगाउट मांसे ही सेट होके आये थे करन अब गेन बाजी का बाहर संबालेंगे जैमसन एंड से पहले पारी की आखरी ओर में चौथा क्वाटर फाइनल ये चलता हुआ इस बाज स्टेंड एंड डिलिवर हवा में ज्यादा अमिस है उसके नीचे पीछे फिल्डर नीचे फिल्डर और वापिस जाना पड़ेगा लेकिन मानना पड़ेगा क्या पारी कप्तान के द्वारा कप्तान ही पारी यहाँ पे कप्तान चल पड़ा सीना तान 126 के उपर दूसरा विकेट लेकिन जो नुक्सान पहुंचाना था ना वो नुक्सान पहुंचा के चले गया है प्रजाई लिदिंग फ्रॉंट प्रॉंट वाट ग्रेट इनिंग त्व ब्रिलियन पीस फ्नॉक पाइद प्रजाई पटेल 60 रन फेसिंग 20 बाल्स 7-6 इंक्लूइडिंग इन दिस इनिंग यह ग्राउंड पसाद है इनको यह विकेट पसाद है प्रजाई को मिराज वाइड के साथ स्कोर 127 आज के दिन का हाइस टोटल बन चुका है यह सॉट भी अच्छा है पूल सॉट फिल्डर डीप में मौजूर मीराज ऑफ दमाक विद द सिंगल नावद स्कोर 128 एक्षाट थाईस यह सॉट बहतर है फिल्डर है मौजूद वहाँ पे जब तक फिल्ड करेंगे एक रन दूसरे रन का प्रयास करेंगे बाविस्वामी और रन आउट हो जाएंगे मिराज देखा जाए तो सेक्रिफाइस किया जरू अपनी विकेट जानते है कि साइथ नहीं पहुंच बाएगे लेकिन भाविस्वामी सेट बल्ले बाजे उनका विकेट पर रहना जरूरी था उनका स्ट्राइक पर आना जरूरी था और इस एक रन की मदद से 128 एक्सों कि एक्सों तीस रन वन ट्वेंटीन आइन पर आए अधिन बल्ले बास के रूप में भाविस्वामी स्ट्राइक पर यह सौड अच्छा है यह कॉपी बुक्रिकेटिंग सौड है मिले गे चेर अनुक्या बाद है लॉफ्टेड ड्राइव के अंदाज में जक्का बोड़ा सिक्सर गया मजा गया जिस सौड को देखके छे रन की मदद से वन थर्टीवा एक्सों पैंटीस रन और बैक टो बैक एक और मैक्सिमम छोटी गेंधी पटकी वी गेंधी बैक फूट पे गए जगा बनाई और काफी जल्दी स्पोर्ट को पिक किया और इस छे रन की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ वन फोटी वन बावेस्वामी नाव उन फायर 45 के ओपर बावेस्वामी आदा सदक बनाने का मौका कर दो कर दो का मौका के ओपर बनाई झाल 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 14 गेंदे 46 रन 5 मैक्सीमम 3 चौके और मिराज अनफरचुनर रन आउट होके चले गए लेकिन मानना पड़ेगा काबिले तारिफ तीन इतने बढ़िया पर्फरमस देखने को मिले प्रजय पटेल, भाविस पटेल और रवी और रन्त में 143 एकसो तायालिस का टारगेट अब यहाँ में मिला है जई पाटिदार 11 की टीम को तो अब आठ होर की समापती के बाद 142 रन हुए है प्राप्त क्या होगे इतने परियाप्त यह देखना होगा अगली आने वाली पारी कहानी क्या होती है वैसे तो टारगेट बहुत बड़ा है और इस ग्राउंड के उपर इतना बड़ा टारगेट आज तक कभी एचीव होते हुए देखा नहीं है तो मुश्कील होगी तो कुछी कर के बा दूऊ blossom, प्रोगो मुश्की पुछीड़ झाल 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 प्रमोक है नवसारी वलसार जिल्ला लेवा पाटिदार समाच के प्रमोक सरी मिस्टर रमेश भाई वसंजी पटेल और ग्राउन के डाइरेक्टर के रूप में मिस्टर देवू पटेल यस पटेल जो साधरवेल से बिलोंग करते हैं इसके साथ श्निहल पटेल विसाल पटेल अमरत भाई पटेल और जो लाइटिंग अवेगरा सब काम हुआ है इस वर भाई वैस्टनव मीनेस भाई पटेल जो यहां के कोच है कंसल्टन है ग्राउंड कंसल्टन पीच कंसल्टन और उसके अलावा जो सभी कामदार वर्ग यहां पे है जो ग्राउंड्समेन अनिल भाई है गंस्याम भाई है बगो भाई कासम भाई बहुत ही उम्दा कामगीरी सभी के द्वारा लेकिन पूरा स्रेज आएगा मिश्टर रमिज भाई वसंजी पटेल जिनके द्वारा यह खुपस्वरत ग्राउंड क्रिकेट प्रेमियों को प्रदान हुआ है सिंद्धाई सुपर किंग और वांदरिवला वाई किंग्स के कप्तान हैंगे टॉस के लिए लेट्स प्लेई हैवी गव भावेस स्वामी स्टार्ट दप्रोसीडिंग लेफ्टाम और दोरक स्पीनर पहली गेन के उपर रन यहाँ पे मिला है पिंटू कप्तान खुद जिम्मेवारी उठाने आये है सलामी वल्लेबास के रूप में यह सौड अच्छा है बेतर है क्या बाद है स्टैंड एंड डिलिवर हाफ फॉली गेन क्रोस बेड़ेड लाइन एक्रोस लेकिन सीधा लॉंग अन के उपर जे एक बहुत ही बड़िया सिक्सर जड़ा क्या बाद है वाट वे टू आफ दो मार्क सौड देखिए अब ताकत देखिए और खिलने का अंदाज देखिए ओफ साइट की गेन थी लेकिन उसको लपेटा है वहां से गसीटा है लॉंग ऑन के उपर से चक्का बटो रहा है तेजस बैक टू बैक ये तो नो लुक सॉट था क्योंकि इस सॉट खेलने के बाद इनोंटे देखा भी नहीं के गेन कहां जा रही है कि उनको पता था कि जाएगी तो रोप के बाहर छेरन देके चली जाएगी वाट अस्टार्ड वाट अ ग्रेट इनिंग बाइद तेजस पीस ओफ स्टार्ड बैक टू बैक टू सिक्सेस अगेंस दक ग्रेट ओल्रांडर पाविस्वामी इस बार अच्छी वापसी ओप्चम के बाहर हलका सा रूम था उसे सिंगल में तब्दिल किया और चौदारन इस सिंगल की मदद से स्कूर बढ़ता हुआ तेजस बहुत ही बढ़िया पारी जियां सुर्वात अच्छी मिली है उनको अच्छी गेंसी दी और कर विक्टो के उपर एक्सपोस कर दिया वापे जो जगा थी ना बैट और पैर के बीच में वहां से गें को निकाला बाविस्वामी ने इनके पास वैरियासन है यह बैक बैक ओफ लेंथ भी गेंड बाजी करते हैं और जानते हैं कि साइद हाफ फॉल इगेंड बैक ओफ लेंथ के उपर छक्के जा रहे है तो सीधा यॉरकर भी डाल देते है और विकेट का पतन 14 के उपर पहला विकेट यहां पे गीरा है कप्तन बिंडो वापिस चले गए है ड तो पहला जो सेमी फाइनल आज खेला जाएगा वांदर वेला वाइकिंग्स और सिंधाई सूपर किंग्स के बीच में तो हम आपको यह इंफर्म करना चाहेंगे कि वांदर वेला वाइकिंग्स ने टॉस जीत चुकी है और पहले उन्होंनों फिल्डिंग का फैस्टा किया है तो सिंधाई सूपर किंग को इन्होंन आमंतरित किया है कि आप पहले बैटिंग कीजिए आप टार्गेट रखे हम चेज पसंद करेंगे वांदर वेला वाइकिंग्स है वांदा टॉस एंडिसाइडेट टो फिल्लिंग फर्स्ट इन दो फर्स सेमी फाइनल अच्छी गेन थी ये बैक फूट पे धकेला हलके हातों से सॉलिड डिफेंस वहां पे एक रन मिलेगा और एक रन के साथ 15 रन पहले वर की समापती एक विकेट के नुकसान पे जई पार्टी दारी लेवन सादकपर क्या सब्स्ि्ट को फिल्षा है क्या आफितك भी लेवन मिलेगा रने मिलेग, आई हम ऊनаюत गार्ट्स, दॉन पार्टी ऊंगे ओंवे शोती है नँट का चीत्क के साथ 15 रन भीता अट देलू unit कि इस बार लॉफ्टेट ड्राइव कवर में फिल्डर मौजू दे एक रन के साथ 16 रन स्कोर बढ़ता हुआ कि तेजस अब स्ट्राइक की उपर पहला वर काफी अच्छा गुजरा था दो मैक्सिमूम लगा चुके हैं अच्छी गेन थी ये थोड़ी देर हवा में जरूर रही थी तिस नाइस बालिंग इन दियर फर वाइल बट देर इस नो एनी एन सिंगल कैशिंग पोजिशन बट चैंस पर देर सिंगल अन नाव देर स्कोर 17 17 रन स्कोर बढ़ता हुआ आप साइट के बाहर अच्छी तरीके से चक्मा दिया आपा कर दो अच्छी प्रके पर अच्छी तरीके स्कांड़ करते हैं पहला और अच्छा रात अगर देखा जाए तो जैपाटी देर के लिए और दूसरा विकेट यहाँ पर गिरा है तेजस को वापिस चलता कर दिया है डगाउट में जो थोड़े डेंजर्स लग रहे थे खतरनाल लग रहे थे अब दीवियस पटेल कलवाडा से युझ मीडर यूच्वाशा रात ब्ल्येजर्स अगर में तूसरा जब के लिए महरे भीशब में ब्ल्यूंतwer और अवन कर दा कर दिइका लुझ मपना और आघंगे थे यॉच्छजर अद Lore他्ग जब कर दो फ Smash अजय को लिए नॉट वर फिर फिर मिरल ने बले बाज अमीरल आए और मिरल गए गोल्डन डख के स्वरूप में आज के दिन का गर्ड देखाए जा तो पहला गोल्डन डख इसे पहले भी सुन्य को पर आउट हुए है लेकिन पहली गेन के उपर यह पहले बले बाज तो अब थोड़ी मुसीबत में यहाँ पर जई पाटीदर की टिम क्योंकि अठरा के उपर तीसरा विकेट यहाँ पर गीरा है पुल्टोस गेन थी वैसे दो देखा जाए जहां चाहे मार सकते थे लेकिन गल्ती गर गें मीरल पड़े लमूमन अच्छे बल्ले बाज है और चौथे पोजीशन पे जो टीम का अच्छा बल्ले बाज होता है अमूमन वहीं बैटिंग करता है लेकिन आज फॉर्म नहीं है थोड़ा पहले बल्ले बाज गेन बाजी में भी दिक्कत रही थी मिरल को वहां पर भी थोड़े रन पड़े थे लेकिन बल्ले बाजी में भी आज गोल्डन डग का सामना करना पड़ा है अठरा के उपर तीसरा विकेद दो नहीं बल्ले बाज अब स्ट्रेंड डिलिवर क्या बाज है हाफ ओली गेन थी फूल फैस अप देट रड़ार में थी और बल्ले बाज के पाले में गेन तो बाउंडरी के हवाले में गेन क्या बाद है 24 रन चे रन की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ और करन पड़ेल अफ दो माग विद दा मैक्सिमम अगेन्स दा हाफ ओली डिलिवरी ओवर दा लॉंग ओन एरिया अफ्टर कम्पलेटिंग 2 ओवर 24 लास अफ 3 विकेट अफ्टर कर दो झाल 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 दोवर की समापती के बाद तीसरे और में जी विकेट की रहा है मिश्टर आनन्द बाई पटेल स्माइल चैनल फॉर यू के ओनर और केमेरामेन रोनक रोनक राठोड केमेरामेन के तौर पे और अच्छी सराहना लाइव के उपर सभी की आ रही है सबी के द्वारा अच्छी कॉमेंट और एक हमारे दोस्त राज चॉहान उनके द्वारा भी एक बहुत बढ़िया कॉमेंट आई है और खास करके हमारे लिए तो धन्यवाद हम करना चाहेंगे उनको भी हमारे पैनल के एक होनहार बहुती बढ़िया कॉमेंटेटर मिश्टर राज चोहान और सरपराजवाई माकड़ा और आज वो कहीं और अपने पर्सनल काम की वज़े से बीजी है इसे बेच एक बहतर सौट और लेकिन वन बाउंस सौट भी अच्छा था एरिया भी बहतर ही तर रन ने लोफ फुल्टोस गिन का लाईयो के सारे बहतर इन दरीके से मिड विकेट में से वन बाउंस चौका बटो रहा है 29 29 रन इस चौके की मदद से स्कूर बढ़ता हुआ तीसरा ओवर यह चल रहा है एक सो तयाल इस 143 का टार्गेट मिला है यहाँ पर बड़ा सौट खिलने का प्रयास एक्रोस दे लाइन लेंद कहीं और थी लाइन कहीं और थी बल्ला कहीं और चला अच्छी गेनबाजी अच्छी वापसी गेनबाज दीवेस की दीवेस जो कलवाडा से गरिलू क्रिकेट खिलते है एक अच्छे वो भी अल राउंडर अच्छे गेनबाज है इस बिच मिस्फिल्ड वहाँ पे कवर की दिसा में और चौका मिलेगा वैसे तो फिल्डर वहाँ पे मौजूद थे लेकिन मिस्फिल्ड की वज़े से अमूमन वह देखा नहीं जाता इस प्रकार की फिल्डिंग इतना अच्छा ग्राउंड है तो आप फिल्डिंग आफी आसान हो जाती है ग्राउंड काफी अच्छा है आउट फिल्ड बढ़ि प्राप्त हो जाएगा और इस सिंगल एक रन की मदद से 34 रन चार ओवर की समाप्ति के बाद 34 रन चार विकेट के नुक्सान पर सफल ओवर की यहां पर समाप्ति वी दिवियस पटेल की गेन बाजी अगा देखी जाए दन दो विकेट मिली है मीराज को पहले ओर में नौर रन देखे दो विकेट उनको मिले और इवियस पटेल एक ओर दस रन एक विकेट उनको हासिल हुआ और भाविस स्वामी एक ओर पंदरा रन देखे एक विकेट उन्होंने निकाला द्रोव अब गेन बाजी का भार संबालेंगे विला स्टाट द प्रोसीडिंग इन द फोर्थ होवर अब सेकंड इनिंग फ्रम जैंशन एंड अच्छी गेन बाजी लेकिन थोड़ी ज्यादा बाहर निकल गई लेंध भी अच्छी थी लेकिन लाइन थोड़ी खराब सिंगल की मदद से अब थर्टी फाइप एथीस रन स्टाट अच्छा है वेहतर है लेकिन है फिल्डर और गलती कोई नहीं करेंगे मीराज वहाँ पे उससे पहले एक बहुत ही बढ़िया ओवर डाला था और इस बार एक अच्छा कैच वहाँ पे डिप मीड विगेट की दिश्चा में क्लियर करना चाहने थे उस फिल्डर को लेकिन उच्छा आई जो चाहिए थी वह मिली नहीं एलिवेशन मिला नहीं और लंबाई भी जितनी चाहते थे उतनी मिली नहीं पांचवा विगेट की रहा है आधी टीम डगाउट में जा चुकी है जई पाटिदार की टीम आधा सफर अभी ते नहीं हुआ है और आधी टीम जा चुकी है तो यहाँ से परेशानी होगी यहाँ से परेशानी का सामना करना पड़ सकता है अब जोई पाटिदार को क्योंकि टारगेट इतना बड़ा है उसे चेस करने के लिए आपके हाथ में जादा से जादा विक्टे होनी चाहिए और खास करके जो रंगती होनी जो रंगती चाहिए न वो पहले ओवर से ही आपको एक्सेलेरेट करनी पड़ती है रंगती को लेकिन ऐसा कुछ हुआ नही और एक बड़िया तरीके से मंजिल की और आगे बढ़ रही है गुरगाम वारियर्स की टीम एक सो तैयाल इसका टारगेट रखा था तो एक मेंटल कॉन्फिरेंस उनको मिला है एक बड़ा टारगेट जब आपके पास होता है तो क्योंकि गेन बाजी थोड़ी आसान हो जात है कि इस बार सिंगल एक रण के साथ विकी जिनुन अपना खाता खोला इस एक रण की मदद से कि अधियुक ओड़ा चापड़ा चाथीस थर्टी सिक्स रन आए अधाल चौथ हाओ अर ये प्रकाधी पर है चाथीस रन पांच विकेट के नुक्सान पे बड़ा सौट खेलने का प्रयास अमिस पड़ल के द्वारा लेकिन फिछला पाहू जो बिल्कुल हिला नहीं था और सरीर के काफी करीब से गुजरे थी फुरा लॉक पोजीशन में नजर आए क्योंकि बिल्कुल जगा नहीं थी सौट खेलने के लिए यह थोड़ी हवा में ज्यादा उड़ गई है गेन फलक में जान हलक में और वापीस जाना पड़ेगा अमिस पड़ल स्कोरर को भी ना ज्यादा परेशान किये चठा विकेट अमिस के रूप में गीरा है जई पाटीदार का नाव जई पाटीदार इन बिग एन बिग ट्रबल 36 रंज चठा विकेट एक बड़ा सौट खेलने का प्रयास किया अमिस पड़ल ने लेकिन वह कई बार हमने देखा है कि यहां से क्योंकि उनका पिछला पाउं जो ज्यादा तर हिलता नहीं है क्रीज में खड़ा खड़े वह सौट ज्यादा खिलने का प्रयास करते उसकी वजह से कई कबार लॉक पोजिशन में आ जाता है और जब यहां पर गेंद्गिरती है न तो जैसे उनका बल्ला जो नीचे से आता है लो जो उनका वह जो बल्ला नीचे से आता है वहां से कई कबार वे टॉप एज लग जाता है लो बैकलिफ के साथ बल्ले बाजी करना यह एक थोड़ा कई कबार फाइदे में रहता नहीं रहता बैकलिफ के लेकिन लो बैकलिफ के साथ सबसे बढ़िया बल्ले बास मैंने देखा है जॉस बटलर इस बार उपरी किनारा होवा में यह भी है और फिल्डर है मौजुद गलती नहीं करेंगे दो गेंदों के उपर लगातार दो दो गेंदों के पर लगाता दो विक्टे मिली है साथवा विकेट की रहा है जई पाटीदार का दिक्कते जादा से ज्यादा बढ़ती हुई यह दिक्कते जितनी बढ़ेगी उतना जीत का दावा और मजूद परेगी गोरगाम वारियर्स की टीम चार ओर के बाद 36 रन साथ विकेट के नुकसान पर द्रूव पहले ही ओर में उनने दो रंदे के तीन विकेट निकाले वाड़ ग्रेड बालिंग और है ट्रिक के उपर भी है जब अगली ओर में आएंगे तो पहले उनोंने अमिस को चलता किया फिर उसके बाद किसन आये उनको भी उनोंने डीप स्क्वेर लेग में चलता किया कि रवी पटेल वहाँ पर डीप में मौजुद जो कोई गलती नहीं कि उनोंने और अब धर्मिन कि दर्मिन पटेल कि नए बल्लेबास के रूप में खुद कपता न प्रजय गेनबाजी के उपर कावेरी एंड से पांच वेवर में अधा सफर अब तेह चुका है दूसरी पारी का कि बहुत ही बढ़िया क्या बात है थोड़ा अन और्थोड़क्स जैसा एक्षन है उनका थोड़ा अलग तरीके सा तरीके का एक्षन है और राउंड विकेट गेनबाजी करते हैं तो वहां से बिलकुल ऐसे यॉर्कर लाइन के उपर गिनबाजी करना एक अच्छे गिनबाज की निशानी है एक एक रन के साथ 37-37 रन विक्टे गीरी है इस बाहर लेक साइट के बाहर वाइट काई सारा रन तो काफी सारे चाहिए जीतने के लिए 22 गेंदों में 105 रन एक बड़ा टार्गेट यह नाम बनता हुआ कुछ चमतकारी यहां पर आपको बचा सकता है अच्छी गेंद ऑप्स्टम के बाहर वाइड़ी सी और कर बहुत ही बड़िया गेंद बाजी और राइट हैं बालर अमुमन जब राउंड विक्ट आते हैं यह लाइन और लेंध पर गेंद बाजी करना ज्यादा पसंद करते हैं मतलब बल्ले बासे दूर रखने का प्रयास होता है तभी राइट हैंड बॉलर राउंड विकेट आते हैं इस बाट डाउंद ग्राउंड सामने की दिसा में फिल्डर है वहाँ पे एकी रन मातर प्राप्त होगा तो एक रन के साथ दर्मिन अपना खाता खो रही है इसी बीच एक कमाल लाजवाब शौड विकी के बल्ले से आया है फुल्टोस गेन थी मातर उसको दिसा दिखाने थी क्यूंकि गती तो थी उस गेन के उपर और अधिसा दिखाई कौन सी लॉंगन वाली वाइडिस लॉंगन के उपर से छक्का बोटोरा स्कूर 45 पैत और डॉट बॉल के साथ ओवर की हुई समाती पांच ओवर के बाद 45 पैतालिस रन साथ विकेट के नुकसान पे जई पाटिदार सादकपर लो फोल्टोस गेन डाउन दग्राउन सामने के दिसा में फिल्डर मौजुद मीड ओफ के उपर के तन नहीं वाले बाद नहीं गेन बास के रूप में यह अच्छी गेन थी इंसाइड एज वहां पे लगा अंद्रूनी कीनारा परेकरन वहां से प्राप्त कर पाएंगे परेसे करन की मदद से 47 47 रन चटावर है यह चल रहा फुल्टोस गेन कीनारा लगा है वहां पे कोई फिल्डर डीप में मौजूद नहीं चौका देके जा चौका जादा उतना कोछ तकलिफ देगा नहीं क्योंकि रन तो बहुत चाहिए दिल्ली काफी दूर है अगा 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 51 साथ विकेट के नुक्सान पे फुल्टोस गेन थी खेला जरूर है फिल्डर है मौजूद वहां पे ड्रॉप चांस और आसा नहीं होता क्योंकि जब आप रनिंग में होते हैं उतने कंट्रोल में होते नहीं और उसके साथ इस कैच को लेना उतना आसान नहीं होता लेकिन उकुछ दिक्कत नहीं होगी ड्रॉप चांस यहां पे आपको माफ है क्योंकि अच्छी पोजीशन में आपकी टीम इस बार फ्लिक किलने का प्रयास था लेकिन डॉट बॉल में उससे तब्दिल किया चिक इन बाजी कितन के द्वारा मातर 52 पावंद रन महस अपचा रिकता ही चल रही अब इस मैच की जीत तो निस्चीत यहां पे कर ली है अगर देखा जाए तो निस्चीत तौर से गोरगाम वार्यस की टीम ने कदमों का इस्तमाल सीधे बल्ले से कवर की दिशा में एक रन के लिए खेला एक रन मिल भी गया है और 53 तैप पंद रन छेवर की समापती 53 तैप पंद रन साथ विकेट के नुकसान पे पहले और में देखा जाए तो तीन विकेट निकाले थे द्रूव पटल ने और हैट्रिक के कगार पे है वो तो मौका उनके लिए बन सकता है ट्रिक लेने का क्योंकि पिछले उनका जो पहला हो रहा था वहाँ पे आखरी दो गेंदों के उपर उन्होंने विकेट निकाला था तो मौका ज़रूर है यहाँ पे द्रूव के लिए वांदर वेला वाइकिंग्स और सिंदाइ सूपर किंग के कैप्टन आएंगे वांदर वेला वाइकिंग्स और सिंदाइ सूपर किंग के कैप्टन आएंगे यूट्यूब ऑपरेटर मिश्टा आनंद भाई पटेल का संपर्क करेंगे सामने की दिसा में एक रन मिलेगा असे एक रन के साथ फिप्टी सिक्स चपंद रन अधी पब साथ वे और में गिनबसी के उपर इस बार करमों का इस्तमाल करके विकी क्या बाद है बेटर इन सौट कनेक्शन इतना अच्छा हुआ हाफ ओली गें थी और उसे मैक्सिमम में तब्दिल किया चे रन की मज़़ा से 62 विकी पटेल अपने आपके लिए काफी अच्छे रन बटो रहे हैं नौ गेंदों में 16 के उपर खेल रहे है विकी पटेल दो मैक्सिमम उनके बल्ले से देखने को मिले है साथवा ओवर चल रहा है साड़े छे ओवर 62 बासट रन साथ विकेट सौट्टों यहाँ पर लग रहे है लेकिन आते आते काफी देर कर दी मेरे हुजूर इस बार एक्रोस दा लाइन क्रोस बैटेट बल्ला कहीं और गें कहीं और वाइट कहीं सारा 63 तैसट रन इस बार उपरी किनारा लगा है विकेट कीपर के तौर पे भवेश मौजूद थे लेकिन उनसे दूर गीरी और 64 चौसट रन इस सिंगल की मदद से तो कॉम्प्रियेंसिव पर्फरमंस बहुत ही बढ़िया कमाल और लाजवा प्रदसन यहां पे अगर देखा जाए गोरकाम वॉर्यर्स के द्वारा पहले बल्ले बाजी की 140 बटलब पहले बल्ले बाजी भी बहुत ही बढ़िया है उनके पास उसके बाद जब गेन बाजी की बारी आई तो वहां पे भी अच्छा प्रदसन देखने को मिला गेन बाजों के द्वारा तीन विकेट निकाले थे द्रूव ने दो विकेट मिराज को मिले और दिवियस और बावेस उनको एक एक विकेट मिला तो यह पूरी तरीके से जैसे सिंड़ देख सूपर किंग है यह गोरकाम वॉर्यर से एक बैलन्स टीम की तरह नजर आते हैं और जो भी टीमें जीती है सभी बहुती बढ़िया प्रदर्स न सभी के दोरा जो सेमी फाइनल में पहुँची है सबका बहुत बढ़िया प्रदर्स न और सभी चार तीमें जो पहुँची है जो स्ट्रॉंग कंटेंडर है टीमे मजबूत दावेदार है सभी और ये बहुत ही बढ़िया आयोजन खुपसुरत आयोजन जैमसन क्रिकेट ग्राउंड के ओपर किया गया है मैसब पाड़ीदार प्रीमियल लिग पहला सीजन 2022 और वन डे फिनिस आठ टीमे इस टूनामेंड में हिस्सा लिया है प्रत्योगीता मेंड टीम वन भाग लिया है वन डे फिनिस साथ मैच इस चार फईनल जिसमें चॉठा क्वार्टर फईनल चलता हुआ लेकिन एक चॉठा सेमी फाइनल जो उभ मिल चुका है अब गुरिगान वॉरियर्स के रूप में लेकिन उसी भी जो विकी अपने बल्ले बाजी का जोहर दिखाते हुए अपनी ताकत का प्रतस्थन करते हुए विकी एक अच्छा सौड खराब गेंथी और जो हैट्रिक गेंथी ना अगर देखा जाए तो जी माफ कीजगा रवी गेंद बाजी के उपर है रवी पहली बार गेंद बाजी के उपर आए है आखरी ओर में और स्वागत किया उसका छेरन के साथ विकी ने 74-74 स्कोर बढ़ता हुआ सामने की दिशा में स्टैंड डिलिवर करने का प्रयास लेकिन यहाँ पे रवी को विकेड मिला है रवी चमका है और लॉंग ओफ के दिशा में कोई गल्ती नहीं कि वहाँ पे खड़े फिल्डर ने और आठवा विकेड गिरा है जय पार्टीदार सादक पौर का तो 74 चाहतर इस बार लेक साइड की दिशा में वाइट का इस सारा दुबारा डालनी पड़ेगी तो आखरी कुछ लम है चल रहे है आखरी कुछ गेंदे बची है जो जीत चाहिए थी जो हमें वीजे था चाहिए था चौथे क्वार्टर फाइनल का वो मिल चुक है इसे बीच एक और एक और विकेट यहाँ बे और दीवेस वहाँ पे फिल्डर मौजुद थे कोई गलती नहीं की और नौमा विकेट यहाँ पे गिरा है आठवा विकेट में आप कीजिएगा पच्चतर के नौमा विकेट पच्चतर के नौमा विकेट गिरा है किसन पटेल नई बल्ले बास के रूप में अब बीच मैदान में तो मानना पड़ेगा बहुत ही बढ़िया यहाँ पे जीत का स्वाद यहाँ पे चखा है गोर्गा वारियस की टीम ने लेकिन यह जीत जो उन मिली है बहुत ही बढ़िया योगदान सभी का एक टीम यूनिट के द्वारा परफॉमंस किया गया हवा में है इसी भी जो लाउट हो सकती है क्या टीम नो मैंस लेंड में गिरी है आखरी की बची गेंदे किसन खिलना चाहते है रन नहीं लिया उनोंने 75 रन के उपर 9 विकेट तो बहतरीन तरीके से यहाँ पर देखा जाए तो जीत दर्ज की है गौर का वार्यश की टीम ने 140 इसका टार्गेट जो यहाँ पर रखा गया है वो बहतरीन तरीके से यहाँ पे उन्हों डे डिफेंड किया है और सेमी फाइनल में अपने आपको प्रस्था बित किया है और डॉट बॉल तो यह जो जीत की जरूरत थी जो चौथा क्वार्टर फाइनलिस चाहिए था जो सेमी फाइनलिस हमें चाहिए था वो मिल चुका है गोरगाउं वारियस ब नहीं गुंज हमें दिखी थी पहली पारी में जहाँ पे एक सो बयाल इसरन बना दिये बहर के उपर और जीत की गुंज उन्होंने रखी थी तो यह गुंज अंतक सुनाई दी और आखिर में चौथा सेमी फाइनलिस्थ हमें मिला है गोरगाउं वारियस वेल्डन टीम यू झाल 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 आखिर वेल्डन टीम खोंज आखिर में लुए true din घीपिर में आखिर में आखिर में गलुक्याउं तीम कारण श्रय मेंट में इसरो अнырий टीमिर्डन टीमेर items जाए के उंतकर हो जोड़ल खोन दिस सो यह पदन बावेस्पटिल बावेस्पटिल मैनब्द मैच बावेस्पटिल स्वामी दो विकेट भी निकाले और सबसे बड़िया बाद 46 रणों की 14 गेंदों में वो पारी खेली उसकी मदद से 142 इसका टार्गेट मिला और गेंद बाजी में भी एक विकेट उनको मिला तो आल रांडर परफॉर्मंस के तहट इस चौथे क्वाटर फाइनल के मैनब्द मैच जो सेंडर परसन अफ दा बैच कहला है जाते है वो है भावेस्पटिल मैनी कॉंग्रेट जेलेशन एन वेल ड़न भावेस्पटिल एन आर्सो वेल ड़न फर गोर्गाम वार्यास फर दा बिग विक्ट मैं भी कहला है जो कि एल रहा है जते है हो झाल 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 रिंगल जिनोंने गेन बाजी की सुरुवात की है कावेरी एंड से खुद कप्तान है टीम के और मेहुल आफ दमाग विद्ध सिंगल वेरी अर्ली अच्छी गेन क्या बात है ओप साइड के बाहर वाइडी सी और रिंगल पहली गेन के ओपर कठीन सवाल पूछा प्रसान को और पहली गेन पर प्रसान को रखा सांथ ओप साइड के बाहर है और वाइड का इसारा अंपाइर की और से देव जो फ्रन्ट अंपाइर के रूप में और पार्थ स्क्वेर लेग अंपाइर के रूप में रिवास एडेम करने का प्रहास और अच्छी गेन बाजी लगातार एकी टपपे के उपर एकी लाइन के उपर गेन बाजी की है ओप साइड की दिशा यहाँ पे पकड़ी है रिंगल ने यूँकि अमोमन क्रॉस बैटर ज्यादा खिलना पसंद करते हैं प्रसान्थ एक रण के साथ प्रसांथ ने अपना खाता खोला प्रसांथ अफ्ट मार्क विद्ध सिंगल और तीन रण स्कोर बाड़ के उपर स्कोर बड़ता हुआ कि क्वाटर फाइनल में बहुत ही बढ़िया पारी खेली गई थी तो प्रसांथ और मेहुल दोनों के द्वारा 126 का टार्गेट रखा था वहाँ पे तो वहीं मनसा यहाँ पे भी होगी कि एक बड़ा टार्गेट खड़ा किया जाए लेकिन ये वाट बहतरीन सोड है क्या बात है जो माहल थोड़ा सांथा ना उसमें चिल्ला हट डाली है क्योंकि ये इतना बड़िया ये सोट हा कमाली है सोट लाजवाब हाफ ओली गेन क्रोस बैटेट मिडविकेट के उपर से पहला छक्का सेमी फाइनल का दर्ज होता हुआ स्कोर बॉड के उपर नौर अन पहले ओर की समापती के बाद सीन दई सूपर किंग्स बुमिन लिफ्ट आम गेन बस पहला मैज अच्छा रहा था उनका जो क्वाटर फाइनल पहला हुआ था लीला पॉल लाइन्स के सामने अच्छी गेन बाजी वहाँ पे की थी भुमिन ने अच्छी गेन अपनी जो रैप्विटेशन है उसी के हिसाब से सुरवात की है यहाँ पे बिल्कुल सीधी जड में यॉरकर गेन थी सीधे बल्ले से खिलने की जरूरत थी अगर इस गेन को दिखा जाए तो फुल्टोस के निजबाद सीधे बल्ले से मीड़ोफ की दीशा में सौट खेला है रिंगल मौझूद वहाँ पे रन मात्र एक ही प्राप्त होगा दस रन ऐसा सिंगल की मज़द से स्कूर बढ़ता हुआ अच्छी गेन थी कटर गेन थी यह पढ़ने के बाद थोड़ी बाहार किया और निकली उसकी वज़ा से मेहुल के रडार में से बाहार निकल गई यह गेन अनिया था बल्ला दो चला था लेकिन जो लाइन थी जो लैन थी उसे पर्दे में नाकामियाब रहे अच्छी गेन बाजी और लेफटाम गेन बास को देखना अच्छा लगता है लेकिन इस बार मेहुल के रडार में और इनके पाले में गेन आई ना तो बाउन्टरी के हवाले में चली जाएगी क्योंकि ताकत है इसके पास इस बल्ले बास के पास control है ताकत है और timing बहुत ही बढ़िया है लेंद को बढ़िए अच्छी तरीके से जल्दी पिक कर लेते हैं और स्पॉट को पिक करना ये पसंद करते हैं और इस बार इतना बढ़िए स्पॉट को पिक किया कि 6 रन के लिए गेन को डिपोजीट कर दिया मिड़ विकेट की उपर से और स्कोर बढ़ता हुआ अब सोला रन अच्छी तरीके से ताकत का प्रदस्टन यहां में मेहूल के द्वारा सोला रन दबाओं में अब थोड़ा केंबस इस बार वहीं प्रयास था लेकिन थोड़ा अलंग दो ग्राउंड यह सोट उतना सही तरीके से कनेक्शन हुआ नहीं क्योंकि घती में थोड़ा परिवर्थन था और लेंध जी थी ना थोड़ी उपर थी इस बार उतनी आगे थी नहीं और सिंगल के साथ स्कोर 17 रन बढ़ता हुआ प्रासांद अब स्ट्राइक की उपर है थोड़ा इस पारी में सांद लगे है अभी तक देखना होगा दुबारा डालनी पड़ेगी जी वाइट का इसारा अठरा रन अमोवन देखा है प्रासांद के सामने दोनों गेंद बाज उने एक जो स्ट्रेटर जी अपना ही के थोड़ा उनसे दूर रखने का प्रयास किया जाए इस बार भी वही प्रयास उसकी वज़ा से उपरी किनारा लगा है रिंगल है गलती नहीं करेंगे और अमोवन जैसे भी गेंद फलक में जाती है न तो जान हलक में आही जाती है बल्ले बास की और प्रसांद जो हाफ सेंचूरियन थे पिछले क्वाटर फाइनल मैच किये व और पहला विकेट सिंदे सुपर किंग का गिरता हुआ अठारा के उपर प्रसान को वापिस जाना पड़ेगा डगाउट में छे गेंदे दो रन बना के क्या हुआ हैं? झाल झाल तीसरा उबर प्रगदी पर है 19 रन बॉर्ड के उपर एक विकेट के नुक्सान पे अमीद है नहीं वाल लिबास के रूप में प्रसान की आउट होने के बाद झाल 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 उपसाइट की दिस्सा में उपर कट खेला है फिल्डर वहां पर डीप में कोई मोजूद नहीं तो देखे जाएगी चौका बहुत ही बढ़ी विराट कोहली का फेमस है और जो बैक्वर्स वीप एबीडी वीलस ज्यादा खेलते हैं वो उनका फेमस सौट है सचीन दैनलुकर का स्ट्रेट ड्राइव उनके तो सभी सौटी फेवरेट है सभी फेमस सौट है उनके तो सचीन दैनलुकर गॉर्ड आफ क्रिकेट और मौजुद आख्रिकेट में अगर रिवर्स देखा जाए तो ग्लैन मैक्सवल का सबसे फेमस है रिवर्स कूप ओईन मॉर्गन और स्कूप तिलक रणे दिलसान का फेमस है नजाकत देखी जाए तो केन विल्लियम सन और महला जेवर्दने तो यह सब ट्रेड मार्क सोट हो कि इस बार छोटी गें थी थोड़ा इंतजार करके खिलना पड़ा मिस फिल्लिंग केच के मौके के लिए गए थे मुरुगन वहाँ पे लेकिन उनसे थोड़ा आगे गिर गई और स्कोर बड़ता हुआ है सिंगल की मदद से 25-25 रण तीसरा वर चल रहा है थोड़ा कंट्रोल में रखा है अभी तक सिंदधाई के बल्ले बाजों को और स्रेई अच्छा ओवर ये गुजरा है साथ रण मात्र अब तक चार गेंदों में आये है ये थोड़ी उंगलिया जादा गुमाते और गती में परिवदन करना जादा पसंद करते है स्रेई बल्ले बास को गती ये देते नहीं है इसी वज़़ा से बल्ले बास को ज्यादा ताकत यूज़ करनी पड़ती है इस बार ये थोड़ी गती प्रदान की थी रूम था अप्स्टम के बाहर रन आउट का मौका डाइरेक्ट थ्रो होता तो भी पहुंच गए थे साथ वहां पर और 26 26 रन सब्सक्रर्णेज व Youtube से इसे उनधस है। सब्सक्राइज ज़ झाने पर neसा ऑन वांसे इस स्टर आपडया प्लब करूंच गालँ है मेल वंट सू चो वटा प्रिएज़ किया प्रियो अ शर जवर दको अज़ इस बांद produkt इसा वांटर ओना।zeni लूटरात अल French 151 30 रन, loss of only one wicket तीन ओर के बाद 30 रन एक wicket के नुकसान पे 9 गेनों में 20 के ओपर मेहुल खेल रहे है और टीम मैनेजमेंट से उनको उम्मीदे होगी कि एक कप्तान आज एक कप्तान ही पारी खेले अपनी टीम के लिए और एक बड़ा सम्मान जनक टारगेट बाड के उपर रखे दे बल्ले बाजी दोनों टीम के पास अच्छी है आज के दिन के जो 3 half century देखने को मिले उसमें से 2 half century इस मैच में खेल रहे है एक प्रसांट आउट होके जा चुके है लेकिन स्रेई फिल्लिंग के उपर अच्छी गेन पहली गेन क्या बाद है सिधी जड में यॉरकर गेन थी फॉलो किया खोट के निकालना पड़ा वहाँ पे लेकिन फिर भी connection नहीं हुआ चौथा वर चल रहा है तीस रन ये सौड अच्छा ये सौड बहतर है स्रेई है तो वह गलती नहीं करेंगे हवा के विपरित सौड खेला और सौड वैसे अच्छा था गलती कोई नहीं बले बाजने की एक ही गलती की के हवा जो चल रही था ना उसके वीरूद सौड खेलने का प्रयास अकिन्स तो विंड और उसकी वज़ा से वो केदर प्रकृती के खिलाफ जाओगे तो विकेट तो जाएगी और विकेट यहाँ पे मिला है और अमित वापिस जाएंगे डगाउट में छे रन के उपर तीस के उपर दूसरा विकेट यहाँ बे गिरा है चौथा वर चल रहा है तीस रन अब स्नेहल पटेल इस ग्राउट के मैनेजर और एक बहुत ही बढ़िया हर्फन मौला आल्राउंडर खिलाडी बीच मैदान में आब आ चुके है इस ग्राउट के उपर पहली टूनामेंट जीतने वाले येक लौते कप्तान स्नेहल पटेल नमन 11 स्याधा की और से नवसारी वलसाड लिवा पाटिकदार समाज का पहला टूनामेंट हुआ था इस ग्राउट के उपर क्या बाद है ये फॉर्म है ये इन फॉर्म प्लेयर है रडार में गेन आ गई पहली गेन के उपर पाले में डाल दी तो डिपोजिट कर दी उसे लौंग मिड़ विकेट के उपर से छे रन के लिए क्या स्टार्ट वाड़ वेटू अफ़ दा माख बहादी बढ़िया वाड़ वेटू अफ़ दा माख विध दा मैक्सिमम बाइदस्ट निहल पटेल ही ज़ा इन फॉर्म प्लेयर चतीस रन छे रन की मदद से स्वागत है यहाँ पे गेन बास का किया स्ट निहल ने थैंक्यू वेरी मच्च सॉट अफ लेंड ऐसा कह रहे है जैसा आभार आपका छोटी गेन डाली दो गेंदों के उपर लगातार दो मैक्सिमम कंजी किड़ो शिक्स निहल पटेल क्या बात है पहले हाफ ओली गेन मिड विकेट के उपर से उसके बाद चोटी गेन तो स्क्वाइर लेक के उपर से परिणाम सही परिणाम बिल्कुल वहीं चे रन 42 बाया लिस रन यहां से मोमेंटम सिफ्ट हो रहा है अब और अब पीछले मैच में भी इस निहल ने इसी तरह से मोमेंटम सिफ्ट किया था और मैन अब दा मैच भी पाया था इस बार हटके खेले है पहले मिड विकेट स्क्वेर लेक और अब लॉंग लेक फाइन लेक के बीच में से लेक साइड इनको पसंद है मैक्सीमम में डिल करना इनको पसंद है गेंद जहां भी डालोगे ना अगर रडार में आगा इस निहल पडल गे तो वो बाउंडरी ला ला जवाब बल्ले बाजी नाम है श्निहल पडल बहुत ही बड़िया पारी खेल रहा है यहाँ पे श्निहल आते ही तीन गेंदों के उपाद तीन मैक्सीमम डेविड मिलर बनते हुए यहाँ पे कर डेविड मिलर ने यह कारनामा किया था और वो कारनामा उनको फाइनल में पहुँचा के गया है तो यहाँ पे यह कारनामा किया है श्निहल पडल ने क्या बात है हमारे साथ बैठे कॉमेंटरी बॉक्स में किसन ने अभी अभी बोला कि यह भी छक्का जाएगा और चार गेंदों के उपर चार मैक्सिमम, क्या बात है, प्रेडिक्शन विल्कुल सही है किसन की क्या प्रेडिक्शन लगाई है, चौवण रन सिंधर सूपर किंग भी चाहेगी, किसन यहाँ पर बैठार है कॉमेंटरी बॉक्स में और चार ओवर के बाद चोवण रन, चार गेंदों में चार छक्के, तीनों लेक साइट के उपर, पहले हाफ ओली गेंद को मिड विकेट के उपर से जड़ा, फिर थोड़ी छोटी गेंद को स्क्वेर लेक के उपर डिपोजिट किया, उसके बाद छोटी गेंद जगा बना के fine leg के उपर deliver कर दिया और उसके बाद आखरी छोटी गेन तो उसे भी बेजी दिया square leg के उपर से क्या बात है और इनको वैसे dawn के नाम से जाने जाते हैं तो उसकी प्रकार की dawn गिरी यहाँ पर दिखाते हैं वेस्ट निहल पटेल चार गेंदे 24 run maximum continue बैक टू बैक फोर सिक्सेस अ कि अ कि अ कि अ कि यह थैंक यो वेरी माच बहुत इबढ़िया पारी यह डॉन को पकड़ना मुस्किल हो गया है अब चार गेंदे चार शक्के लगा चुके है और स्कोर चार ओर में 54 run उसी राहा पे चलने का प्रयास मेहूल ने किया लेकिन इस बार डगाउट में वापीस आ गए 54 run के उपर तीसरा विगेट गीरा है मेहूल पटेल कप्तान वापीस आएंगे डगाउट में एक बड़ा सौट खिलने का प्रयास खर्बुजे को देखके खर्बुजे ने रंग बदलना चाहा लेकिन खर्बुजा कट गया दस गेनों में 20 run की पारी खेलके मेहूल पटेल कॉटन बोल्ड हुए और अच्छी बल्ले अगेन बाजी मानना पड़ेगा भूमिन पटेल की पहले और में भी एक विकेट उन्होंने निकाला था प्रसांद को चलता किया था और अब यहां पे भी दूसरे और में भी सलामी बल्ले बाज मेहूल को भी चलता किया है और अब नए बल्ले बाज यस बीच मैदान में चोवन रन के उपर तीसरा विकेट गी रहा है सिनिजाई सुपर किंग्स का यस नए बल्ले बाज के रूप में क्या बाज है पहली गेन के उपर बड़ा सोट खेला है और कामिया भी मिली है रडार में गेन डाल दी पहली गेन पीछली वाली गेन धोड़ी अच्छी दी बैक ओफ लेंड यहां पे नया बल्ले बाज है तो चलो थोड़ा उनके पाले में डालके देखते है आगे डालते ह लेकिन गेन चली गई पीछे बाउंडरी राइन के उपर डिपोजिट कर दिया उसे छेरन के लिए वाड़ा वे टू अफ दो मार्क यस पटेल यह भी डगाउट में से सैट होके आए है चोटी गेन थी उपरी किनारा लेकिन फिल्डर महाँ पे दर्सक बनके रह गए क्या बाते बाहर बैड के स्नेहल को देख रहे थे मौका ताड रहे थे कि जब मेरा मौका हैगा तब मैं भी दिखाऊंगा कि तुम डाल डाल तो मैं पात पात दो गेंदों में बारा रण यस पटेल बैक टू बैक टू सिक्स क्या ये फिर से कहानी दोहराई जाएगी छोटा सा हितिया सभी अभी लिखा गया क्या फिसे दोहराया जाएगा बैक टू बैक टू बैक टू बैक ट्री सिक्स यहाँ पे लगाए है यस पटेल ने क्या बात है ये तो पार्टी जॉइन किया है स्निहल के साथ उन्होंने तीन गेंदों में लगातार तीन सिक्सर यस के द्वारा ये तो एक आदत सी बन गई है अब तो पहले स्निहल ने वो कारणामा किया और उसके बाद अब यस आए ये नाखो से अपने आपसे वो कहानी वो नहीं दोहरा पाए चार गेंदों में चार सिक्सर वाली उसकी वज़से नाराज है ऐसा ने के सौट नहीं गया और 73 क्या बढ़िया तीन ओर में जहां पे जो स्कोर था अब उचल के वो 73 पहुंच चुका है पाँचवा ओर मात्रह चल रहा है वैसा भी सिंधाई सूपर किंग बैटिंग बहुत ही बढ़िया इनके पास पहले भी 126 रन बनाए थे पहले क्वाटर फाइनल में बैटिंग बहुत ही बढ़िया है इनके पास हवा में ज्यादा गेन फलक में जान हलक में जीनाई नो मैंन्स लैन में गेन गिरी क्योंकि उसके लिए कैचिंग पोजीशन चाहिए वहाँ पे और अमूवन यह थोड़ी कपता नहीं गलत कहूंगा मैं थोड़ी खराब लगी क्योंकि ब जो कैचिंग पोजीशन अमूवन होता है लेकिन यहाँ पे मौका बना था और किसी ने वहाँ पे उतना प्रॉपर रिप्लाई किया नहीं रिस्पॉंड उतना दिखा नहीं तो स्नेहल पटल अभी भी नाबाद रहेंगे 25 के उपर खेल रहें पांच गेनों में और चोहत्त एक रन मिलेगा एक रन के साथ अब यह स्पटल इस ग्राउंड के उपर कुछी समय में एकडेमी भी सूरू होने वाली है तो इस ग्राउंड की सफलता की पुस्तक में एक और सुनेहरा पन्ना जोड़ा जाएगा तो लेधर बॉल इंट्रेस्टेड जो भी हो यहाँ पे ग्राउंड मेनेजर डाइरेक्टर उनका संपर कर सकते हैं लेकिन उसे बीच एक अच्छा वहाँ पे सार्प कैच लिया गया है अपने फॉलो त्रू में गेंद नीचे ट्राविल कर रही थी और थोड़ी तेज गती से भी आ रही थी लेकिन रिंगल बहुत ही बढ़िया उम्दा प्रेजंस ओफ माइंड दिखा और अमुमन आसान नहीं होता इस प्रकार के लो कैचिस लेना लेकिन उस आसान जो मुश्किल काम था उसे आसान बनाया है रिंगल ने और विकेट यहाँ पे गिरा है यस पटेल जो थोड़ा डेंजरस खतरनाक लग रहे थे उनको वापीस बेजा है और बढ़िया कोटन बोल्ड रिंगल के द्वारा चोहतर की उपर आपचतर की उपर चोथा विकेट गिरा पांच गेनों में 19 रनों की बैक टू बैक थ्री सिक्सिस वाली पारी यहाँ पे समाप्त कि राज नए बलेबास के रूप में यस का बस सामना यस का ब स्थान लेना आए है यस गए राज आए और श्नेहल अभी में मौझूद है तो यह एक अच्छी बात होगी सिन्धाई सूपर किंग के लिए क्योंकि जब तक यह रहेंगे बार के ओपर टार्गेट खड़ा वो एक बड़ा टार्गेट खड़ा हो सकता है उसकी उम्मीद टीम रख सकती है जब तक श्नेहल मौझू अच्छी गेन थी यह और रिंगल ने अच्छी वापसी करवाई है जहां पर चौथा और पांच्वावर इस प्रकार से गुजरा था ना चौथा और पूरा वो स्नेहल ओरियेंटेड रहा पांच्वावर पुरी तरीके से यस ओरियेंटेड रहा लेकिन बाद में छठ्था और अभी तक रिंगल ओरियेंटेड रहा है मतब रिंगल का दबदवा इस ओर में रहा है यह कोपी बुक स्टाइल में कवर ड्राइव खिलने का प्रयास मिस फिल्लिंग वहां पे जहां पे एक रन नहीं था वहां पे चौका मिला रन तो यहां पे वैसे भी जादा आ रहे लेकिन इस प्रकार की मिस फिल्लिंग यह थोड़ा कप्तान नाराज हो गये इनसे कि एक आसान सा वहां पे रोकना था एक रन भी निहल ने मना किया था रन लेने से लेकिन मिस फिल्ल की वज़ेस से वह सिंगल नहीं बलके चौका गया कि असी रन चटावर चल रहा है असी रन बॉर्ड के उपर लग गया है इस बार लेक्स टम के हूपर वाइड का इसार अंपार के द्वारा दुबारा डालनी पड़ेगी और यह बैक आफ लेंथ वैसे अच्छी लाइन लेंथ है क्योंकि अमूमन क्रॉस बैटेड थूड़ा सौट ज्यादा खिलने का प्रयास करती है तो बैक आफ लेंथ गेंद अच्छी मानी जाती है फुल्टोस गेंद सीधे बल्ले से खेली है फिल्डर है इस बार गलती नहीं की एक रन आसानी से मिल जाएगा एक रन के साथ 82 रन राज अब श्ट्राइक की उपर अच्छी तरीके से फिनिस करना चाहेंगे स्नेहल भी यहाँ पर क्योंकि सैटप अच्छा मिला है उनको स्टार्ट अच्छा मिला है अच्छी गेन थी यह बैक फूट पे गए सीधे बल्ले से पंच खेला है स्रे मौझूद वहाँ पर एक रन से नहीं रोक पाएंगे उनको और 83 छेवर की समापती के बाद तरासी 83 रन चार विकेट के नुक्सान पर श्नेहल खेल रहे है आठ गेंदों में 31 के उपर खिलना चाहते है जो लेधर क्रिकेट में अपना केरियर बनाना चाहते है जो क्रिकेट का रियल फॉर्मेट है ट्रेडिशनल फॉर्मेट लेधर क्रिकेट उसे अगर आप सीखना चाहते है क्रिकेट की बारी किया जानना चाहते हैं तो यहाँ पे कुछी समय में एकडेमी सुरू होगी काम उसका सुरू हो चुका है तो सब को बताने में यह खुसी हो रही है कि जैमसन क्रिकेट ग्राउंड की सफलता की उस तक में एक और पन्ना जुड़ने चा रहा है अब गेंद बाजी का भार समभा लेंगे वहतरी गेंद बाजी अच्छा सौड है हवा में है फिल्डर है और गलती कर गए छेरन देके चला गया यह सौड अच्छा था गेंद भी अच्छी थी लेकिन खराब क्या था वो फिल्डिंग फिल्डिंग का स्तर खराब था इस गेंद के उपर कैच हो सकता था लेकिन वो छे में तबदिल हो गया और राज ने भी यहाँ पर अब तो अपनी बाजुए खोली है और वो खोल नहीं होगी क्योंकि डैथ ओवर चल रहे है अब तो क्योंकि सात्वा ओवर प्रगती पर है यह फ्लिक किया है पैरों के उपर और बल्ले बास की पैरों पे गेंद बाउंडरी की सेर पे गेंद वहद ही बड़िया फ्लिक किया मात्र लो फुल्टेस गेन पैरों के ओपर डाली थी और वो कहते हैं आकास चौपड़ा के बल्ले बास की चरण में गेन तो बाउंटरी की चरण में गेन और ये चौका देखे गया 93 रन सिंद्धाई सूपर किंग को और अब राज भी यहाँ पे बाजुए खोल रहे हैं अच्छी पारी उनके द्वारा भी चाहिए क्योंकि अच्छा फिनिस करना होगा श्निहल को एक सपोर्ट चाहिए अच्छा तो वो तो दिया है यहाँ पे राजने छोटी गेंती तेज गती सी और वहाँ पे डेक हिट की थी वाइड का इसारा अच्छी गेंती लेकिन दुबार डालनी पड़ेगी यह जब भी गती प्रोडिूस करते हैं न मैंने देखा है अमोमेंट डॉट बॉल आती है इनको अच्छी चिंज ओफ पेस है इनके पास इस बार किनारा लगा है उपरी पीछे फिल्डर नीचे फिल्डर और मिस कॉम्मिनिके संदो फिल्डर के बीच में दोनों वहाँ पे आ गए थे लेकिन एक दुसरे को देखते रह गए और ड्रॉप चांस यह कैच छुटा है राज क्या दो रन वहाँ पे ले लिए उन्होंने और 96 चानवे रन फिल्लिंग में तब्दिल्या होगी बुमीन को अब थर्टिया सर्कल के इंदर खड़ा कर रहे कप्तान हेमन एक लॉंग उन है डीप मीडविकेट है डीप स्क्वेर लेग है पीछे सौट फाइन लेग सामने लॉंग ओफ है फुल्टोस गेन है और मिलेगा चक्का चहां भी आप फिल्लर खड़े कर दीजे इस प्रकार की गेन दे अगर डालोगे न तो पूरे फिल्डर बाउंडरी लाइन पे होगे न तो भी दर्सक बनके रह जाएंगे खराब गेन थी है वाके ही काफी खराब गेन थी बैट डिलिवरी गॉट दा ट्रीटमेंट विद दा मैक्सिमम पहले पैरों के उपर फुल्टोस को चौका बनाया फिर उसी दीशा के उपर फुल्टोस गेन डाली तो उसे सिक्सर में कनवर्ट किया ये ताकत रखते है राज छे गेंदों में 20 के उपर खेल रहे है छोटी गेन पठकी भी गेन भूमिन उसके नीचे और विकेड मिली है यहाँ पर जिया लेकिन जो क्याम करना था अपनी टीम के लिए वो उन्होंने कर दिया है राज ने एक अंत में एक अच्छी तावर तोर पारी इस नेहल तो खेली रहे थे लेकिन उनके साथ एक जरूरी था ऐसा एक प्लेयर आए और वो भी इस प्रकार की पारी खेले तो वो पारी यहाँ पर राज ने खेली है साथ गे ने बीस रन बनाए और अच्छी एक वेल डाइरेक्टर बाउंस के तहत स्रेई को विकेड मिला है बहुत ही बढ़िया गिन बाजी मानना पड़ेगा अच्छी वापसी बोल्ड अवैल डिरेक्टर बाउंस भाइड श्रे बैस्मेन राज वांस तो गो फर दो बिक बट तर इस अपट एज़ एज़ डिसमिसल सॉफ डिसमिसल यह फिल्डर इस बूमिन में चो एनिए जिए फिफ्टी विकेड गोस दावनिया फोसीन देशूपर खिलने के प्रय इंदी गेन में तबदिल कर दिया और अब सात ओर के बाद 102 रन पांच विकेट के नुकसान पे स्टनेहल स्ट्राइक्टियों पर होंगे आखरी ओर में अच्छी गेन थी यह वाइडिस यॉरकर लेक साइट पर ज्यादा खिलना पसंद करते हैं उसकी वजह से गेन बास की सोच अच्छी की ऑप्स्ट्रम के बाहर रखी गेन लेकिन यह जानते हैं इनके पास यह भी कला है लेकिन बहतर इन फिल्लिंग स्ट्रेई टैरफिक फिल्लिंग डैफिन अटली सेव टूर अनियर फॉर इस टीम क्योंकि तेज गदी से गेन ट्राविल कर रहे थी शनेहल के बल्ले से ताकत काफी आज प्रोडिस हो रही है और यह कला है इनके पास कूँकि लेक साइट पे खेलना पसन करते है तो आपसायट के ओपर भी आ जाते है और अपसायट की गेन को भी वो लेक साइट के बेद सकते है फुल्टो स्केन हवा में ज़्यादा चली गई है रिंगल है स्रेई है पकड़े का कौन स्रेई गलती नहीं की जियां और ये भी ज़्यादा वैसा आप्सन थे नहीं स्टेहल के पास और अच्छी पारी वो खेल रहे थे और वहतरिन पारी 33 रनों की एक सो चार पांच विगेट के नुकसान पे छे विगेट के नुकसान पे स्निहल पडेल एक उमदा एक ला जवाब 11 गेनों में 33 रनों वाली पारी खेली और टीम को एक बहतरिन पोजीशन में रखे गए है क्योंकि 100 रन के उपर का स्कोर सेमी फाइनल में ज़रूरी होता है क् क्योंकि दोनों टीमें स्ट्रॉंग कंटेंडर है तो उसकी वज़स से आपको टार्गेट तो चाहिए तो वो को वो काम तो किया है यहां पे मेहुलने नेहलने और राजने इस पर डाउन दा ग्राउंड टेज गती से गेन जा रही है दूसरे रन का प्रयास होगा मना जी न टोस गेन है हुवा के साथ खेला है और ड्रॉप चांस वहां पे यह ड्रॉप चांस तो आया लेकिन चौका भी चला गया तो वेलकम बाउंडरी इस आखरी ओवर में आई है एक सो नौ रन चौके की बंदद से स्कूर बढ़ता हुआ और अच्छी एगेन थी अच्छी गेन आखरी गेन डॉट बॉल में और रन आउट के रूप में साथवा विकेट भी बॉर के उबल लिखा जाएगा तो अब पहले पारी समाप्त हुई है एक सो नौर अन बॉर के उबल लगा दिये गए है आठ होवर समाप्त होने के बाद टॉस धीता था वैसे वांदरवेला वाइकिंग्स के कप्तान हमंत ने और पहले उन्होंने फैसला किया कि वो फिल्लिंग करेंगे आमंत रित किया सि कंप्रिहेंसिव ये इनिंग बढ़िया एक छोटी पारी लेकिन इफेक्टफुल पारी इंपेक्टफुल पारी निहल पटल के बल्ले से आई 11 गेंडे 33 रन 5 गेंडों में 19 रन 10 पटल ने बनाए राज पटल जीनोंने 7 गेंडों में 20 रन बनाए और उससे पहले कप्तान मे होर में 29 रन दिये और दो सफलता है हासिल की उसकी अलावा रिंगल पटल स्रेई भावेश पटल और दिप्तेस उन सभी को एक एक विकेट मिला तो अब आट होर की समापती के बाद 109 रन हुए है प्राप्त तो 110 रन यहां पे बनाने होंगे इस सेमी फाइनल को जीतके अग हो देखे हाल के लिए झाल को जीतके अग कर दो आजा से वह बिलोंग करते हैं विसाल पटेल उनके अलावा मिनेस बाई पटेल जो अटगाम वलसार से बिलोंग करते है तो पीच क्यूरेटर है वो ग्राउन कंसल्टन है उनकी निगराने में यह जो विकेट इतना बढ़िया खेल रहा है उनकी निगराने में एकड़ेमी अब नई सुरू हो रही है उसकी अलावा चंदू टंडेल जो वलसार से उनका भी अच्छा यूगदान इस ग्राउन को बन मिश्टर अमरत भाई जवेर भाई को बहुत ही बढ़िया उंदा कामगीरी फिर यह जो लाइटिंग यहां पर जो आज नहीं दीख रही उससे पहले जो लाइटिंग की सुवीदा वो रौनक डेकोरेटर्स के ओनर मिश्टर इस्वर भाई वेस्टनौ उसके अलावा जो और अभी कारिय करता इस ग्राउंड में मौजूद गंस्याम बाई अनिल बाई रितेज बाई भगू बाई कासम बाई सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और अगले नेक्स्ट सेसन में यह सीजन अभी यहां इस ग्राउंड पे खतम होगा 2830 को एक और टुनामेंट है अंडर 23 पाटीदार समाज का उसके बाद इस ग्राउंड का सीजन एंड होगा फिर उसके बाद नए सेसन में इससे भी बढ़िया फ्लड लाइट और इससे भी ज्यादा हाइट वाले आपको पोल नजर आएंगे मतलब रात में भी ऐसा लगेगा कि जैसे अब दिन में खेल रहे इत हाइट है वो भी बढ़ा ही जाएगी और जो लाइटिंग यहाँ पे थी उससे भी बढ़िया अब अगले सेसन में हमें वो और भी ज्यादा रॉष्णी में खिलने को मिलेगा तो अल क्रेडिट गोस तो मिस्टर रमेजबाई वसंजी पतल एन और आल इस टीम मेंबर और आ अनी लेवल छे रन वापिस बाते है इस गेम के उपर फुल्टोस गेन क्रोस बेड़ेट खिलने का प्रयास टार्गेट खड़ा हो चुका है जो चाहिए था सिंदे सुपर किंग जो रन चाहते थे वो तो बॉड़ के उपर है बस अच्छी गेन बाजी के अब उनको जरूरत है लगा त क्योंकि ये ग्राउंड आउट फिल अच्छा है विकेट भी बहुत ही बढ़िया आप पूरे दिन खेलो गेना तबी उतना बढ़िया आपको विकेट मिलेगा जैसे आप सुबह में पहला मैच खेलते हो ना आखरी मैच भी उसी प्रकार से खेलेगा ये विकेट इंसाइड आउट सॉट खिलने का प्रयास स्वीपर पॉइंट की दिसा में गेन जा रही है आउट फिल अभी अभी मैं बात कर आदा इतना तेज है तो चौका दो देखे जाएगी और असरेई बहुत ही बढ़िया पारी की यहां पे उम्मीद वापिस करेंगे कप्तान टी रॉयल चैलेंजर्स बॉस्टन और गोरगां वार्यर्स के कप्तान आएंगे टॉस के लिए आएंगे पहले यहां पे रॉयल चैलेंजर्स बॉस्टन और गोरगां वार्यर्स के कप्तान आएंगे ये छोटी पटकी वी गेन थी पीछे फिल्डर नीचे फिल्डर और विकेट का पतन पहला विकेट यहाँ पे क्या बात है क्या दिन गुजर आ इस निहल के लिए पहले ग्यारा गेनों में 33 रणों की पारी कप्तान ने मेहुल ने गेन बाजी के उपर लगाया एक वेल डाइरेक्टेड बाउंस डाला पहली गेनी के उपर सर्प्राइस कर दिया बल्लेबास को पूल सोट खिलने में मजबूर किया और ये पूल सोट हुक में तबदील हुआ और टॉपेज लेके चला गया ग्यारा के उपर पहला विकेट बावेस पडल वापिस आएंगे डगाउट में स्रेई का साथ छोड़ा है यहाँ पे बावेस ने और अब उनका साथ निबान आये हैं ब्रुगेस जो पहली मैच में सलामी बल्लेबास के तौर पे आये थे 20 रन बनाये थे 9 गेंदों में तो अब वहीं साथ यहाँ पे स्रेई के देना होगा उनको और साजेदारी एक बड़ी बनानी पड़ेगी ग्यारा के उपर पहला विकेट गीरा है ब्रुगेस पड़ेल बीच मेधान में अब उनके आने की वज़ए यह है कि अभी अभी विकेट की रहा है भावेश के रूप में श्निहल स्ट्राइक दी है अपनी टीम के लिए और जब वो स्ट्राइक पे थी ना तो पारी बहर या खेली थी तो आज इस निहल जो भी कुछ कर रहे है न वो सब कुछ सही हो रहा है इची गेन थी और कर थी कवर की दिशा में ड्राइव खेला है वेरी अरली ओफ दमाक विद दे सिंगल मुरुगेस पटेल नाव विद दे सिंगल स्कोर मोव्स ट्वैल रन स्रे अब स्ट्राइक के ओपर क्रॉस बैड एट सौट गती कम थी उसकी वज़त से बल्ले पर पूरी तरीके से गेन आई नहीं अच्छी सोच और बढ़िया गेन बाजी उंगलिया अच्छी तरीके से गुमाते है और लिफ्टाम गेन बास के पास ये काबिलियत होनी चाहिए क्योंकि एंगल तो होता ही है उनके पास और अगर उंगलिया गुमाते है तो ज्यादा फाइदे मन भी होता है हलके आतों से जेंटली पुस्क बेकवर्ड पॉइंट की दिश्वा में प्ले विद्ध सॉफ्ट हैंड ओनली फॉर द सिंगल स्कोर बढ़ता हुबा तेरा चौदा रन एक दो एक दो सिंगल से ज्यादा परेशान या दिक्कत होगी नहीं अगर सिंधाई सूपर किंग की बात की जाए तो योगी टार्गेट बढ़ा है 110 रन का सॉट अच्छा है ये सॉट बहता रहे ये सॉट कड़क है ये छेरन वाला सॉट है बहुत ही बढ़िया सॉट पैरों के अपर गेन थी और वैसे भी बल्ले बास के पैरों पे गेन जाती है न तो बाउंडरी की सरण में गेन पहुंची जाती है बहुत ही बढ़िया सॉट है ये मानना बढ़ेगा पिक अप सॉट लेंद को पिक किया लेंद को पड़ा और मैक्सिमम जड़ा फुल्टोस गेन दूसरी गेन के उपर भी देखना होगा कितने रन जाएगे वन बाउंस स्ट्रेट इंदू दफेंस पहले छक्का लॉंग लेक की दिशा में और अब चौका मिड विकेट की दिशा में तो जो वर अच्छा गुजर आ था उसे महंगा बनाया स्रेई ने दो वर के बाद 24-24 रन एक विकेट के नुक्सान पे स्रेई का टिकना काफी ज़रूरी है स्रेई का टिकना उतना ज़रूरी है जीतना कल गुजरात के लिए मिलर का टिकना ज़रूरी था क्योंकि फिनिसर का रॉल भी उनको दिखाने पड़ेगी स्रेई को कि मैं अच्छा स्टार्ट अप भी दे रहा हूं और अच्छा फिनिसर भी हूं ये मौका है उनके पास आज उनको ये मंच मिला है कि फिनिसर के रूप में भी अपने आपको प्रस्थापित करें जो राजस्थान के लिए हमोमन बटलर वो काम करते हैं सुरवाद भी तेते हैं फिनिस भी करते हैं तो वो करना होगा यहां पे स्रेई को मेहुल कप्तान गेनबाजी की जो कमान है वो अपने पास रखेंगे कंटीनियू अपनी स्पेल का दूसरा वा लेके आएंगे कावेरी एंड से पहले उस एंड से ओवर किया था जहां पे दसरन आये थे अब यहां से देखना होगा कि एंड चेंज होता है तो कुछ क्या पर कि फुल्टोस गें थी आप स्टम के बाहर लेकिन उनको एक सॉट में ऐसा लागा कि मन बना लिया था कि वो मिडविकेट लॉंग लॉंग मिडविकेट लॉंग उनके उपर से सॉट को खेलेंगे उसकी वज़से ज्यादा आप स्टम के बाहर हुई ना तो वहीं अंदाज लेकिन सॉफ्ट हैंड खेल लिया यह कई कबार प्रिमेडिट प्रिमेडिटेट सॉट खेल लेते हैं बल्ले बास यह सीधा डाउन दा ग्राउंड फिल्डर है वहाँ पे और अच्छी फिल्डिंग और अच्छी गिन बाजी का प्रदर्शन क्योंकि लो फुल्टोस ऑप्शन के बाहर एक अच्छा ऑप्शन माना जाता है लेकि वहाँ से थोड़ी ताकत प्रदान करना वो मुश्किल हो जाता है बल्ले बास के लिए इस बार कवर ड्राइब खेली है मिस फिल्डिंग और ये मिस फिल्डिंग देखे जाएगी चौका उससे पहले भी हमने इस प्रकार का एक चौका पहली पारी में भी देखा जो दुस्कनेहल को मिला था तो यहाँ बे भी कवर की दिशा में सीधा आ रही थी गेन लेकिन चौका मिला और चौके की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ अब 30 रन इस बार थोड़ा इंदजार करना पड़ा अगेन फलक में जान हलक में लेकिन वापिस जीवन दान मिल गया है जिया थोड़ी देर यहाँ पे उनको और अब जीवन दान मिला है जीयां मौका ड्रॉप चांस हुआ है तब इसका कितना फाइदा उठा सकते है मुरुगेस यह देखना होगा पहुँच भी गये थे गेन के निचे लेकिन अंत में कंट्रोल में नहीं रख पाई अपने आपको चोटी गेन खराब गेन थी और लॉंग लेक की दिसा में कोई फिल्डर है नहीं होते तो भी दर्सक बन जाते क्योंकि यह वैसे भी छेरंड वाली गेन थी उतिनी खराब गेन थी और ऐसी खराब गेन अगर अच्छे बल्ले बास को देंगे तो उसे छेरं में डिपोजिट करी देंगे और छेरं की मदद से 37-37 रन बहुत ही बढ़िया तरीके से जिम्मेवारी उठाई आई यहाँ पर एस रेइन है सब्सक्राइब लेकिन डाउन दा ग्राउंड फिल्डर मौजुद गेंद भी अच्छी दी यॉर्कर थी खोद के निकालना पड़ा 38 रन इस सिंगल की मदद से तीनवर की समापती 38 रन वांदरविला वाइकिंग्स एक विकेट के नुक्सान पे अब तीस गेनों में बहुत ता रन चाहिए 72 रन रिक्वाइर इन 30 बॉल्स पूरे टुनामेंट का आखो देका हाल अब यूचूब के उपर देख सकते है कीजिए चैनल स्माइल चैनल फॉर यू उसके ऑपरेटर बहुत ही बढ़िया ऑपरेटिंग आनन्द पटेल और कैमेरामेंट मानना पड़ेगा अच्छा कैमेरा कैप्चरिंग सभी मुमेंट बिलकुल मिडल अफ दो फ्रेम मिस्टर रोनक राठोड कैमेरामेंट के रूप में और स्कोरर के साथ जाने पहचाने हमारे स्कोरर सलमान रावत 835 में चुका उनका अनुबव हो चुका है स्कोरिंग में ऐसा ना हो के गिनेस बुक अप वर्ल्ट रेकमन नाम डज कर दे हवा में हैं फिल्डर है उसके नीचे में हुल गलती नहीं करेंगे जरूरत थी जिस विकेट की वो विकेट यहां बेर आज ने दिलाया है गैन बाजी परिवरतन किया आ बालि enc चेंज है विकेल श्रेप अज में चाहिए वार्भी का चुका गलती परे ना में अने पटेल एक सेट अप प्लैट्फरम की जरूरत थी वो स्रे पटेल ने दिलाया है अपनी टीम को अब उस सेट अप को आगे ले जाने के लिए उनके पिता स्री हेमन भाई अब बीच मेदान में पहुंचे है दो जनरेशन यहाँ पे खेल रही है नई जनरेशन डगाउट में आ में आई जो में आई को आए गकट उब हुदाना है जनरेशन भाई शो जो छोगण और बीच में आई जनरेशन सेट जो दो जाए खेलियो को में दो पेलाई खेल प्ली को आई प्लीम को आई रही है कि अगरे लिए शस्वदाट गजम यहाँ तरो में ग्वदरिए कि आप स्टम के बाहर वाइट का ही सारा कि हेवन पटेल नहीं वल्ले बास के रूप में चौथा उबर प्रगदी पर है वाइट का ही सारा दो लगातार बैक टू बैक वाइट लेकन ऑप्स्टम के दूर रखने का प्रयास है यहां पर थोड़ा आप स्टम से बाहर बले बास से दूर रखने का प्रयास और अच्छी सोच है अगर देखा जाए तो वाइट जाएगी एक आदा इंसाइड आउट सॉडिस बार कवर एक्स्ट्रा कवर की दिशा में बीच में फिल्डर और एक रन से ही मातरा संतुष ठोणना पड़गा एक रन के साथ हे मंत ने अपना खाता खोला वेरी अरली ओफ दमाग विद शिंगल और फर्स्ट दिलेवरी एंद नाव स् फोटीवन चौथा ओवर यह चल रहा है कि फोटीवन एक तालिस कि इंसाइड आउट सॉर्ड स्वीपर पॉइंट की ऊपर से वहां पे कवर के ऊपर से गेंच जा रही है और थोड़ा हवा के विपरित था उसकी वज़ा से गेंट की गति कम हो गए और इस सिंगल के मज़ा से फोटी टू फोटी त्री तायालिस र कर रही है कि इस बार यह सोड़ वहतर है स्कुर्ड राइव के अंदाज में अच्छी फिल्डिंग बहुत ही बढ़िया फिल्डिंग का प्रजासन कि और इस सिंगल की मदद से चोवाल इस निश्चित तोर से चौका रुका वहां पर क्योंकि बढ़िया फिल्डिंग का प्रजासन तेज गति से गेंट ट्राविल कर रही थी इस बार क्रोस बैट है स्नेहल मौजूद और से फिल्डर है वो स्नेहल पीछले क्वार्टर फाइनल में भी तीन कैचिस ले चुके थे और यहां पर इनकी बातसाहत चलती है इस ग्राउंड के उपर यह जो एरिया खास करके लॉंग ओन का मिड विकेट का इनको पसंद है यहां पर जादा खड़े रहते हैं वो क्योंकि सेफ फिल्डर है तो हैमन पटल को वापिस जाना पड़ेगा डगाउट में स्कोरर को भी ना जादा परेशान किये 44 इसके ओपर तीसरा विकेट गीरा चार ओवर की समाप्ति के बाद दिप्तेस पड़ेल नहीं बलेबास के रूप में तो चार ओवर हो चुके हैं यहां पर 44 रन तीन विकेट के नुक्सान पर तो पहला हाफ यहां पर समाप्त हुआ है दूसरी पारी का और पहले हाफ में देखा जाए दर थोड़ा इक्वली रहा है लेकिन स्रीनदई का हाथ थोड़ा उपर है अभी ड्राइविंग सीट के ओपर वो बैठ है 24 गेंदों में 66 रन चाहिए 24 गेंदों में 66 रनों की जरूरत है करीबन 16 से भी ज्यादा का ओसत यहां पर प्रती ओवर चाहिए अगर इस मैच को जीतना है तो यहां से कौन सा बल्ले बाज किस प्रकार की पारी खेलता है तो वो काफी कुछ निर्बर करेगा इस मैच के रिजल्ट को तब 16 से भी ज़्यादा का ओसत यहां पर चाहिए अगर इस 66 रन को बनाना है तो तो सौड अच्छा है पहली गेंद के उपर क्रोस बैटेड एक हाथ से लेने का प्रयास लेकिन बहुत ही बढ़िया उंदा फिल्लिंग का प्रताशन ला जवा फिल्लिंग निस्चीत तोर से छक्का रोका है यूँकि गेंद तेस गती से ट्राविल कर रही थी और वहां से एक डाइविंग एफर्ट लगाया इस अ जम टू परफेक्शन इस टाइम टू परफेक्शन और डेफिनेटली से फोर रन फॉर इस टीम 46-46 रन अच्छी गेंद थी वो इंसाइड एज लगा वहां पर दो पैरों के बीच में से गेंद सौट फाइनले की दिसा में चली गई मयंग पटेल पहली गेंद के उपर एक बड़ा सौट खेला था मयंग के अच्छी तोर से वो चक्का जा चकता था लेकिन अच्छी फिल्डिंग के प्रदसन फिर उसके बाद अच्छी वापसी क्लेंबोर्ड यूमिस आई हिट सौफल करके खिलने का प्रयास लेकिन बल्ले बाज गेंद बाज ने अपनी लाइन नहीं बदली बल्ले बाज अपनी लाइन और लेंद बदलने गए थोड़ा बैक फूट पर चले गए ऑपसाइट के उपर जाके खिलने का प्रयास किया लेकिन गेंद बाज ने विक्टो के उपर अपना बरोसा जथा ना वो लाइन के उपर वो बरकारा रखा और अंत में विक्टो को डिस्क्लोज कर दिया 47 47 के उपर चौथा विकेट गिरा वांदर वेला वाइकिंग्स नाउ वांदर वेला इन ट्रबल कि यहां से जितनी डॉट बॉल ले आएगी जितना विकेट आएगा तो 47 इसके उपर चौथा विकेट की रहा है पांचवा और प्रकती पर है पांचवा और चल रहा है 47 चार विकेट के नुकसान पे तो यहां से अब थोड़ी यहां से अब थोड़ी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है वांदर वेला वाइकिंग्स को क्योंकि अब 21 गेंदों में 63 रन चाहिए सौड अच्छा है बेटर है बुमिन क्या बात है पहली गेंद के उपर छे रन के साथ अपना खादा खोला बुमिन ओफ दमाग विद दा मैक्सिमम ओबर स्क्वेर लेग एरिया रडार में उनके ये गें थी पाले में उनके गें थी दो बाउंटरी के हवाले में चली गई ऐसा लगा इस सौट के उपर जैसे डगाउट में से सैट होके आए है बुमिन और किसे बल्ले बास को एक लाजवा पारी खेलनी पड़ेगी अंतक रहना पड़ेगा जहां-जहां मौके मिले वहां बड़े सौट खेलने पड़ेगे सिंगोल को डबल में कनवर्ट करके और जो अच्छी गेंद है उसके उपर भी आपको प्रहार करने पड़ेगे कैल्कुलेटिव रिक्स तो लेना पड़ेगा यूँगि छे विक्ट अभी भी हाथ में है मिल्डल ओडर के बल्ले बास को यहां पर कमाल दिखाना पड़ेगा क्रॉस बैटेट सौट हवा में चली गई है है फिल्डर मौजूद गल्ती नहीं करेंगे पहली गेन के उपर एक छोटा सा ट्रेलर दीका लेकिन पिच्चर सुपर हिट नहीं हुई 53 तैप पन के उपर पांचवा विकेट गीरा बुमिन वापिस आएंगे और वांदरवेला वाइकिंग्स की मुसीबते लगातार बढ़ती हुई एक छक्का लगाया थोड़ी उम्मीदे जगाई लेकिन उसके बाद वो उम्मीदों का जो दिया था वो जल्दी बुझ गया 53 तैप पन के उपर पांचवा विकेट गीरा आधी टीम अब डगाउट में जा चुकी है मिलन नए बल्लेवास के रूप में अब स्थान लेने के लिए जाएंगे बुमीन का मिलन तीगरा चार दसमलाव पांच उवर 53 तैप पन रन पांच विकेट वान्दरविला वाइकिंग्स 57 अभी भी चाहिए यहां से जीतने के लिए और गेंदे बची है 19 जी नोबल का इसारा वेस्ट हाइट के उपर और अगली गेंद होगी वो बाजो खुलने वाली फ्री हीट होगी तो बल्ले बास को पहले ही गेंद के उपर हाथ खुलने का मौका मिला है मिलन को छोटी पटकी वी गेंद अपर कट वहाँ पे बैकवर्ड पॉइंट में फिल्डर मौजू देख हाथ से और अच्छा कैच लेकिन फ्री हिट माफ कीजेगा क्योंकि कही कबार हो जाता है ऐसा एक्साइटमेंट में कही कबार हो जाता है 55 पच्पंद रन 5 विगेट के नुक्सान पे 5 और की समापती के बाद आफ्टर कम्प्लिटिंग 5 और 55 लॉस अफ़ 5 विगेट तब यहाँ से अठारा गेंदो का खेल बचा है और पच्पंद रन चाहिए जीतने के लिए तो अठारा के करीब का औसत यहाँ पे चाहिए प्रति और बनाने होगे अठारा या उससे भी ज्यादा रन तबी आप मंजिल तक पहुँच सकते है और दूसरा जो सेमी फाइनल होगा रॉयल चैलेंजर्स बॉस्टन और गोर्गाम वारियर्स के बीच में जहाँ पे रॉयल चैलेंजर्स बॉस्टन जिरो ने टॉस जीता है और पहले फिल्लिंग का फैसला किया है इसने हल पटेल अपने स्पेल का दूसरा वल लेके जैंसन एंड से पहला और अच्छा रहा था तेरा रंदे के एक विकेट निकाला था उन्होंने जबार हवा में है फिल्लर है नीचे पीछे फिल्लर और विकेट और अच्छा कैच वहाँ पे लिया गया थोड़ी ज्यादा हवा में चली गई थी राज वहाँ पे मौजूद थे कोई गलती नहीं कि उन्होंने हाफ फॉली वैसा तो गें थी लेकिन अगेंस दो वींड हवा के विपरित खिलने के प्रयास में थोड़ा ज्यादा हूचे चली गई और गें जब भी स्निहल के हाथ में आती है न तो विकेट चटका के जाती है और जब वो बल्ले बाजी के उपर आती है तो गेंदे पसंद करती है बाउंडरी लाइन के बाहर जाना तो दीन है आज नहल का मानना पड़ेगा दो विकेट उससे पहले 33 रोनों की पारी मैन अब दम मैच के वापिस हगदार बन गए है रिंगल अब कप्तान मैदान के उपर फोल्टोस गेन उपरी किनारा और आसोब डिस्मिसल आसान सा मोका पहली कहनी के उपर रिंगल स्कोरर को भी ना जादा परेशान किये आज के दिन के दूसरे गोल्डन डग वापिस आएंगे डगाउट में पचपन के उपर सांतवा विकेट और यहां से अब जीत दीरे दीरे अपनी जो है ना वो मजबूत करते हुए अपना जीत का जो दावा उन्हें ने रखा था वो दावा जो रखा था उसे यकीनन में उसे हकीकत में तब्दिल कर रहा है श्निहल पटेल और अब हैट्रिक के उपर हैट्रिक का मौका यहां पर अब आज यहीं बज़ गया है श्निहल के लिए अच्छे कैच भी लिए है अच्छी पारी भी खेली अच्छी फिल्लिंग भी की है और हैट्रिक चांस रिवास एट्रिक को चौके में तब दिल किया है जी नहीं जी नहीं रुख गयी है वहाँ पे गेन ऐसा लगा कि साइध निकल जये लेकिन जी नहीं अच्छी वहाँ पे गेन बाजे रिवास एट्रिक किया और एक रन के साथ दुरू जीनों अपना खाता खोला और स्कोर 56 रन बढ़ता हुआ लेकिन मानना पड़ेगा बहुत ही बढ़िया गेन बाजी अच्छा ओल राउंडर पर्फोर्मंस नहल के द्वारा सेमी फाइनल के हीरो बन गए वाइड इसी और कर खोद के निकालने का प्रयास मात्रम मिट्टी उड़ी है वहाँ पर कनेक्शन तो हुआ ही नहीं है और लिफ्टाम और्थोडोक्स लिफ्टाम फास्ट गेन बाज हवा का रूख ही यहाँ पर उनको मदद भी कर रहा है लहरा थी है गेन हवा में इस बार कवर ड्राइव काफी तेजगती से हाड लेंद थी है लेकिन उसको बहतरीन तरीके से ताकत के साथ खेला और फिप्टी सेवन चेवर के बाद सत्ता बन रन वांदरवेला वाइकिंग साथ विकेट बारा गेंदों में फिप्टी थी तैप पन रन चाहिए 26 दसम्लब 50 की उतसत से यहां पर रन बनाने होगे प्रती ओवर तो ये इस ओऔर में कितने रन आएंगे वो तैप करेंगे कि आखरी ओऔर में कितने रन जाएगे जेत युट का मार्जिन कितना सेट होगा कितने रन के मार्जिन से फाइनल में टीम पहुँचेगी यह सब तै करेगा 12 गेंदे और 53 रन जीतने के लिए चाहिए राज गेंद बाजी के उपर अब फुल्टोस गेन है लोव फुल्टोस आप साइट की दिसा में एक्स्ट्रा कवर में डीप में फिल्डर मोजू दे अमिद दूसरे रन की चेस्टा है मना किया और रन आउट विकेट ऐसा लगा जैसे सेक्रिवाइस कर दिया अपना चाहते दो वापीस आ सकते थे लेकिन आधी पीट टे कर चुके थे और अमरुगेस जानते हैं कि जो उम्मीदे थी जीत की वो सारी यहाँ पे खारी जो हो चुकी है जो आसाइब बंधी थी जो अपेकसाइब बनी थी और जो उम्मीदों का मेहल है वो यहाँ पे दरासाइब हुआ है और अठा वन रन आठ विकेट के नुक्सान पे मनवत पतेल नौन स्ट्राइक एंड के उपर अच्छी गेन बाजी ओवरल अच्छा क्रिकेट यहाँ पे वांदरवेला वाइकिंग्स के द्वारा बहुत ही बड़ी आ प्रदसन मानना पड़ेगा जब पहले टॉस वैसे तो जीता था अगर देखा जाए तो वांदरवेला वाइकिंग्स नहीं टॉस दीता था और थोड़ा फैसला गलत जरूर लगा मुझे क्योंकि पहले जब पहला मैच अगर आप देखोगे सिनिदाई सूपर किंग्स बाड़ के ओपर काफी सारे यह रन रख देते है जब पहली बैटिंग आती है तो टार्गेट बड़ा खड़ा करने की समता रहती है इनके पास तो सायद वो ध्यान जहन में नहीं रही और फिल्लिंग का फैसला किया थोड़ा गलत जरूर लगा और सिनिदाई को बैटिंग के लिए आमंत्रीत कर दिया एक सो नौ रन एक सो नौ रन बाड़ के उपर झाला साथ के उपर नौमा विकेट यहां पे गी रहा है कॉर्ट बिहाइंड और अगला दूसरा जो सेमी फैनल होगा रोयल चलेंजर बैंगलोर रोयल चलेंजर बॉस्टन रसी भी जिया रसी भी ज्यादा यादा रही है रोयल बैंगलोर ज्यादा यादा रहा है क्योंकि साम को एलिमेनेटर है उनका उसके लिए और रोयल चलेंजर बॉस्टन टॉस्ट जित के फिल्डिंग का फैसला किया है तो उनके कप्तान से हम गुजारिस करेंगे कि आप फिल्डिंग के लिए तयार रहेंगे क्योंकि जल से जल आपको ये मुकाबला सुरू करना पड़ेगा इस बार क्रॉस बैड़ेट सामने के दिसा में रन मातर एक ही प्राप्त होगा तो बात कर रहे थे हम वानरवेला वाइकिंग्स एक उम्दा प्रदर्शन ला जवाब क्रिकेट का प्रदर्शन उनके द्वारा और ओवर की समाप्ती और सामने के दिसा में अच्छे फिल्डर है वो लेकिन रन का एक ही मौका परियाप्त और एक ही रन लेना चाहेंगे अब तो बाकी रही है क्योंकि 6 गेंदो में 47 रन चाहिए 47 रन रिक्वाइर्मेंट इन 6 बॉल 63 63 64 64 65 66 67 65 लेक्स्टरम के बाहर वाइड और इस बाहर इंसाइड एज अंदरुनी किनारा लगा था 65 पैसर ट्रन नौविकेट के नुक्सान पे आखरी ओवर चल रहा है और मानना पड़ेगा सिन्दै सुपर किंग बहुदी बड़िया उम्दा क्रिकेट का प्रदसन कदमों का इस्तमाल इसी बीच और फिल्डर सामने और धरासाई हुई है टीम अल आउट यहाँ पे टीम हुई है वांदर वेला वाइकिंग्स की 65 के पर हो वेरी वेल डन सिन्दै सुपर किंग तो जीता वांदर वेला ने फिल्डिंग का किया फैसला अमंत्रित किया सिन्दै को और यह अमंत्रन उन्हों ने स्विकार किया 110 रनों का तौफा दिया टारगेट डिया 110 रनों का और जब 110 रन का पीछा करने है उत्रे उसको डिफेंड करने है के लिए उत्री सिन्दै सुपर किंग की टीम तो बहतरीन तरीके से उसको डिफेंड किया और 65-65 रनों पे रोका और मानना पड़ेगा 44 रनों से इस मैच को जीता और अगेन मैन अब दे मैच वन और अनली दे लोकल मैन, मैनजर अब दिस ग्राउंड नेहल पटेल क्या बात है, एक बार फिर से लगातार बैक टू बैक मैन अब दिस बार इस टुनामेंड में और पहले उन्होंने 11 गेनों में 33 रनों की पारी खेली और 109 के उपर टीम को पहुँचा दिया फिर उसके बाद जब गेनबाजी की बारी आई, तो वहाँ पे भी उन्होंने 2 वर में 15 रन देके 3 विकेट निकाले और अच्छा साथ नी बाया राज ने 2 वर में 12 रन देके 3 विकेट, मयंक, लेफटाम, गेनबास, 1 ओवर 11 रन, 2 विकेट उनको मिले और अमित अंत में जो गेनबाजी करने आई, आठवे ओर में उनको भी एक विकेट मिला तो अब इस प्रकार से जिसका इंतजार था हमको वो फाइनलिस्ट पहला हमको मिल चुका है सिन्धाई सुपर किंग्स, स्ट्रेट इन्डू दो फाइनल सीधा फाइनल में पहुँच गई है, यहाँ पे सेमी फाइनल में वांदरविला वाइकिंग्स को हरा के अब उनके साथ फाइनल में कौन खेलेगा, उसके लिए हमें दूसरे फाइनल का इंतजार करना पड़ेगा RCB, Royal Challengers Boston के कप्तान जल से जल फिल्डिंग सजा दे और सामने गोरेगाम Warriors के दो सलामी बल्ले बास पहुँच जाए जल से जल बैटिंग के उपर कि आःे जल फिल्डिंग नविते रह इंटार करना जा हमें के वाइनल में पुँच झाल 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 गोरकाम वारियर्स के लिए जीनोंने जो पिछला क्वाटर फाइनल हुआ था वहाँ पे बढ़िया प्रदर्शन किया था और एक बहुत बड़ा टार्गेट रख दिया था वहाँ पे उन्होंने 142 का तो अब यहाँ पे जो जरूरत थी पहले विकेट चाहिए था वो वोो जोब कार बार ट्थेल्स के उरूरत था विकेट। झाल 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 पर पहला उनका क्वाटर फाइनल अच्छा रहा था दो विकेट निकाले थे उनको मिले थे यहाँ पे भी अब कप्तान राज ने वहीं जिम्मेवारी दी है उनको जाल झाल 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 वो quarter final था यह semi final उसका दबाव अलग होता है लेकिन यह semi final हो रहा quarter final यह तो अपना खेल खेलेंगे और drop chance यह drop chance यह जीवंदान मिला है यह मेहगा पड़ सकता है क्यूंकि यह catch कप्तान का था यह catch प्रजई का था पुनीत वहाँ पे मौजुद थे और निस्चित तौर से हितेस्ट ने कप्तान के बरो से सहीं साबित किया था कि आपने मुझे गेनबाजी का भार सौपा है तो मैं विकेट आपको निकालूगा लेकिन फिल्लिंग में सपोर्ट नहीं मिला कि रिवर्स अटेम किया है ही हवा में हैं बैक वड पॉइंट में विकेट का पतन यहां पर जानते यह खुसी बया करती है यह celebration बया करता है कि यह विकेट कौन सा था यह विकेट किसका था क्यूकि यह भावेस स्वामी का विकेट था तो भावेस ने यहाँ पे भावेस का कैच लिया है रिवर्सिप एक गलत सॉट सीलेक्षन वहाँ पे लगा अगर सही लग जाता तो ठीक है लेकिन जहाँ पे स्टेज के ऊपर मैच चल रहा है पहला विकेट जल्दी गिर चुका है आपके पास scoreboard के उपर run है नहीं तो जल्दी ही इस प्रकार का short खेलना no doubt यह उनका trademark short है signature short है लेकिन कई कबार क्या होता है कि एक situation एक momentum अगर आपके पास नहीं होना तो इस प्रकार का short खेलना यह अपने आप में question बन जाता है कि क्या गलती कर गए यहाँ पर स्वामी और वह गलती का खामियाजा कैसे टीम भुखतेगी यह थुड़ा आने वाला वक्त बताएगा क्योंकि अभी तो दिक्कत में है टीम बार की उपर खाता मातर एक ही रंद से खुला है लेकिन विकेट का कॉलम जो है वह बर चुका है दो इस बार अपर काट स्वीपर पॉइंट में फिल्डर एक रंड के साथ खाता खोलेंगे बल्ले बाज अपना पूरी जिम्मेवारी अब होगी प्रज़ाई के उपर वहीं पारी वापिस दोहरा नहीं पड़ेगी क्वाटर फाइनल वाला जो नौक थाना वो दिखाना पड़ेगा यहाँ पर रंड चाहिए सामने गुरगाओं के पास अच्छी बैटिंग है इस बार लो फुल्टोस गेन स्क्वेर लेक की दिशा में डीप में फिल्डर मौजूद है और एक रंड के साथ स्कूर बढ़ता हुआ तीन रंड इस ओवर की यह आखरी गिन पावर प्ली के आखरी गिन और ओन साइट की दिशा में पढ़ने के बाद थोड़ा बाहर की और निकली थी धीमिकती से चक्मा दिया था अमपायर का इसारा ओवर की समाप्ती दोवर की समाप्ती के बाद तीन रं दो विकेट के नुक्सान पे आज के पूरे टुनामेंट का सबसे कम स्कूर पावर प्ले का अगर देखा जाए तो तो अच्छी गिनबाजी मानना पड़ेगा जो आरसीबी ने फैसला लिया आरसीबी ने जो फैसला लिया वो के फिल्लिंग करेंगे टॉस जितके तो वो सही फैसला साबित हुआ है उनके लिए पावर प्ले की जो लड़ाई थी वो उन्होंने जीती है छोटी छोटी जो लड़ाई होती है वो जीती नहीं पड़ती है जो पहले पावर प्ले की लड़ाई होती है उसके बाद मीडल ओवर में जो फ्रेम होता वह वहां पर आप कैसा सेट अप करते है फिर उसके बाद ड प्रजाई जो आपको स्क्रीन के उपर नजर आ रहे उनके उपर अच्छी गेंद वहां पे अपील की गई है वहां पे LBW की लेकिन नकारा है उसे जी वहां पे अपील की थी लेकिन आपस्टम के बाहर सफल कर गए थे उसकी वज़ा से विक्टो को मिस्कर रही थी इस बार क्रोस बैर इनका ट्रेडमार्क सोट है यह लेकिन यहां पे तो रनेक ही मिलेगा क्योंकि आज दिन बहुत ही बढ़िया गुज़र आया RCB के गेंद वाजो का और खास करके सेमी फाइनल में सहीं समय के उपर सहीं मौके के उपर सहीं प्लैट्फरम के उपर गेंद बा यह सोट अच्छा है कनेक्शन इस बार हुआ है लेकिन फिल्डर को दूर निकाला है और जिवंदान ड्रॉप चांस मौके मिल रहे हैं फिल्लिंग में थोड़ी परेशा नहीं हो रही है RCB को यह तो अच्छी बात है कि बार के उपर रन नहीं है अन्या था अगर यह ड्रॉ की वह दिक्कत करेंगी लेकिन अच्छी पोजीशन में कमांडिंग पोजीशन में अब तक गेन के नीचे आ गए थे पूरी तरीके से लेकिन अंत में थोड़ा लेजी एलिगंट सा उनका एटिटीड लगा उसकी वज़े से वह थोड़ा कैच छुटा सायद वो ऐसे उनको लग गया था कि कैच आहीं जाएगा फुल्टोस गेन दी ये खड़ाब गेन ये थोड़ा प्रेसर रिलिस करेगा ये बढ़िया सोड़ी ये खड़ाब गेन डाल दी और बल्ले बास के चरण में गेन तो बाउंटरी की सरण में गेन और बहतरीन तरीके से स्क्वेर लेक के फिल्डर को वहां से उसके उपर से चेरन में इसे तब्दिल कर दिया और पारी का पहला चक का पहला मैक्सिमम आता हुआ कप्तान प्रजाई के बल्ले से ग्यारा रन इस चेरन की मदद से स्कुर बढ़ता हुआ फिर से प्रयास वही था लेकिन ये जो गेन थी ना वो बैक उप लेंदी सफल करके खिलने का प्रयास जरूर हुआ है लेकिन रन मात रेखी प्राप्त होगा बारा रन इस सिंगल की मदद से अच्छा वर वैसे तो ये पुनीत का ये गुजर आया एक छक्का बले आया वो खराब गेन थी एक ड्रॉप चांस भी आया था ये छोटी पटकी वीगेन बैक फूट पे जाके वेट ट्रांसफर करके मिड विकेट के फिल्लर को क्लियर किया है और छक्के में उसे तब दिल किया है छे रन के साथ ओवर की हुई समापती और अठारा रन तीन ओवर की समापती के बाद ओवर ये अच्छा गुजरा है देखा जाए गिन बाजी बल्ले बाजी के लियास से तो गोरगाम वारियर्स के लिए इस ओवर में थोड़ी राहत की सास आई है जो स्कोर आ नहीं थे रन संक्या जादा बढ़ नहीं रही थी वो जो प्रेसर था ना वो प्रेसर थोड़ा रिलीज हुआ है इस ओवर में अब कप्तान के सामने खुद कप्तान राज उसके सामने प्रजाई फूल्टोस गेन और प्रजाई ने कहां कि पहले ओर में आपका राज था लेकिन यहाँ पर मेरा दब-दबा रहेगा क्योंकि फुल्टोस गेन खराब गेन को स्क्वेर लेक की दिशा में छेरन में तब्दिल कर दिया और 24 रन मोमेंटम यहां से सिफ्ट हो रहा है और टारगेट चाहिए रन तो बनाने होंगे और इस बार थोड़ी यह उपर गेन थी लेकिन इस बार क्या उतनी जगा थी नहीं रूम था नहीं उतना खेलने के लिए सौटाम जैप खेलना जरूर चाहते थे फाइनलेक की दिशा में लेकिन गेन में थोड़ी गती थी वहाँ पे हाड लेंद डाली थी यह गेन अच्छी गेन यह सिदे बल्ले से खेलना पड़ा सौफ्ट हैंड एक रन मिलेगा वहाँ पे अच्छी गेन वाके यॉरकर डाली थी प्रज़ई को 25 रन 25 इस सिंगल की मदद से स्कुर बढ़ता हुआ चौथा वर प्रगती पर हैं दूसरा सेमी फाइनल यह चल रहा है मैं सब पाटिदार प्रीमियल लिख का आठ टीमों ने इस प्रत्योगीता में हिस्सा लिया था एक टीम फाइनल में पहुँच चुकी है सिनिदाई सुपर किंग्स बहाद ही बढ़िया वाइड इस यॉरकर ट्स टॉफ पेस्चन आस्किंग बाइदर राज अचन नाट प्रॉपर रिस्पॉंड बाइदर बैस्मेन क्या बात है क्या बात है बहुत ही बढ़िया यॉरकर सीधी ब्लॉक में बल्ला तो नीचे आया लेकिन उससे पहले गेंदर जल्दी से आ गई रोकना पड़ा और वैसे भी क्रिकेट में सबसे बढ़िया गेंदर बानी जाती है यह जब से 1877 से क्रिकेट की सुरवात हुई है न वहीं से इस गेंदर का जवाब अभी भी किसी भी बल्ले बास के पा टॉस बैड़र एक्रोस दा लाइन खिलने का प्रयास लेकिन बल्ला कहीं और चला गेंदर कहीं और जा रहे थी लुकिंग लंडन टॉकिंग टोकियो जैसी पोजीशन थी और 26 रन दो विकेट के नुक्सान पे चार ओवर की समापती दूसरे सेमी फाइनल का पहला हाफ यहा विकेट भी मिले है तो सही टपे के उपर अच्छे मेरिट के उपर गेंदर बाजी हुई है बांध के रखा है सांत रखा है अभी भी वारियर्स को झाल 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 इस बार अपर कट खेला है बैकवर्ड पॉइंट और गली के बीच में से गेंट अपपा पड़ने के बाद सीधी सीमा रिखे के बाहर निकल गई है वेलकम बाउंडरी इस ओवर में आई है यह और थर्टीवा निकत तीस रन नील के बल्ले से सही समय के उपर यह चौका निकला है और जिम्मेवारी होगी यहाँ पर प्रज़ई के उपर पूरी कप्तान को यहाँ पर लीड करना है टीम को अंतक डटे रहना है और एक अच्छा डिफेंडिंग सम्मान जनक तार्गेट रखना है क्रोस बैट एट बेहतर सौट है फिल्डर है मौजूद लेकिन अच्छी फिल्लिंग और अच्छा पीकप और थ्रो स्ट्रॉंग वहाँ पे सोल्डर अच्छा थ्रो वहाँ पे दिया और इसे एक रन के साथ 32 32 रन प्रयास फिर से वहीं प्रजाई वाला किया निल ने लेकिन नाकामियाबी क्योंकि इस बार थोड़ी गती कम थी बैक ओफ लेंड गेन जरूर थी लेकिन उसके लिए क्या है ना वो रडार में नहीं थी सरीर के काफी करीब से गुजरी थी आर्क में बिल्कुल नहीं गेन आई ये कदमों का इस्तमाल किया सिधी विक्टो के उपर यू मिस आई हिट आप कदमों का इस्तमाल करेंगे तो हम यॉरकर बना लेंगे और सिधी विक्टो को यहाँ पर डिस्ट्लॉज कर दिया और परेशान यहाँ ज्यादा बढ़ती हुई अब गौरगाम वारियर्स की 32 के उपर तीसरा विक्ट की रहा है गौरगाम वारियर्स का और अच्छी गेन बाजी मानना पड़ेगा हितेस जो फॉर्म उन्होंने पहली मैच में नजर दिखाया था वहीं फॉर्म यहाँ पर उन्होंने कंटीन्यू किया है अपना फॉर्म जारी रखा है और दूसरे ओर में एटक के उपर आये गेन बाजी के उपर आये और विकेड निकाला तो देख सकते हैं आब राउंड विकेड राइट हैं बैस्मेन के लिए और सिधी विक्टो के उपर वैसे हाफल ही गेन थी अगर जगपे से खेलते दो लेकिन कट्नम का इस्तमाल करने के प्रयास में उसे यौरकर बना ली 32 के उपर तीसरा विकेड दीप नई बल्ले बास के रूप में अब बीच मेंदान में सॉफ्ट हैंड यहाँ पे जेंटली पुस्ट कवर की दिशा में एक रन के लिए और खाता खोला यहाँ पे एक रन के साथ दीप ने अपना और स्कोर बढ़ता हुआ 33 रन तीन विकेड के नुक्सान पे नैलसन स्कोर अन स्कोर कार 33 फो 3 और और की भी समाप्ती पांच और की समाप्ती के बाद 33 रन गोरगाम वारियर्स तीन विकेड के नुक्सान पे सफल ओवर और सफल स्पेल यहाँ पर एक हत्म किया हितेस्ट ने अपना अच्छी गेन बाजी यहारकर गेन थी क्रॉस बैटेड अक्रस दे लाइन खेले थी लेकिन फिर भी डाउन दे ग्राउंड सौट एक रन मिल जाएगा 34-34 रन प्रजाई अब स्ट्राइक के उपर सौट यह बहतर है स्टैंड अन डिलिवर किया है लेकिन फिल्डर है और यहाँ पे बड़ा विकेट बड़ी मचली को जाल में फासा है देव जो पहला मैच भी उनका बढ़िया रहा था गेन बाजी में प्रदसन अच्छा रहा था तीन विकेट निकाले थे तो वहीं यहाँ पे फॉर्म यहाँ पे जारी रखा हवा में जादा उठ गई और थोड़ा लॉक पोजीशन में आ गई यहाँ पे हमने देखा था कि जगब एसे खड़े-खड़े खिलना चाते थे स्टेंड डिलिवर करना चाते थे लेकिन जो गेन की जो लैंथ थी न वह करीब थी काफी सरीर के तो वहाँ से खोद के निकालना पड़ा और लॉकिंग पोजीशन में थोड़ा नजर आए एक्स्टेंशन थोड़ा कम लगा बल्ले का और हवा में ज़ादा चली गई makes no any mistake add to the deep long of area and fourth wicket goes down here and the big wicket of प्रजई कप्तान को चलता कर दिया है बड़ी मचली को जाल में फास्ट लिया यहाँ पे देव ने जह बल्ड़ी में देवोð खूड़ा और आए झाल झाल चालीश रन चार विकेट के नुक्सान पे और मिराज बहुत ही बढ़िया अपना खाता खोला चेरन की मदद से और वाट आवे टो आफ दा माक बाइदा मैक्सिमम पच्छी गेन अच्छी वापसी बढ़िया वापसी यहाँ पे की है सीधी यॉरकर जड़ में डाली पैरो को वहाँ पे पकड़ा था गेन बल्ले बास के और 41-41 रन स्कुर बढ़ता हुआ इस बार चक्मा दिया चेंज ओफ पेस गती में परिवर्तन और जब भी आप उंगले गुमाएंगे ना और अगर आप हाड लेन डालेंगे इस विकेट के उपर था आपको उच्छाल मिलेगा काफी स्पोर्टिंग है विकेट है बहुत ही बढ़िया यह विकेट है पीच कुरेटर ने बहुत ही बढ़िया काम किया है यहाँ पर इस बार उंगलिया गुमाई लेकिन लेकिस्ट्रम के बाहर थोड़ा वाइड हो गई और इस बार भी यह लेंद वैसे अच्छी थी लेकिन थोड़ी लाइन वहाँ पर गलत थोड़ा सा बच गई यहाँ से मेरे ख्याल को लगा कि काफी स्टम से करीब से निकल गई और 42 बायालिस रन 4 विकेट के नुक्षान पे 6 और की समप्ती के बाद 7 रन की उसत से रन यहाँ पर बंद रहे तो अब आखरी जो दोर बच्चे है डेथ और यहाँ पे बच्चे है जो डेथ और यहाँ पे बच्चे है तो वहाँ पे अब थोड़ी पीटा ही करनी पड़ेगी रन बटोर ने पड़ेंगे चेवर के बाद 42-42 रन 4 विगेट के नुकसान पे तो बहुत ही बड़िया अब तक तो दबदबा रहा है देखा जाए तो RCB का और आज सभी की वैसे भी नजरे RCB के उपर होगी वो साम को टाटा एपील की बात कर रहा हूँ कप्तान बदला है RCB का तो देखना होगा नतीजा बदलता है या नहीं सौड़ अच्छा है हीतेस है मौजूद और विकेट का पतन दीप यहां से वापिस जाएंगे एक हाफ वाली गें थी वैसा दो देखा जाए हाफ वाली गें थी और मिडल अब दा बैट कनेक्शन हुआ भी था लेकिन एलेवेशन मिला नहीं मात्र उंचा ही मिली लंबाय हासिल हुई नहीं और हितेस आज कुछ भी काम वो गलत नहीं कर सकते क्योंकि गेंडबाजी में भी बहुत ही बढ़िया प्रदशन तो कॉन्फिरेंस उनका उंचा है आत्मविश्वास उनका ज्यादा है तो अब पांचवा विकेट 43 तयाल इस इस बार ये भी अच्छी गेंड थी वाइडे सा यॉरकर सागर जय माफ की जेका नहीं बल्ले बास के रूप में मिराज स्ट्राइक कियों पर अब बहतर सौट है ये स्टैंड एंड डिलिवर हितेस उसके पीछे नीचे फिल्डर और विकेट का पतन मिराज को वापिस डगाउट की राह पकड़नी पड़ेगी क्योंकि इस ओर में दूसरी मरतबा ऐसा हुआ है जब बल्ले बास ने इसे दिशा में बड़ा सौट केलने का प्रयास किया क्योंकि ये हवा के विपरित सौट केल रहे है ये जो यहाँ पे हवा का रुख चल रहा है न वो कावेरी एंड की और से विरुत दिशा में जैमसन एंड की और जा रहा है तो वहाँ से अगर आप इस प्रकार के सौट खेलेंगे न तो हवो में ज़्यादा चली जाएगी एलिवेशन मिलेगा नहीं और उसके लिए फिल्डर वहाँ पे तैनाथ किया गए है लॉंग ओफ भी है लॉंग ओन भी है और गलती कोई नहीं की फिल्डर ने वहाँ पे चम्वाल इसके ओपर गीरा है छठा विकेट दिवियस नहीं बल्लेबास के रूप में अब कैच आप देख सकते हैं अंतकम नी नजरे बनाई रखी और अमोवान आसान नहीं होता इस प्रकार का कैच लेना लेकिन वो जो मुश्किल काम था उसे आसान बनाया वहाँ पे खड़े फिल्डर ने मानव मौजूद थे अच्छी फिल्लिंग अच्छा कैच लिया मानव ने चवबाल इसके उपद छठा विकेट दिक्कत में है यहाँ पे गोरगाम वरियस की टीम क्रोस बैटर दिवियस के बल्ले से काव कॉर्नर की दिशा में मिलेगा यह चे रन फ्लैट सिक्सर और अमुमन वैसे भी देखा जाए ना तो डैथ होर में काव कॉर्नर की दिशा में काफी रन जाते है ओवर की समाप्ती 50 रन बहुड के उपद 7 ओवर की समाप्ती के बाद गोरगाम वरियस 50 रन 6 विकेट के नुक्सान पे यह जो एरिया था नहीं यह सोड जो गया ना वो डैथ होर में अमूमन वहां से रन जादा जाते है और अगर आप देखोगे ना अंतराश्टी लेवल जो एरिया ना यहां पर फिल्डर हो गे डेध होर में क्यूकि यह जो एरिया है काव कॉर्णर मतलब 400 विकेट कoreOOOOO मतलबूट चांच ओप विकेट कॉर्नर यहाँ से विकेट के चांन्स बनते है 50 50 रन 7 ओर के बाद 6 विकेट के नुक्सान पर गोर गाउं वारियर्यस देव अब अगेन बाजी का बार संबालेंगे पहला और अच्छा रहा था उनका ये इस बार लो फुल्टोस गेन का लाई हो के साहरे स्क्वेर लेक की दीशा में फिल्डर डीप में हो जो जब तक फिल्ड करेंगे एक रन आसानी के एस साथ प्राप्त करेंगे दीवियस जो छे रन के साथ जीनों ने अपना खाता खोला था पहली गेन के उपर अब वो स्ट्राइक के उपर है और आखरी पांच गेनों में ज्यादा से ज्यादा दीवियस खेले वो ही हक में होगा टीम के कलवाला से वैसे तो गरलू क्रिकेट खिलते हैं इस बार क्रोस बैट एड़ एक्रोस दे लाइन थोला लैक अफ बाउंस था इस गेन में उसकी वज़़ा से कनेक्शन उतना हुआ नहीं बहतर जो चाहते थे और स्कोर फिप्टी टू बाववन रन अखरी ओवर है पहली पारी का दूसरा सेमी फाइनल ये चल रहा है अच्छी गेन बाजी बहत ही बढ़िया बैक अफ लेंथ और अवे फ्रम दाबैस्में वांस तो ट्राइफ पर दाबिग बाट अनुए नेक्शन बिकूस अच्ट्रा बाउंस वर्कियर if you can hitting on to the deck you can definitely got some extra bounce this time again but connection is enough connection is better going for the big big and maximum बहादी बिडिया सही समय के उपर ये छक्का लगा है सही समय के उपर से जई के बल्ले से ये सौट लगा है middle of the bet connection हुआ और ताकत इतनी बरपूर थी सौट के उपर आप देख सकते आक्शन रिपले में कि गुडलेंद के उपर ये भी टपा पड़ा था लेकिन जहां से इनके बल्ले का extension आता है न वो केरेबियन वाला रोमान पौवेल वाला ये ताकत था इस सौट के पीछे क्या बढ़िया सौट आज के दिन का सबसे ये लंबा ये बड़ा चक्का होगा और अठा वजन रन इस छे रन की मदद से तो एक defending target यहां पर चाहिए उसकी और आगे बढ़ रहे और अब सिंगल की मदद से दिवेस स्ट्राइक क्यों पर आएंगे स्कोर बढ़ता हुआ 59-69 रन इस बार कवर ड्राइव फुल्टोस गेन को ओप साइट की दिशा में कवर में फिल्डर डीप में मौजुद दूसरे की चेस्टा है दूसरे की मांग है मिस फिल की वज़े से पूरा हो जाएगा और अब 61 61 एकसाट रन ओवर की समाप्ती तो ये था दूसरा सेमी फाइनल रॉयल चैलेंजर्स बॉस्टोन हो वन दर टॉस डिसाइड़ तो फिल्डिंग फर्स्ट धियार पूटिंग गोरगाम वार्यर्स तू बैट फर्स्ट और पहले बैटिंग का नीमंत्रन स्विकार किया 61 पॉर्कियों पर लगाए आट होर समाप्त होते होते हुए छे विकेट वहाँ पे गवाए उन्होंने अच्छी गेन बाजी अगा देखा जाए तो आरसी विके द्वारा पहले ही ओवर से थुड़ा दबदबा रहा क्योंकि पहले ही ओवर में विकेट निकाला था खुद कप्तान राज ने उसके बाद विक्टो का सिलसिला लगातार अंत्राल पे जारी रहा और अंत्मे 8 ओर के बाद 61 रन प्राप्त हुए है और स्कोर काड़ अगर देखा जाए तो 22 रन की पारी कप्तान प्रजाई ने खेली उसके अलावा कोई भी बल्ले बाज ऐसा नजर नहीं आया जो डबल फिगर में भी पहुँच पाए और विकेट कॉलम देखे जाए तो हीतेस पटेल दो वर्द असरन दो विकेट पुनित दो झाल बल्ले ओंपर पारी कोच पारी कर दो विकेट झाल है असरन दो विकेट प्राइखे जाए जो विकेटित दो वार कि उने, जाए, आए, पर छिकेट पर भी बल्ले पारी कनातेट कि उन्न दोकर जाए. झाल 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 जुमें से गेन को निकाला और लिफ्टाम और्थोड़क्स स्पिनर इंट्रोडूस इन दो फर्स्ट ओवर फर दिफेंडिंग 62 रन फ्रम गोर्गाम वारियर्स सस्वाड सब बेटर्स कनेक्शन एन इवन बेटर क्या बाद है छे रन के साथ पारी का आगाज हुआ है और छे रन के साथ खाता खोला बले बस पुनितने मानव माप कीजेगा मानव ओफ दमाग मानव ओफ दमाग विद द मैक्सिमम ओवर स्क्वेर ले गेरिया बहुत ही बढ़िया क्या सही अंदाज आ है और एक सबसे एक्सपिरेंस गेन बास को पिक किया है फुल्टोस गेन दिये कलाईयों के सहारे मोडा है एक रन के साथ यह सही सोच क्योंकि एक बड़ा सौल आल्रेडी आ चुका है जो रन प्रती ओवर चाहिए वो मिल चुके है तो उसके बाद एक रन लेके सिंगल लेना और स्ट्राइक रोटेट करना एक अच्छे प्लेयर की निशानी है पुनीत अब स्ट्राइक के उपर हलके हाथों से जेंटली पुस गली के पोजीशन में जब तक फिल्ड करेंगे सब ब्रिलियंट पीस अफ रनिंग बीट्विन दो विकेट खिलते ही दोड पड़े थे आँखों ही आँखों में इसारा हुआ और एक रन चुरा लिया स्कोर बढ़ता हुआ नौ रन ये दूसरा समी फाइनल चल रहा है मैस अब प्रिमियल लिग मैस अब पार्टीदार प्रिमियल लिग इस बार स्ट्रेट बैट्रेट सीधा सौट को रोकना पड़ा अपना वैसे अक्रोस द लाइन अप खिलना चाते थे ओन साइट की दिशा में लेकिन गेंद अब एक साओ से थोड़ी अलग आ गई अच्छी गेंद थी ये बीट किया दा बल्ले बास को बीट किया वैल चैलेंजर्स बॉस्टन आरसीबी 62 यहां पर टार्गेट लेके उतरी है आरसीबी की टीम टॉस जीता था फिल्लिंग का एकदम सही फैसला नजर आया व्योंकि उस फैसले के उपर उन्होंने काम भी किया है उस प्रकार से उन्होंने गेंद बाजी की है और बड़िया गेंद बाजी के चलते गोरगाम वारियर्स को उन्होंने रोका 61 के उपर यहां से अब गेंद बाजों की जो भुमी का है वो थोड़ी जिम्मेवारी और बढ़ जाएगी फुल्टोस गेंद उपरी किनारा लगा है फिल्डर है नीचे फिल्डर पीछे फिल्डर पहले विकेट का पता नौर मीराज पहले मैच में भी उन्होंने विकेट निकाले थे तीन तो यहां पे भी वो एक सफल गेंद बास के रूप में आये है प्रजाई ने जिम्मेवारी दी उनको के आप कावेरियंट से दूसरे वर डालिए क्योंकि विकेट चाहिए मुझे और उस कप्तान के बरोसे पर सही उत्रे है पुनीत को वापिस जाना पड़ेगा डगाउट में दो रन बना के मात्र वापिस जाएंगे और नौरन के उपर पहला विकेट यहां पे गीरा है रॉयल चैलेंजर्स बॉस्टन का हाओ अधुस्मीट फिल्दर थे मौजूद वहां पे देखिये अच्छा कही चुन के द्वारा कुरुणाल नई बल्ले बास के रूप में बीच मैदान में तो लगातार अंतरल पर यहाँ पर विकेट चाहिए और सबसे बढ़िया के पावर प्ले यह सही घटना चाहिए गोरगाम वारियर्स के लिए सामने RCB वो भी प्रयतना करी कि उसे पावर प्ले को अच्छा बना नहीं क्या यह थोड़ा एक्रोस दा लाइन खेले थे और परदिये के बाद थोड़ा काटा बदला था लिक कटर यह गें थी और अगर इस प्रकर की गें डालता है तो उसमें कला है एक हुनर है यह इन स्वि परगें थी और उपरी किनारा और कैच वहाँ पे बहुत ही बढ़िया कैच सुन्य के स्कोर पे वापिस कुनल स्कोरर को भीना ज्यादा परेशान किये और फिल्डर को वहाँ पे डिस्टप किया क्यूंकि कैच लेना वहाँ पे उनको बिल्कुल जरूरी था और दुरू यहाँ पे आप टार्गेट को ध्यान में रखके कुछ भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कम से कम टार्गेट भी हमने डिफेंड करते हुए देखा है याद है मुझे 2003 का एक उस्टेलिया न्यूजिलन का मुकाबला वर्ल्ड कप का वो मैच था 120 के उपर उस्टेलिया को अल आउट किया था उसके सामने उस्टेलिया ने न्यूजिलन को 120 के अंदर समेटा था 500 का मैच था तो यह होता है यह तो बड़े लेवल की बात है ऐसा टैनिस क्रिकेट में भी कई बार हमने देखा है इसी ग्राउंड के उपर 24 गयनों में 15 रन चाहिए थे RCB के सामने वो जई पाटी दन ने मैच जीता था वो तीन रनों से 24 गयनों में 15 चाहिए थे तो भी तो यह स्पॉटिंग विकेट है यहाँ पे आप अच्छी गंडिबाजी करेंगे ना और यह देखिया अक्रमक सोच है यह रिकी पॉंटिंग ऐसा करते थे हमेशा मैंने इसले दो जा तीन वाली बात की कि वहाँ पे कप्तान रिकी पॉंटिंग थे ना यह बात इनने सुनी है अच्छी गेंडी किनारा लगा है विकेट कीपर स्लीब के बीच में से गेंड को निकाला टेस्ट मेंच वाला माहुल खड़ा हो गया यह तो क्या बात है बढ़िया गेंड बाजी ला जवाब अपना काम मिराज ने बखुबी तरीके से किया था लेकिन वहाँ पे स्लीब जो था ना वो बीच में थोड़ा गैप था पहले यह स्लीब जो खड़ा था वो बिल्कुल दूसरे स्लीब के रूप में मौजुद था और बीच में से निकल गई गेंड को सामने कैचिंग पोजीशन भी खड़ा था उसी लिहास से किये गेंड भी डाली थी चौका अनफर्चुनेटली वहाँ पे मिल गया अच्छी गेंड बाजी लेकिन राज कप्तान का उनका खाता खुला है इस चौके की मदद से अब स्लीप में परिवर्तन हुआ है उसी दीशा में ये भी गेंड थी मानना पड़ेगा मेरिट के उपर गेंड कर रहे है जहां कप्तान चाहते है उसी प्रकार से गेंड बाजी कर रहे है और ये सोच मुझे अच्छी लगी आकरमक फिल्लिंग दूसरे स्लीप के रूप में एक स्लीप मौझूद है सामने एक कैचिंग पोजीशन बिलकुल सिली मिड़ोफ के रूप में इस बार सही बिगेंड बल्ले पे नहीं आई है ये दबाव बनाएगी ये मैच में मज़ा आएगा ये आसानी से टार्गेट इतना खतम होगा नहीं ये अच्छी गिनबाजी कर रहे है तेरा रन दो विकेट के नुक्सन पे दो वर के बाद दो वर के समापती हो चुकी है तेरा रन है बौड के उपर और बहुत ही बढ़िया यहाँ पे स्टुड़नमेंट का लाइव टेलिकास्ट स्माइल चैनल फॉर यू और हमारे साथ हमारे क्रीखिरोस के स्कोरर एक उम्दा व्यक्ती एक अच्छे स्कोरर 835 मैचो का अनुबव सलमान रावद मानिक पर से बिलंग करते है है और इस मैच में अम्पाइर के रूप में अम्पाइर मेराल पटेल कल कि सामने एक सॉफ्ट हैंड स्क्वेड वहाँ पे कवर्ड ड्राइब मीड़ोफ की दीशा में जब तक फिल करेंगे एक रन वहाँ पे आसानी से मिला चौदा रनी सिंगल की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ अच्छी गेंबाज ही कर रहा है अगर दिखा जाए तो गोरगां के गोरगाओं के गेंबाज इस बार कट करने का प्रयास लेकिन उच्छाल मिला वहाँ पे इस वैसे बीस एंड से थोड़ा मदद जरूर मिलेगी गेंबाजों को 14 रन है बाड के उपर अच्छी गेंब हटके थोड़ा रूम बनाए अपने आपके लिए फॉलो किया था दीवियस ने इस बार राज को अच्छी सोच अच्छी गेंबाजी और अब 15 रन इस सिंगल की मदद से अब स्कुर बढ़ता हुआ तीसरा ओवर ये प्रगती पर है 17 रन रिक्वाइर इन 33 बॉल्स फुल्टोस गें खराब गें फिल्डर फिर भी मौझूद ये जब आपका दीन सही होता है ना गेन बासका अगर दीन होना तो फुल्टोस के ओपर वे विकेट आजाती है यह क्रिकेट यह क्रिकेट का मज़ा यह मैं सब पार्टीदार प्री दिफेंड नहीं कर सकते है आपको विकेट लेने है सही अंत्राल के उपर आपको विकेट निकालने है डॉट बॉल में ज़्यादा से ज़्यादा कणवर्ट करना है वहीं काम अब तक क्या है गेन बासोने और वापिस चलता गया मानो पटेल को कोई गलती नहीं कि रवी लेकिन वहाँ पे सीधा फिल्डर को दून निकाला रवी पटेल को अच्छे हाइट के उपर भी थी लेकिन थोड़ा फ्लैट ज़्यादा खेल गए और वो उचा और लंबाई मिली नहीं लो कैच वहाँ पे अच्छा लिया गए रवी पटेल के द्वारा पंद्रा रण तीन विकेट के नुक्सन पर स्टैंड एंड डिलिवर किया है फिल्डर है मौजूद ड्राप चांस यह मौका जी नहीं जी नहीं वहाँ पे पकड़ा गया है अससाइड यहां मुझे लगा लेकिन माफ कीजीगा विकेट यहाँ पे गिरा है चौथा विकेट यहाँ पे गिरता हुआ बैक टू बैक विकेट यह भी हाफ फॉली के थी अगर आप एक्सन रिपिले में देखोंगे तो वहाँ पे आपको पता चलेगा देव पटेल गोल्डन डग के रूप में वापिस डगाउट में जाएंगे स्कोरर को भीना परेशान किये और चौथा विकेट आरसी भी ना विन ट्रबल मुसीबत में यहाँ पे बॉस्टन की टीम यह देख सकते हैं आप स्क्रीन के उपर के हाफ फॉली गेन थी अगर यह भी देखी जाए तो सीधे बल्ले से खिलने का प्रेस बैट थोड़ा हेट्रिक का मौका बन गया यहाँ पे दीवियस के लिए चौथा विकेट 15 के उपर मुसीबत में अब रोयल चैलेंजर्स बॉस्टन की टीम हितेस नई बल्ले बास के रूप में अब वंजना से घरिली कुर्केट वैसे तो खेलते हैं कि इस बार स्वीप सॉट आधा स्वीप थोड़ा अक्वार पोजीशन में खेले एक रण के साथ अपना हाँ खाता खोला ही तेस ने स्कोर बढ़ता हुआ 16 रंज 3 ओवर की समापती के बाद 16 रंज 4 विकेट के नुकसान पे 46 46 रंज चाहिए अभी भी जीतने के लिए अगले निर्दारित 5 ओवर में यह दूसरा सेमी फाइनल यहाँ पे चल रहा है मैसब पाटीदार प्रीमेल लिग 2022 दूसरा सेमी फाइनल जो गोरगाम वारियस और RCB के बीच में जो हमारे साथ देरी से जुड़े हैं उनको बता दे कि RCB ने टॉस जीत के फिल्डिंग का फैसला किया था गोरगाम वारियस ने पहले बैटिंग करके 61 रन बौर के उपर लगा दिये 62 62 रन का टार्गेट यहाँ पे मिला है उसे डिफेंड करने के लिए उतरी है गोरगाम वारियस की टीम उसके सामने मौझूदा परिस्थिती थोड़ी खराब है RCB की 16 रन चार विक्टे गिर्चिक्यू है तीन ओर के बाद तो अभी भी यहाँ से 30 गिंदों का खेल बचा है और 46 रन 46 रन चाहिए जीतने के लिए और खुब सुरत ये जैमसन क्रिकेट ग्राउंड हरंगाम रानकुआ रोड और पूरा स्रेई इस ग्राउंड को बनाने में जाता है मिस्टर रमिस बाई वसंद जी पतेल प्रमुक है वलसार नौसारी जिल्ला लेवा पाटी दर समाज के चैर्मेन और प्रमुक मिस्टर रम अच्छी गेंदी वाइट की अपेक्सा कर रहे थे लेकिन अच्छी अंपाइरिंग वहाँ पे मीरल के द्वारा प्रजाई खुद कप्तान है गेंबास के रूप में है यह वहाँ में ज़्यादा चली गए दीव्यस उसके नीचे और वहाँ पे ड्रॉप चांस ड्रॉप चांस वहाँ पे जीवन दान मिला पहुँच भी गए थे गेंद के नीचे लेकिन अंत में यह ड्रॉप चांस में गीना जाएगा ये मौका बन सकता था ये दबाव जो है न वो थोड़ा और बढ़ाया जा सकता था अगर इस कैच को कम्प्लिट किया जाता तो आप देख सकते हैं नीचे आभी गए थे लेकिन अंत में वो रिवर्स कॉप में लेने के प्रयास में वो हाथ दो इकठे नहीं कर पाए समय के उपर सॉफ्ट हैंड वहाँ पे सॉट खेला है रक्सात्म ग्रूप से कवर की दिशा में एक रन मिलेगा और अठारा रन दीरे दीरे स्कोर बढ़ता हुआ अठारा रन चौथा ओवर्स चल रहा है ये बहुत ही बढ़िया गुज़र रहा है ये मैच सेमी फाइनल मुकाबला अच्छी तरीके से यहाँ पे सभी का मनोरंजन होता हुआ हलके हाथों से इस बार पॉइंट की दिशा में एक दो एक दो रन से यहाँ पे स्कोर काड को लगातार चलाना पड़ेगा स्ट्राइक रोटेट लगातार आपको करना पड़ेगा क्योंकि पहला हाफ अभी तक तो पूरी तरीके से गोरगाम वारियर्स के पक्स में रहा है क्योंकि गेन बाजी आला दर्जे की अववल नंबर की गेन बाजी हुई है कि यह लेक साइट के ओपर थोड़ा मौका जरूर था रन बना सकते थे किनारा लगता दो बहतर पनिणाम हो सकता था लेकिन दुबारा डालनी पड़ेगी वाइड है वाइड की मदद से 20 रन एक दो एक दो रन के लिए यहां पर तरसा यहां बल्ले बाजो को गेन बाजोने उतने अच्छे ही गेन बाजी हुई है मेरिट के उपर और विक्टे निकाली है ना वो एक ज़्यादा दबाव पैदा किया है इस बार हटके रूम बना के खिलने का प्रयास मेकिंग फोरूम हिमसेल आउटसाइड यॉप्स्टम जेंटली पूस्ट विद सॉफ्ट है तो दे बैकवर्ट पॉइंट फॉर ओनली फॉर्ट सिंगल नाव इद सिंगल 21 21 21 21 चल रहा है दूसरा सेमी फाइनल है दूसरी पार इस बार पैरों के उपर फ्लिक किया है फिल्लर है मौजूद वहां पे रवी और अच्छी रनिंग बीट्वीन दा विकेट दो रन वहां पे बावेस पडेल अच्छा कलेक्शन लेकिन उससे भी बढ़िया उम्दा रनिंग बीट्वीन दा विकेट दो इस रन के साथ ओवर की हुई समापती चार ओवर की समापती के बाद 23 तेईस रन चार विकेट के नुक्सान पे आरसी भी और अब 39 49 रन चाहिए 24 गेंदों में 39 रन रिक्वाइर इन 24 बॉल 10 रन नियरली एवरेजर नियरली बाई 10 रन पर ओवर 10 रन के करीब यहां से रन बनाने होगे हर ओवर में क्योंकि 24 गेंदे बची है 49 रन चाहिए यह 24 गेंदे तै करेगी के सिंड़ई सूपर किंग के सामने कौन खेलेगा फाइनल में बावेस स्वामी गेंद बाजी का बाहर संबालेंगे कप्ता ने जिम्मेवारी दी है एक अपने सबसे एक्सपिरियंस और हुनर बंद गेंद बाज को कि जो चार पहले चार ओवर खत्म हो चुकी है पहला हाफ समाप थुआ है तो दूसरे हाफ में जो कहानी बुननी है जो कहानी बनानी है उसकी सुरवात आप कीजिए फुल्टोस गेंद थी और फिल्डर है डीप में लॉंग उन के उपर एक रन और 24 सिंगल की मदद से इस बार किनारा लगा है लेकिन पीछे कोई जो एक सौट थर्डमें जो करीब होना चाहिए वो था नहीं इस सौट थर्डमें थोड़ा काफी वाइड खड़ा है और पीछे भी काफी खड़ा है तो गेंद अगर कैरी नहीं कर सकती मेरे ख्याल से अगर कड़ भी लगा तो क्रोस बैटरी एकरोस दा लाइन फिल्डर है मौजूद बाउंटरी लाइन के उपर अच्छी फिल्डिंग उम्दा फिल्डिंग का प्रदसन यह जान जोकर है फिल्डर क्योंकि जानते है कि महत्वक क्या ही इस मुकावले का जो पहली चार ओर में वो जो जाल बुना है न उसको जारी रखा है यहाँ पर भी इस बार कनेक्शन मिला है इस बार पूरा सौट खेला है और यह मैक्सिमम आएगा जो दबाउं कम करेगा आर्जीबी के लिए सहीं समय के उपर सहीं सौट जड़ा है और सहीं बले बास ने यहाँ पर जिम्मेवारी ली है क्योंकि खुद कप्तान है वो 31 रन 31 कप्तान को यहाँ पर लीड करना पड़ेगा और हलके आतों से बैकवार पॉइंट की दिशा में एक रन आसानी से बटो रहे गए यह साजेदारी अच्छी हो रही है और यह साजेदारी चाहिए रसे भी को योकि टॉप ओडर पूरी तरीके से द्वस् के बाद मिडल ओडर में एक साजेदारी चाहिए रस बैटर यह फुल्टोस गेंथी वैसे फिल्डर है मौजूट डीप में यह अच्छा सपोर्ट हो रहा है हितेस के द्वारा जानते हैं कि राज वो सक्सम हैं बड़े सोट खेल सकते तो ज्यादा से ज्यादा उनको स्ट्र 29 रन चाहिए 29 रन 18 गेंदों में 29 रन रिकुवाइर 18 बाल्स एक नाजुग मौके के ओपर यह मैच खड़ा है दूसरा सेमी फाइनल है अगर सेमी फाइनल इस प्रकार का नहीं होता है न तो मज़ा भी नहीं आता क्यूंकि दोनों स्ट्रॉंग केंटेंडर टीमें है अगर क स्कोर के ओपर आपको रोका है तो उसका मतलब है कि दोनों स्ट्रॉंग कंटेंडर टीमें है वो भी यह टार्गेट डिफेंड करने का हुनर रखती है 34 34 रन पहली गेन के ओपर सिंगल आया बड़ा सोट केलने का प्रयास कटर गेन थी ये बीच बीच में ये गेन डालते मैंने देखा पिछले और में भी यहां से वो कट करवाते थे गेन को और पढ़ने के बाद इनकी गेन बाहर थोड़ा निकलती है ये मीराज की एक खास्य इस बार आपसाइट की जिसा में मीराज बने महमद सीराज क्या बात है 34 के ओपर पांचवा विकेट गीरा और यहां पे गोरगाउं वारियस मीराज क्या बात है बिल्कुल जो पिछली गेन महमद सीराज वाले अंदाज में डाली थी लेक कटर थी दूसरी गेन वहीं वाइ एकवर्ड पॉइंट की दिसा में फिल्लर को दूड निकाला बड़ी मसली मतलब कप्तान को फासा है कप्तान डगाउट की राह पे चला है 34 के ओपर पांचवा विकेट और अब यहां से परेशानिया बढ़ सकती है आर सीबी की यह देख सकते आप बिलकुल आप्सम के बाह और यह जो गेंड डाली थी यह देख सकते आप स्क्रीन के ओपर एक्शन रिपले में और अब उनका पिछला पाउं देखिए वो कहीं और था एक्रोस दा लाइन वो पाउं था आगे वाला पैर जो फ्रंट फूट था ना वो भी कवर की दीशा में था तो सौट आप कैसे बैकवर पॉइंट पे खिल सकते हैं ये गलती की उसकी वज़ा से वहां पे एक आसान सा सौफ्ट डिस्मिसल देखने को मिला अच्छी गेन क्या बात है बहुत ही बढ़िया एक सहीं मौके के उपर सहीं टॉपपे के उपर सहीं वक्त के उपर गेन बाजी की है बिलकुल ला जवाब कदमों का इस्तमाल इस बार करना पड़ा है क्योंकि गेन बाजी हुतिनी अच्छी हो रही है तो कुछ ना कुछ तो यहां पर अलग करना पड़ेगा बल्ले बास को एक रन के साथ 35-35 रन मात्र दो रन अब तक इस ओर में आये है तेरा गेंदे 27 रन चाहिए और 27 चाहिए थे तो अब वो चाहिए 21-21 रन क्योंकि सही समय के उपर यह मैक्सिमम आया है हितेश के बल्ले से लो फुल्टोस गेन आकरी गेन के उपर गलती कर दी खराब गेन डाल दी और जब भी बल्ले बास के पैर में गेन आती है तो पाउंटरी के सेर पे निकल जाती है गेन छे रन की मदद से स्कोर बढ़ता हुआ 41-41 रन और अब चाहिए 21-21 रन और हितेश पटेल सही समय के उपर ये सोट लगाया है उन्होंने पैरों के उपर गेन और अमुमान आसान गेन होती है किसी भी वल्ले बास के लिए और इस स्टेज के उपर आप ये गेन नहीं कर सकते लेकिन अब पस्ताने से क्या पाहिदा होगा जब चीडिया चुक गई खेत अब 12 गेंदों में 21 रन चाहिए पकड थोड़ी सी यहाँ पर जो बनी थी गोरगाउं की वो थोड़ी सी कम हुई है इस छेरन की मदद से यह अजीब हो तरीके से मैच चल रहा है किसी पहले हाफ में देखा जाए तो गोरगाउं के पक्स में चल रहा था उसके बाद राज उसका विकेट गीरा फिर से उनके पक्स में आया अब यह छेरन आ गए तो थोड़ा मोमेंटम सिफ्ट हुआ है तो यह क्रिकेट का मज़ा यह मैसर पाटिदार प्रीमियर लिग का मज़ा देवियस पटेल गिन बाजी के उपर कदमों का इस्तमाल करके हवा में खेला है कवर के उपर से और मैक्सिमम यहाँ पर क्या बात है क्या बढ़िया बल्ले बाजी भावेस बहुत ही बढ़िया बल्ले बाजी थोड़ी पटकी हुई छोटी गेन थी पिछली गेन के उपर आकरी गेन के उपर भी छक्का है यहाँ पर भी शुरुवा छे रन के साथ मतलब दो केंदों में बार प्रेसर रिलीज हुआ है और इस बार कवर की दिसा में लॉफ्टेट ड्राइव फिल्डर मौझूद एक बाउंस जब तक फिल्ड करेंगे चौका वहां पे निकली जाएगा क्योंकि फिल्डर को वहां पे बीट किया है और दो गेंदे 10 रन 11 रन चाहिए मात्रव जीतने के ल और सामने हीतिस इस बार छोटी पटकिवी गेंथी बैक ओफ लेंद पूल सोट खेला है अब तो एक दो एक दो रन से मेरे ख्याल से टार्गेट की और पहुंच सकते है योगि रनर बॉल सिच्वेशन के उपर मैच को लाके खड़ा कर दिया है जहां पे 13 गेंदों में 27 रन चाहिए थे तो अब वो 9 गेंदों में 10 की ओपर पोजीशन आके खड़ी हो गई है इस बार थोड़ा उच्छाल था एक रन मिला है गली की पोजीशन में एक रन के साथ अब 53 नौ रन चाहिए अब जीतने के लिए 8 गेंदे बचिये रनर बल सिच्वेशन ऐसा लगा नहीं था कि साइद इस प्रकार की पोजीशन आ सकती है लेकिन यह मोमेंटम यह जो है ना यह गेम चेंजिंग ओवर बन गया है बड़ा सोट खेलने का प्रहासा अपने फॉलो थुरू में मिस्फिल की एक रन बटो रेंगे डाउन दा ग्राउंड सामने दूसरे की चेस्टा मना किया जानते अच्छी पोजीशन पे आ गए है तो रन आउट के रूप में विकेट खोना नहीं चाहेंगे ना अपनी और चौवन रन आठ रन अभी पे आके साथ गेंदे बचिये उल्टी गिंदी सुरू हो गई है चौवन रन पांच विकेट आठ रन चाहिए अभी भी सेमी फाइनल यह है जो भी टीम जीतेगे फाइनल का टिकेट मिलेगा और सुपर किंग के सामने खेलेंगी यह साथ गेंदे अब तैय करेगी के उनके सामने कौन खेलेगा गोरगां वारियर्स या फिर आरसीबी अब तक तो अभी तक जो मौझूदा सिच्वेशन आरसीबी का पलड़ा थोड़ा भारी लग रहा है थोड़ी दिक्कत में है दिवियेस क्रेंप है ऐसा लग रहा है उनके पैरों में तो किसी एक गेंद बास को अब वो गेंद डालनी पड़ेगी इस ओवर को खत्म करने पड़ेगा करना पड़ेगा कप्तान किसे देते है क्योंकि यह इंपोर्टन गेंद है यह जोगे आठ रन की जरूरत है साथ गेंदे बची है तो एक गेंद जो बची है चोट के तहत वहां पर दिवियेस गेंद नहीं डाल सकते क्योंकि थोड़ा हेंश्ट्रिंग में खीचाव लग रहा है उनको नायू थोड़े कीचे यह ऐसा लग रहा है चोटिल है कि दुरू एक गेंद वो डालेंगे अच्छी गेंद डाले जीए अच्छी तरीके से खत्म किया तो अब आठन चाहिए आकरी छे गेंदों में क्या मुकावलाई हो रहा है क्या मैच चल रहा है समरी अब तक आप देखोगे न छे गेंदे बचिये फिर भी हमारे सामने कौन फाइनल खेलेंगा वो ते नहीं हुआ है तो यह क्रिकेट का मज़ा जब तक आखरी गेंद डाली नहीं जाती आप कुछ भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते तो अब छे गेंदे बचिये वो छे गेंदे डालने की जिम्मेवारी किसके हाथ में होगी वो एक इंट्रेस्टिंग बात होगी आखरी छे गेंदे बचिये कुनाल और हितेस की जोड़ी बीच मैदान में मौझूद क्या वहाँ से वैसे अगर एक आरसीबी की जो रैप्यूटेशन है क्या वो रैप्यूटेशन से उपर आज यहाँ पे आरसीबी काम कर सकती है वो देखना होगा फाइनल में पहुँच पाए गिया नहीं ये प्रज़ई कप्तान डिसाइड करेंगे पहली गेन कदमों का इस्तमाल नो मैंस लन में गेनगिरी एक रन के साथ संतुष्ट होना पड़ेगा सेट बैट्समें हितेश पडेल 12 गेनों में 15 लेकिन एक इंपोर्टन नौक अपनी टीम के लिए खिला है हितेश ने एहमियत इसकी बहुत ज्यादा होगी इस पारी की और उसके सामने भाविस साथ गेनदे 14 रन और अब साथ रन चाहिए यह अच्छी गेन थी यॉरकर गेन थी बहुत ही बढ़िया गेन बाजी मानना पड़ेगा प्रज़ई खुद कप्तान ने जिम्मेवारी उठाई है आपके उपर वो जानते हैं कि आखरी यह पूरे मैच में जो भी घटा है लेकिन यह 5 मिनिट का यह ओवर सबसे इंपोर्टन है ये पांच मिनिट आप किस प्रकार का क्रिकेट खिलेंगे, किस प्रकार की गेन बाजी आप करेंगे, वो मैंच का मतलब टूर्णामेंट का परिणाम भी वो तैह हो सकता है, चार गेंदे आप बची है, छे रन चाहिए, कद्वों का इस्तमार, यू मिस, आई हिट, क्या बात है, सही समय के उपर, सही मौके के उपर, और चार गेंदों में जहाँ छे जरूरत थी, अब तीन गेंदों में, छे रन चाहिए, दबाव यहाँ से थोड़ा बड़ा है अब, आर सीबी के उपर, मैंने बोला था, यह मैच कहां, कब पलटेगा, कुछ पता नहीं चल दे, आखरी तीन गेंदे बची है, लेकिन फिर भी, परीनाव हमारे सामने नहीं है, क्योंकि किस मौके के उपर, कहां पर मैच पलट जाता है, जैसे इस ग्राउंड के उपर हवा का र चाहिए, कप्तान ने जिम्मेवारी ली, कि मैं गेन बाजी करूंगा, और यह जो आठ रहने वो में डिफेंड करके दिखाऊंगा, और वो वैसे भी कहते हैं, आप कितने, आपका नाम कितना बड़ा है, आपका नाम कितना छोटा है, यह महत्वन ही रखता, आपकी कहानी कितनी है, आपकी कहानी कैसी है, तो वो कहानी कैसी लिखी जाएगी प्रजाई के द्वारा, उसके उपर उसकी प्रतिष्ठा का सवाल है अब, उसके उपर तै होगा कि आप कितने बड़े है खिलाडी, वो आपकी कहानी तै करती है, आपका कैरेक्टर वो दिखाती है, तो अब तीन गेंदे बची है, छे र दोनों ओ छोर से बरसक होगा, चीराक के उपर जिम्मेवारी है, स्ट्राइक के उपर नाया बल्ले बास, तीन गेंदे, छे रन प्रजाई, अच्छी गेंदे, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया मानना पड़ेगा, काबिल तारिफ गेंदे, अच्छे टपे के बड़े आप और यॉरकर, चौथी गेंद, बैक उफ लेंद गाली, नहीं बल्ले बास के लिए सही सोच है, कि वो अपेकसा करते है, कि वहीं गेंद आएगी साहिद, इसकी वज़ा से क्रोस बैटर पहले से स्टान्स अपना रखते है, दो गेंदे, छे रन, क्या बात है, बैक उफ लेंद लगातार, दो डॉट बॉल, यहाँ पे कहानी लिखी जा रही है, प्रजय के द्वारा, एक बड़िया गेंवाजी का प्रदसन, जी यहां, आपका नाम बड़ा है, आपका नाम छोटा है, यह कोई माइने नरेकता आपकी, कहानी कितनी बड़ है, आप क्या काम करते है, उसके उपर आपको याद किया जाता है, और प्रजय, एक गेंद बचिये और छे रन चाहिए जीतेने के लिए, किसी भी तरीके से, यह जो जैमसन क्रिकेट की बाउंटरी है, आपको उसे पार करना होगा, तबी आप फाइनल में सिन्दय के सामने खिल पाएंगे, एक गेंद छेरन, सलाम अस्वरा बावेश स्वामी, वन अब दा मोस्ट एक्सपीरियन्स प्लेयर, एक गेंद से बजे, जहां पे, एक सिच्वेशान चल रही थी, जहां पे रनर बल सीच्वेशन चल रही थी, दस गेंदों में 11 रन ऐसी सिच्वेशन थी, वहां से अगर आप देखोगे न, तो वो 9 गेंदों में मात्रव 5 रन दिये हैं, और अब पुरी जिमेवारी चीरा, दो डॉट बॉल कर चुके है, कहानी भूल के इस गेंद के ओपर कॉंसेंट्रेशन करना होगा, इस बार किनारा लगा है, और बले कैच चुटा है, लेकिन ये मैच चुटा है, गोरगाउं वारियर्स के हाथ में ये मैच कबजा किया है, पूरा स्रे जाएगा प्रज़ई, क्या बात है, क्या गेंद बाजी की है, जहाँ पे जीतने के लिए आखरी ओर में आठ रणों की जरूरत थी, तो मात्रत दो ही रंदिये, पांच रणों से इस मुकाबले को जीता है, all credit goes to प्रज़ई, कप्तान, जिम्मेवारी उठाई, आखरी ओर में अपने आपको वो लाए, और अपने कंदों के उपर उन्हों इस मैच को जीता सकता हूँ, बोलो सा अपने आप में रखना और उसके ओपर काम करना ये अलग बात है, जो मैंने कहा ना कि कहानी कैसी लिखी जाएंगी, प्रज़ई, यहाँ पे आएंगे, प्रज़ई, कप्तान यहाँ पे आएंगे, सिन्धाई सुपर किंगे कप्तान मे हूँ लाएंगे, और यहाँ पे कहानी लिखी जा चुकी है, प्रज़ई के द्वारा, कप्तान जो होता है ना वो इस प्रकार का होता है, अब तो कप्तान चल पड़ा है सीनातान, लेकि फाइनल में अपनी टीम को उन्होंने लाके खड़ा किया है, सिन्धाई सुपर किंग के सामने खेलेंगे गोरगाउं वारियस, और रसी भी, रोयल चैलेंजर्स, प्रकार किया है, सजय आए निए और रसी ऑाइन आए नामने जामने सीनातान, लेकि जाए वारियस, और रसी आएजर्स, और रसी जो आएजर्स, और रसी खड़ा है, अभी जाएजर्स. अब कर सकतने खnder टोज है और देख reconst झाज कि नहों सकतने और अभीन गाँ त farms औरत बोज है वारियर्स वान दर्टास एंड डिसाइद टू बैट फॉर्स अगेंस सिन्दाइ सूपर किंग क्योंकि गोरिकाम वारियर्स जानते हैं कि सिन्दाइ सूपर किंग को पल्ले बाजी पे लाना मतलब मुसीबत में बड़ोतरी करना क्योंकि वो पहली दो मैच में 100 रन के उपर का टारगेट वो सेट कर चुके है तो वो बात प्रजय के जहन में है उसी वज़ा से उनोंने पहले बैटिंग ली और प्रजय को ये भी विश्वास है कि उनके पास ऐसी गेन बाजी है जो 62 का टारगेट भी डिफेंड कर सकती है तो वो उनोंने करके दिखाया है तो उनको मालूम है कि किस प्रकार से इस फाइनल में खेलना है तो अब आखरी मुकाम के उपर अपने आखरी चरम के उपर चरम बिंदू के उपर ये मैं सब पाटीदार प्रीमियर लिख पहुँच चुका है फाइनल का मुकाबला है ये मेगा फाइनल इस ब्लॉकबस्टर फाइनल गोरगाम वारियस और सिन्धाई सुपर किंग्स के ब मैंन का आखो देखा हाल जो देखा है उसके लिए हम धन्यवाद करते हैं हमारे स्माइल चैनल फॉर यू उनके जो ऑनर है और जो ऑपरेटर कैमेरे के उपर आपको नजर आएंगे मिस्टर आनन्द भाई पटेल झाल झाल आनन्द भाईंगे झाल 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 गोर बढ़ता हुआ 7 रन एक रन की मदद से फाइनल मुकाबला ये चलता हुआ अच्छी गेंद बहुत ही बढ़िया गेंद थोड़ी नीची रही लेक आफ बाउंस नजर आया ये विकेट की खासियत है सुबे से पहले मैच से जैसा विकेट खेल रहा न अभी भी उसी प्रकार का ये विकेट चल रहा है तो बड़िया स्पोर्टिंग विकेट है ये धिमी गति की गेंद चकमा दिया डॉट बल के साथ ओवर की समापती जी वाइट का इसारा माफ कीजिएगा माफ कीजिएगा वाइट का इसारा और 8 हरं हवा में है उची उट गई है फिल्डर है उसके नीचे पीछे फिल्डर और पहले विकेट का पतन यह अत्री गेंड डाली ना लेकिन विकेट मिल गई वाइट डाली आखरी गेंड तो वो दूसरी गेंड खिलने का मौका मिला और वो दूसरी गेन मेहूल को विकेट देके चली गई और आठ के स्कोर के उपर पहला विकेट यहाँ पे गिरा है गोरगाम वारियर्स का मेहूल एक सफल गेन बास के रूप में फाइनल में पहले ही ओर में विकेट चटकाए है जोई पटेल ज्यादा बीना स्कोरर को परेशान के मात्र एक के उपर डगाउट में वापिस चल पड़े है इनफर्म प्लेयर इसलिए है क्योंकि पहली दोनों मैचों में वो मैन अब दम मैच एज़क क्रीक हीरोस एप्लिकेशन के मुताबिक वो मैन अब दम मैच दोनों मैचों में हुए है पहले में भी दूसरे में भी 33 रन बनाए तीन विकेट निकाले तो इनफर्म बल इनफर्म क्रीकेटर इस बार बैक फूट पे गए वो नटराजन स्टाइल में उन्होंने एक पाउँ खड़ा करके फ्लिक किया और सिंगल की मदद से स्कुर बढ़ता हुआ नौर रन इस बार हवा में है आपसाइट की दिसा में फिल्डर उसके पीछे बागेगे लेकिन मात्र गेन को वापिस लेने के लिए जाएंगे वेलकम बाउंटरी सोवर में आती हुई चौका मिला है और स्कुर बढ़ता हुआ 13 रन जरूर थी सोर में चौकेगी यूँकि श्निहल पटेल एक अच्छे इंफॉर्म गेनबाज है विकेट चटकाना जानते है किस प्रकार से और ज्यादा से ज्यादा अमूवन उनको जो एंगल मिलता है न वो एंगल का वो ज्यादा इस्तमाल करके विकेट निकालते है हवा में इस बार पिसली गेन के उपर चौका दूसरी उपर बल्लेबास को चौका आया और बड़ा सोट खेलने के प्रियास में श्निहल पटेल गेन बाजी के उपर आते है और विकेट ना निकालेना ये मैंने देखा नही है इतियास अपने आपको वापिस दोहराएगा क्योंकि स्निहल गेन बाजी के उपर आएगा तो विकेट तो निकालेगा और तेरा के उपर पहला विकेट मीराज को वापिस चलता किया यस वहाँ पर मौजूद थे कोई गल्ती नहीं किया उन्होंने तेरा का अनलकी नमबर अनलकी सावित हुआ है गोरगाम वाडियर्स के लिए योगी विकेट गीरा है तेरा के उपर अमोवन लोग बोलते हैं 17 के उपर खत्रा लेकिन मैं तो बोलता हूँ तेरा के उपर डेफिनेटली खत्रा होता है अब हर बार देखोगे आंतराश्टियस तर पे भी देखोगे बारवी गेन होती है जब भी तेरवी गेन आती है ना कुछ ना कुछ घड़ता है ये अनलकी नमबर का कुछ ना कुछ खेल होता है तो यहां पे भी तेरा रन दो विकेट अब कप्तान प्रजाई नए बल्ले बास के रूप में आपसाइट की दिसा में रूम था बैकवर्ड पॉइंट पे सीधा फिल्डर को दुन निकाला एक रन के साथ स्कोर अब बढ़ता हुआ रुका हुआ है तेरा रन इस डॉट बॉल की मदद से इस बार फ्रंट फूट के उपर इन्वाइट किया था अमुवन जो लेफ्ट टाम गेंबास की जो गेंड होती है न वो ऐसा लगता है कि हाफ फॉल ही है लंबा पाम आप निकालते हैं लेकिन वहाँ से काटा बदल के लेक ब्रेक होके निकल जादी है वो लेक कटर बनके और वहीं मस्टला हुआ डॉट बॉल के साथ दोवर की समापती दोवर की समापती पावर प्ले हुआ समाप 13 रन दो विकेट के नुकसान पे मैसब पाड़ीदार प्रीमेर लिग 2022 का ये फाइनल मुकाबला चलता हुआ पहला सीजन उसका फाइनल सीनदाई सुपर किंग और गोरगाम वारियर्स कहानी ऐसी है आपके सामने के टॉस जीता है गोरगाम वारियर्स ने और पहले उनोंने बैटिंग ली है और डॉबर की समापती मतलब पावर प्ले समापत हुआ है तेरा रन दो विकेट के नुकसान पे मेहूल अब गेन बाजी का बार जारी रखेंगे कावेरी एंड से फिल्लिंग में अब तब्दिलिया होगी पीछे सौत थर्मेन है ओपसाइट की दीशा में बैकवर पॉइंट है कवर है लॉंग ओफ बाउंडरी लाइन के उपर और एक्स्ट्रा कवर बाउंडरी लाइन क के उपर फुल्टोस गेन क्रॉस बेड़ेड आड़े बल्ले से काव कॉर्नर की दीशा में बीट किया फिल्दर को चौका बटो रहा है वैसे भी गेन खराब थी तो उसके उपर बड़ा सौट्टो खिलने का वो जो संभावना होती वो बढ़ जाती है लेकिन इस बार तो च चौका भी मिला है और इस चौके की मदद से स्कोर 17 रन बढ़ता हुआ असान गेन थी फुल्टोस गेन बैट डिलिवरी गौट दर ट्रीटमेंट विद बाउंटरी इस बार क्रोस बैटेड सौट लो फुल्टोस गेन एक सेब फिल्डर स्निहल मौजूद है बाउंटरी लाइन के उपर और बाउंटरी लाइन के उपर लौंग उन है ओन साइट की दिशा में डिप में मिडविकेट है डिप स्क्वेर लेग है लौंग उन वाइड इस है और एक्ट्रा कवर अब अर थोड़ा और स्क्वेर खड़ा किया जाएगा पीछे एक सौट फाइन लेक भी मौजूद है इस बार हटके रूम बना के अपने आपके लिए जगा बना के खिलने का प्रयास प्रज़ई के द्वारा लेकिन इसके लिए थोड़ा आपको रू एक लंबा स्ट्राइड यह अपने आपके लिए एक्जेस करते हैं थोड़ा मुविंग तार्गेट अपने आपके लिए बनाते हैं प्रज़ई का ताकि वो पावर जन्रेट कर सके लेकिन इस बार मात्र ताकत दिखी रन एक ही मात्र मिला 19 रन अच्छी गेन यह यॉरकर गेन थी ओपसाइड की दिशामें कवर ड्राइव के अंदाज में अब बल्ला थोड़ा तेड़ा था लेकिन कवर की दिशामें गेन गई थोड़ी से मिस फिलू भी उसकी वज़़ा से एक रन मिला और अब इस रन इस एक सिंगल रन की मदद से दो विक्टे गवाई है गुर्गाम वारियस्ट ने फुल्टोस गेन उपरी किनारा लेके गई है लेकिन फिर भी बाउंटरी लाइन के उपर से तो निकल जाएगी छे रन वहाँ पे बहुत ही बढ़िया सोट और आखरी गेन के उपर खराब गेन डाली और जहां चौके के साथ ओवर की सुरवात हुई थी तो छे रन के साथ ओवर की हुई है समाप्ती 26 रन दो विकेट के नुकसान पे तीन ओवर की समाप्ती के बाद गोरगाम वारियर्स तो पिछला सोट एक अच्छा स्कोर देके चला गया बाड के उपर गोरगाम वारियर्स को प्रेसर रिलीज हुआ है जरूर कि दुबार डालनी पड़ेगी वाइड का इसारा मिश्टर हमन पटिल फ्रेंट अंपायर स्क्वेर लेग अंपायर उनके ही सुपत्र स्रेई कि यह सीधा क्रॉस बैडर सीधा सॉट डाउन दा ग्राउंड मेहुल खुद कप्तान मौजूद है और 27 27 रन 28 माफ कीजिगा 28 28 रन दिमी गति के गेंड डाली थी उंगलिया गुमाई थी चकमा दिया था वहाँ पे और पढ़नी के बाद कांटा बदला यह होना चाहिए यह अच्छा लगा देखे के चेंज ओफ पेस आपके पास होना चाहिए गेंड बाजी में परिवत्तन के रूप में राज आये है और अच्छी कंट्रोल के साथ गेंड बाजी हो रही है इस बार थोड़ा कंट्रोल उन्होंने गवाया है और वाइड का इसारा किया है अंपायर है मंद पटेल ने 29 उन्तिस रन 29 रन दो विकेट के नुक्सान पे ये थोड़ा ज्यादा स्लो डालने के प्रयास में ज्यादा बाहर हो गई थोड़ा ज्यादा गती में परिवत्तन करने के प्रयास में दिसा से बटक गए तीस रन अब इस वाइड की मदद से दो विकेट के नुक्सान पर फाइनल मुकाबला ये चलता हुआ पहली पारी ये गेंद अच्छी थी लेंद अच्छी है लेकिन वाइड होगी ये भी लगातार तीन बैक टू बैक वाइड यहाँ पर तो ये जितनी अत्रिक गेंद डालेगे उतना थुड़ा ज़्यादा नुक्सान हो सकता है यूँकि प्रज़ एक अच्छे बल्ले बास है उनसे दूर रखने का प्रयास हो रहा है इस बार अब बल्ले के उपर चड़ी है और अगर ऐसा कनेक्शन होगा ना तो फिल्दर महाँ पर दर्सक बनके रह जाएंगे क्यूंकि छोटी डिलिवरी थी, सौट ओफ लेंड गें थी, वेल डाइरेक्टेड बाउंस डालने के प्रयास में ज्यादा छोटी हो गई और कनेक्शन इतना बहतर मिला कि पूरे छेरन देके चला गया आप स्थम के उपर सफल करके जगा अपने आपके लिए बनाई एरिया चुना स्क्वेर लेग वाला और छेरन उड़ा दिये स्क्वेर लेग के उपर से थर्टी थर्टी सेवन, सर्थीस रन इस सच्वेरन की मदद से यह सौड बढ़िया है अच्छा यह फ्लिक सौड खेला डाउन दग्राउंड फिल्डर मौजूद वाइडिस लॉंगन के उपर थर्टी एट अर्थीस रन अच्छी पारी यहां पे खेल रहे है प्रज़ई और पिछला मुकाबला भी प्रज़ई ने बहतरीन तरीके से जीताया था गेन बाजी करके इस बाहर फुल्टोस गेंद अप्स्टम के बाहर गसीटा है लपेटा एस निहल को क्लियर किया है और छे रन मिलेंगे अमोबन अच्छे फिल्डर है लेकिन वहां पे उतना मौका था नहीं कि कैच को लिया जाए और 44 रन यह और महंगा गुजर रहा है यह राज में हमने पहले भी देखा है कि दो तिन गेंदे पहली अच्छी डालते है लेकिन उसके बाद हाथ खुलने के मौके भी दे देते हैं बल्ले बास को इस बार एक बाहरी किनारा लगा है फीचे सौट थर्ड में पे फिल्डर मौझूद है 45 45 रन चार ओर के बाद फाइनल मुकाबले का पहली पारी का पहला हाफ यहां पे हुआ खतम चार ओर के बाद 45 45 रन दो हो विकेट के नुकसान पे 11 गेनों में 21 रवी चार छाएन मौझ। अच्छ मिन अचिर्ड है तेज गेंदबाज, बाएं हाथ का गेंदबाज, अब बॉलिंग आकरमन के उपर जैमसान एंड से गेंदबाज ही करेंगे, पैतालिस रन फोटी फाइव, चार ओर के बाद, इस बार बैकफूट पे जाके फ्लिक किया हलके हाथों से, और एक रन बटो रहा, एक रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ, चायालिस फोटी सिक्स रन, रवी बहुत ही बढ़िया, बारा गेंदमें, बाइस के उपर, आठ गेंदमें, चौदा के उपर, प्रजाई, साजेदारी, बहुत ही बढ़िया पनप रही है, इन दोनों के बीच में, इस बार बड़ा सॉट खेलने का प्रयास विकेट की बढ़, जो सॉट फ्रम दो विकेट की बढ़, प्रयास अच्छा किया, और लेकिन जिवन दान ये हाफ चांस जरू माना जाएगा प्रजाई के लिए, बड़े सॉट खेलने का प्रयास हुआ है, और यहाँ से अब मोमेंटम जो मिला है, पहले चार ओर में, पहले दो वर अगर देखा जाए, तो सिंधधई के पक्ष में रहे, उसके बाद के दो वर में वापसी की गोरगाम वारियर्स ने, तो वहाँ पे वो दो मैच का जो एक चोटा हेलिकॉप्टर निकालने का प्रयास, लेकिन जब तक बल्ला नीचे आता, गेन निकल गई विकेट कीपर के हाथों में, इस बारूम था, अपर कट खेला है, स्वीपर पॉइंट में फिल्डर मौजूद, लेकिन एक रन से संतुष्ट होना पड़ेगा, यह अच्छ तर आप देखोगे ना, तो वेरियेशन लिखा है लैंथ में, पहली गेन अगर देखा जाए, तो बैक ओफ लैंड डाली, उसके बाद तो हाफ फॉली डाली, उसके बाद फिर से बैक ओफ लैंथ ओप साइट की दिशा में, यह फिर से हाफ फॉली यह यॉरकर लाइन के वो थोड़ा आपको फ्रंट फूट के पर इन्वाइट भी करते है, सौट खेलने के लिए, जब तक आप बल्ला आता है ना, तब गिन निकल जाती है, इस बार सीधे बल्ले से हवा में, फिल्डर में हुल, लेकिन बन गए दरसक, यह खूब सुरत दरसन यह सौट था, अग और सबसे बड़ी बात न है, कि मिड ओफ के उपर से उसको क्लियर करना, यह अपने आप में एक अच्छे क्रिकेट करे निसानी है, बिल्कुल कॉपी बुक स्टाइल में सौट को खेला, जो गेन बास का एंगल है ना, उसका इस्तमाल किया, यह देखिए, उसका एंगल जो लेंथ को वहाँ पे स्पॉट को पिक कर लिया, बढ़िया सौट, खूपसरत यह सौट, इस बार अप प्रजाई के बले से बड़ा सौट, यह 70 मीटर वाला चक्का, क्यूंकि कनेक्शन देखते ही बन गया था, कि यह छेरन देखे जाएगा, वेलकम स्निहल पटेल, विद द मैक्सीमम बाई प्रजय पटेल, वहादी बढ़िया साजेदार इंदोन के बीच में, अच्छी वापसी और 59 69 रन, इस बार भी बड़ा सौट सामने की दिसा में मेहुल के उपर से लॉंग ओफ को क्लियर किया है, इस ओवर में नेहल के उपर यहाँ पे दाबा बोला है प्रजय ने, इन्फरम आ बालर है आप बले, लेकिन प्रजय भी एक इन्फरम क्रिकेटर है, क्योंकि पिछला मुकाबला उनोंने अपने बॉलिंग के दंबे जीताया था उससे पहले का मुकाबला अपने बैटिंग के दंबे जीताया है आज के दिन के तीन हाफ सेंचुरेन में इनका नाम आता है तो ये बहुत ही बढ़िया पारी प्रजाई के द्वारा टॉस जीत के बैटिंग का उन्होंने फैसला किया था वो जानते है कि स्कोर बढ़कियों पर रन तो रखने पड़ेंगे क्योंकि सामने सिन्धाई के पास एक तगड़ी बैटिंग लाइनप है 65-65 रन क्या बात है जिस दिशा में गेंद आई ना उसी दिशा में उसको वापिस दुगनी गती से बेच दिया बहुत ही बढ़िया बैतरिन बल्ले बाजी तीन गेंदों में लगा तार बैक टूब अपर कार्ड इस बार कवर की दिशा को क्लियर किया है और इस बार मिलेगे छे रन क्या बात है अपनी दवाई खुद खाते है तो पता चलता है कितनी कड़वी होती है क्योंकि स्नेहल पटल ने चार छक्के चार गेंदों में लगाए थे वही कहानी दोहर आई है प्रजाई ने उनके ही खिला तीन मैक्सिमम पहले मिडविकेट के उपर से फिर उसके बाद सीधा तीर जैसा फिर लॉंग ओफ के उपर से और अब एक्स्ट्रा कवर की दिशा में हर दिशा में स्ट्खिलना जानते है नाम है प्रजाई छोटी गेंद पाँछ वाचका आज के दिन का सबसे बहतर ओवर सबसे बहतर इन गेंद बाश के सामने इफ यू आर इन्फर्म बॉलर लेकिन उसके सामने मैं भी एक इन्फर्म प्लेयर हूँ इन्फर्म बल्ले बास प्रजाई पटेल ना ओन फायर पांच गेंदे पांच सिक्सर 360 डिग्री में पूरे ग्राउंड का वेगन विल बना दिया छटा जाएगा छे गेंदो में छे सिक्सर इस ग्राउंड के उपर दूसरी मरतबा उससे पहले सलमान फूलत ने ये कारणामा किया था जो मुस्लिम प्रीमियल लिग में हुआ था उसके बाद ऐसी कहानी दूसरी बार घटी है और छे गेंदो में छे रन स्कोर बताऊंगा लेकिन उससे पहले प्रज़ई 17 गेंदो में 51 बल्ला खड़ा करेंगे केमेरे को दिखाएंगे ये पारी आपकी जो थी ना फाइनल मुकाबले में क्रिस गेल वाली ये पारी थी और प्रज़ई पटेल स्कोर बढ़ता हुआ 89-89 रन आठ छक्के छे गेंदो में लगातार छे सिक्सर यहाँ पे इस साम को खूपसुरत बनाया है फाइनल को खुस्तनुमा बनाया है प्रज़ई पटेल ने क्या बात है छे गेंदे छे सिक्सर वो काईरन पॉलार हरसल गिप्स यूवराद सिंग वो उस लाइन में आके बैठ गए छे गेंदो में छे सिक्सर और सलमान फुलत उन्होंने भी कारनामा किया था इसी ग्राउन के उपर यह दूसरी बार मरतबा ऐसा ही ग्राउन के उपर कारनामा दिखा है उसी वक्त मैं गवाँ था वो उस गटना का और दूसरी बार भी मैं भी गवाँ बना हूँ इस गटना का वहाँ पे गेंबाज इमरान पटेल थे वो भी लेफटाम स्पीनर थे और्थोडोक्स यहाँ पे लेफटाम गेंबाज स्नेहल थे 89 नवा सीरन और जॉइन दपार्टी सातवा चक्का यह सातवी गेंबाज इस बार अलग है वो कौन है इस बार रवी जॉइन दपार्टी विथ प्रजय पटेल पूरी तरीके से यह द्वन्स करके रख दिया है पहले दोवर का मुकाबला अलग तरीके से चला उसके बाद दोवर का मुकाबला अलग तरीके से चला लेकिन उसके बाद एक ओवर ऐसा आया गेंबाजी में परिवर्तन हुआ और प्रजय के खिलने का अंदाज में परिवर्तन हो गया सतक उनों ने आधा जड़ा सतक उनका आधा है महत्व ज़्यादा है लेकिन क्या आइस प्लेयर ने समा बांधा है मज़ा आ गया 95 95 रन आपसाइट की दिशा में बचने का प्रयास है ये और एकरोस दे बैट थोड़ा क्रोस बैटेड सिंगल सीधा डाउन दे ग्राउंड और 96 चानवे रन अब स्ट्राइक की ओपर प्रजे पडल नजर आएंगे छे गेंदों में छे शिक्सर लगा चुके है ये लो फुल्टोस गेंथी सीधा खेला है एरन मिलेगा एक और 97 एटी फोर रनों की साजेदारी इंदोने के बीच में 29 गेंदों में अठाइस का कॉंट्रिबिशन उसमें रवी का है और 51 का कॉंट्रिबिशन दिया है प्रज़ाई ने कि इस बार ये स्क्वेर आप दा विकेट मिलेगा चौका एक्स्ट्रा कवर मिड़ोफ के बीच में फिल्डर यस मौजुद लेकिन मिलेगा चौका गोरगाउं के दिपेंड के द्वारा 5000 की इनामी रासी ओनर है टीम के प्रजे पटल के लिए सामने की दिसमा डाउन दा ग्राउंड स्नेहल मौजूद है और स्कोर अप बढ़ता हुआ 102 रन अच्छी गेन थी यह और अच्छी विकेट कीपिंग पीछे फिसले जरूर थोड़ा चोट लगी है पाउं में लेकिन अच्छी तरीके से रोका है उस गेन को अच्छी विकेट कीपिंग और 102 103 रन 103 साथ वर की समापती 103 रन अच्छी पहली दोर में सुर्वात हुई थी सिन्दाई सूपर कींग के लिए फिर तीसरा और चोथा वर वो पक्समे रहा देखा जाए गोरगाम के लिए लेकिन उसके बाद एक प्रजाई नाम का तूफान आया एक छोटी सन के लिए एक छोटे से पल के लिए वो पांच मिनिट जो छे गेंद लगी वहाँ पे एक सुनामी जासा आ गया और पुरी तरीके से जो बाडी लेंगवेज था सिन्दाई सूपर कींग का थोड़ा बदल के रख दिया और अब लेफ टाम बॉलर आखरी ओर में मयंग पटिल इस बार एक रोस दा लाइन क्रोस बैट हैट स्वीप खेला है गुटनों के बल बैठके रन मिलेगा मात्र एक 104 रन आखरी पांच गेंदों का खेलब बचा है जिम्मेवारी होगी पूरी तरीके से मयंग के उपर लेकिन सिन्दाई सूपर कींग की टीम सामने उनके बल्ले बाजी है वो दमखम रखती है 100 के उपर का टारगेट चेस करने में क्योंकि आज के दिन वो दो बार ऐसा कारना मा कर चुके है वो पहली बैटिंग थी नो डाउट लेकिन फिर भी दोनों बार ऐसा करना लेकिन उसी बीच ये सौट देखिए अब बैक ओफ लेन गेन थी बैक फूट पे गए और रवी चमका है साम की समय छेर अनियावे मिले है बैक फूट पे जाके और जो पांच हजार दिपेंड भाई की और से मिले थे और उनके जो जी जाजी है प्रजय के स्यादा से अंकित पटेल यूएस से उनके द्वारा भी पांच हजार तो मतलब 10 जार की इना मिरासी यहाँ पे वो जो छे सिकसर लगाए उनके लिए दिपेंड पटेल गोरगाम वॉरियर्स के ओनर उनके द्वारा पांच हजार और उसके बाद उनके जो जी जाजी है 5 000 उनकी और से अंकित पटेल स्यादा यूएस से में रहते उनके द्वारा भी पर दोर पारी खेल रहे है यह सोड अच्छा है और बहतरीन तरीके से बाविस स्वामी वो क्यों पीछे रहेंगे वो भी एक बहुत ही बड़िया एटेगिंग क्रिकेटर है जहां पर इतने सारे रहे है तो वो भी बाविस पड़ेल कहेंगे कि मैं भी छेरन के सथ अपना खाता क्यों ना खोलू हाफ फॉली गेन बिल्कुल रडार में आ गई और अब भाविस के पाले में गेन तो बाउंटरी के हवाले में गेन स्कोर बढ़ता हुआ और अब 110 रन 116 माफ कीजेगा इस 6 रन की मज़द से तीन विकेट के नुकसान पर इस बार थोड़ी जल्दी सौड खेल गए वहां पर थोड़ी तेज गती से गेंड डाली थी दूसरे रन का प्रयास है विकेट की पर एंड के उपर थ्रो अच्छा चाहिए और जी मिला है रनाउट के र 17 रन तो 118 का अब यहां पर टार्गेट मिला है 118 का यहां पर टार्गेट अब सेट किया गया है फाइनल मुकाबले में गोरगाम वारियस वन दर टॉस एंड डिसाइड टू बैट फरस्ट प्रजाई चोवन रोग की नाबात पारी बहुत ही बढ़िया हुमदा पारी प्र लेकिन ये जो ये जो कारणा माथा ना इसका महत्व और जादा होगा क्योंकि ये फाइनल मुकाबले में ये आया है और सही मंच के उपर पंच लगाया प्रजाई ने और क्या बन जाएगे सरपंच देखना होगा ये कहानी क्या होगी अगले आठोर में क्योंकि पहला हाफ गोरिगाम वारियर्स के पक्स में रहा है क्योंकि जो रन चाहिए थे वो रनों का जो दबाव खड़ा करना था वो खड़ा किया है क्योंकि जो खड़ा कर वो खड़ा है झाल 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 पहला और अच्छा रहा था पांस रन दिये थे उसके बाद दूसरे और में 36 रन आये और 41 टोटल दोवर में एक रन एक विकेट मिला राज पटल वो भी महेंगे रहे दोवर में 33 रन मयंग दोवर में 22 रन एक विकेट उनको मिला तो अब 118 का यहां पर टार्गेट मिला है फ किस प्रकार से वो पार करते है यह देखने वाली कहानी होगी यह इंट्रेस्टिंग मैटर है और सामने गेन बाजी भी अच्छी है और सिंधाई की बल्ले बाजी भी अच्छी है तो यह बैट और बाल का बहुत ही बढ़िया कॉम्पिटिशन झाल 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 मुकाबले में किस प्रकार से गेन बाजी करनी है कहां करनी है और अब प्रसांत को यहाँ पे रखा है सांत और वापिस बेज दिया है डगाउट में एक रन एक विगेट के नुक्सान पे सिंधाई सुपर किंग झाल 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 सीरा वहाँ पे मीराज दोड़े थे लेकिन वन बाउंस चौका बाउंटरी मिलेगी आखरी गेन के उपर और पहले और की समापती के बाद छे रन एक विकेट के नुकसान पे सिन्दै सुपर किंग एक सो अठारा का आप पीछा करने हुतरी है सिन्दै सुपर किंग की टिम और एक सुपर किंग की तरह किसी एक बल्ले बास को पारी खेलनी पड़ेगी पारी अब बढ़ती हुई अब सिन्दै सुपर किंग के लिए क्यूंकि छे रन के उपद दूसरा विकेट अमीद बीना ज्यादा अमीद तब वापिस जाएंगे स्कोरर के बीना ज्यादा परिशान किये देख सकते हैं आप आप साइट की दिशा में गें थी वाइडी स्योरकर और सीराज ने मिलकुल आज महमद सीराज जैसी गेंदबाजी की है मानना पड़ेगा झाल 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 पर एक पहले छक्का आया लेकिन दूसरी गेन के उपर छक्का आया लेकिन ड्रॉप चांस जीवन दान यहाँ पर मिला है जी यहाँ पहली गेन के उपर छक्का लगा था दूसरी गेन अच्छी डाली थी मिराज ने वहाँ पर विकेट का मौका पूरी तरीके से बन गया था लेकिन गल्ती कर दी वहाँ पर खड़े फिल्डर ने अच्छी गेन सीधी यॉर्कर जड़ में और स्कोर अब बढ़ता हुआ तेरा रन इस बार क्रोस बैटेड फिल्डर है डीप में काउ कॉर्नर में एक ही रन मात्र मिलेगा और डीप में दीप खड़े थे जब तक वो फिल्ड करेंगे एक रन आसानी से मिलेगा और चौदा रन दो विकेट के नुकसान पर दो वर की समापती हो चुकी है सिंड़ दई चौदा रन दो विकेट के नुकसान पर एक सो अठारा का यहां पर टार्गेट मिला है श्नेहल और मेहुल पूरी जिम्मेवारी इन दोनों के उपर होगी इस टीम की दोनों बहुत ही बड़िया क्रिकेटर है जब चाहे पारी को एक्सेलेरेट कर सकते है इतनी वो काबिलेत रखते है बड़े सोट खेलने की और बड़े से बड़ा टार्गेट वो हासिल करने की उनमें हुनर है तो नजरे होगी पूरी तरीके से सुपर किंग की इन दोनों के उपर और वो आईपेल में हम देखने हैं कि देखते थे ना कि वो मिडल ओडर में जो सुरेस रेना और मोहेंदर सिंग धोनी जो भूमी का निबात है तो उसी प्रकार की यहां पर भूमी का इन दोनों को निबानी पड़ेंगी वहीं राइट और लेफ्ट कॉंबिनेशन है झाल झाल कि इस बार अलंग दा ग्राउन थोड़ी से मिस्फिल्ड लेकिन एक रन मिलेगा और सोला रन स्कोर बढ़ता हुआ तीसरा ओवर है प्रकादी पर अच्छी कंट्रोल से गेन बाजी अब तक पहले दोर में हुई है फोल्टोस गेन क्रोस बैटेड मीड विकेट की दिशा में मीराज मौझूद वहाँ पर सिंगल से कुछी ज्यादा उतना फरक पड़ेगा नहीं स्कोर कार के उपर और गेन बाज प्रजाई को भी प्रजाई प्रजाई पिछला सेमी फाइनल जो हुआ था बहतरीन तरीके से जीताया था अपनी टीम को आठ रन उन्होंने बचाए थे तो अच्छे गेन बाजे ये देखिए ये बैक ओफ लेंड गेन बाजी इनकी बहुत ही बड़िया काबिले तारीफ होती है क्योंकि राइट हैंड बैस्पेंड के लिए ये बाहर भी निकालते है और लेफ्ट हैंड बैस्पेंड के लिए भी बाहर निकालना ये जानते है इसलिए ये राउंड विकेट एंगल थोड़ा चेंज करके गेन बाजी कर रहे है फिर से ये थोड़ा घलती कर रहे है स्निहल पिछला सौड़ भी थोड़ा जल्दी खेले इस बार भी बल्ला थोड़ा जल्दी चल गया उनका इस विकेट के उपर आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा थोड़ी फसके गयन कुछ ऐसे पैची से वहाँ पे फसके गयन दाएगी और स्निहल से के अलावा इससे बहतर ये बात कौन जान सकता है फिर से वही मस्तला लेकिन इस बार बल्ला तो चला था ठीक तरीके से लेकिन आर्क से दूर निकल गई गयन एंगल हुआ एक्शन रिपले में आप देखोगे ना तो साब तोर से आपको नजर आएगा कि जहां टपा पड़ा गयन का वहाँ से थोड़ा एंगल बना है और लेफ्ट हैंड बेर्स्मेन के सामने राइट हैंड बॉलर इस प्रकार के एंगल जब क्रियेट करता है न तो वह दिखाता है कि वह क्या लेवल है इस गिन बास क्या सत्रा रन तीन वर की समापती के बाद सत्रा रन दो विकेट के नुक्सान पे फाइनल मुकाबले में सिन्दै सुपर किंग और पारी यहाँ पे एक चमतकारी पारी यहाँ पे चाहिए दोनों बल्ले बाजों के द्वारा क्यूंकि तार्गेट बहुत ही बड़ा है 118 का तार्गेट यहाँ पे है उसके सामने अभी तक मात्र रन तो 101 रन अभी भी चाहिए यहाँ से बचे है मात्र 30 गेने 20 का असद हर प्रतिवर उसकी सुरवात कर दिये मेहुलने सामने एक लंबा चका 73 मीटर क्यूंकि जहाँ वो पोल बना है ना लाइट वाला वहाँ पे 73 मीटर यह बाउंडरी है तो यह बहुत ही बड़िया सौट जरूरत है हर ओर में दो मैक्सिमम के लिए ट्र सेंडर मजबूत दावेदार है और बल्ले बाजी हम पहले भी देख चुके है सिनधाई की के मजबूत बल्ले बाजी रखते हैं वो कि और ट्वैंटी थ्री तेइस रन फुल्टोस गेन ये खराब गेंथी इसको सही नसियत दे सकते थे फिर भी चौका मिलेगा मिस फिल्लिंग पैरों से रोगने का प्रयास थुदा नाकू से वहाँ पे वहीं बोल रहें मेहुल के ये छेरन जा सकते थे लेकिन फिर भी परिणाम तो अच्छा बेहतर मिला है इस प्रकार से ये पारी बनानी पड़ेगी पहले चक्का और अब दूसरी गेन के बाद चौका दबाओ में मिराज अच्छी गेन वापसी दबाओ में अच्छी वापसी की है ये कमबेक होता है गेन बाज के द्वारा और आज मिराज ने पूरे दिन महमत सीराज वाली गेन बाजी की है 28 28 28 28 स्कूर बड़ा है अब चोटी पटकी वी गेन उपरी किनारा नो मैंस लेन में गिरेगी पीछे फाइनलेक पे जब तक फिल्डर उसे फिल्ड करेंगे एक रन से संतुष्ट होना पड़ेगा और सही सोच मेहुल को स्ट्राइक के पल लाना ये अच्छी स्ट्रेटर जी इस ओर में देखा जाए तो वैसे बारा रना चुके है लेकिन उसे और बड़ा बनाना पड़ेगा और उपनी की नारा बड़ा सोट खेलने के प्रयास में फलक में गिन थोड़ी देर हलक में जान रही थी बल्लेबास की लेकिन नंत में नो मैंस लैंड में गिरी और अच्छी रनिंग बिट्वीन दे विकेट के साथ दो रन खत्म किये वापे मेहुल ने और इसा दो रन की मदद से 31-31 रन चक्का मिलेगा बड़ा सोट आज के दिन का ये सबसे बड़ा सिक्सर पहले हमने देखा था सामने जब कावेरी एंड से गेन बाजी हो रही थी तह प्रजाई ने सिक्सर लगाया था अब यहाँ पे मेहुल वो इस बार जैमसन एंड की दिशा में 75 मिटर का ये सिक्सर होगा और 37 जहाँ पे 20 रणों की जरूरत थी जो मैं बात कर रहा था प्रती ओर 20 रण चाहिए तो आवाज मेरी सुनी है मेहुल ने और इस ओर में 20 रण बटो रहे है स्कोर बढ़ता हुआ 37 37 चार ओर की समापती के बाद पहला हाफ हुआ समाप 24 गेनों में 81 मतलब प्रती ओर यहाँ से अभी भी 20 रण चाहिए 12 गेनों में 27 के ओपर मेहुल पटेल खेल रहे है दो सिक्सर और दो चौके उस पारी में सामिल है यहाँ से अभ पहले हाफ के बाद क्या स्ट्रेटर जी रहेगी क्या सोच दोनों टीम की और से होगी फिल्लिंग टीम गोरगाम वारियर्स के पास रन है डिपोजीट में तो उनको मात्र यहीं बात ध्यान में रखनी है कि अच्छे टपपे के ओपर गिनबाजी की जाए ज्यादा स्यदा डॉट बॉल में कनवर्ट किया जाए लेकिन सामने दो सेट बल्ले बाजे और दोनों इनफॉर्म प्लेयर है तो उनकी भी सोच होगी कि ज्यादा से द्यादा हॉर्वर में दो मैक्सिमम ट्राइ किये जाए और दूसरे हाफ में कप्तान ने अब रूख किया है बाविस्वामी की और हाथ में गेन थमाई है बाविस्वामी को इस बार बैक फूट पे गए हाफ फॉलिक गेन को वन बाउंस फिल्डर के हाथ में सौट अच्छा था ये लेकिन स्ट्राइक पे रहना जरूरी है वैसे देखा जाए तो मेहुल का थर्टी एट अरतीस रन अरतीस रन मेहुल अब सामने बैतर इन सौट स्ट्रेंड एंड डिलिवर सीधा तीर जैसा स्ट्रेंड अजे नैरो क्या सौट खिला है मानना पड़ेगा ताकत का पूरी तरीके से प्रदसन यहां पे करते होएं मेहुल और स्कोर अब 44 रन बढ़ता हुआ तो इस ओर में भी जरूर है दो मैक्सिमम की एक मैक्सिमम आ चुका है यह थुड़ा कैरेबियन वाली गिंती होनी चाहिए जब भी हम कैरेबियन प्रिमियर लिग देखते हैं वहाँ पे कई मैचिस मैंने देखी है आंद्रे रसेल रहते हैं काईरन पॉलाड रहते हैं एविन लुईस यह सबी कितने छक्के चाहिए न वो गिंते हैं इस बार उड़ाने का प्रयास है विकेट कीपर प्रज़ई तीसरे एटेम में ले नहीं पाए मौका बना था यहाँ पे विकेट का समा बांधा था बाविस्वामी ने लेकिन उसको विकेट में तब्दिल नहीं कर पाए है ज्रॉप चांस यह मौका मिला है कितना बारी पड़ेगा समई बताएगा यह अब लेकिन फिर से मौका है भाविस्वामी खुद उसके नीचे इस बार नहीं करेंगे गलती इस बार गलती नहीं करेंगे यह भाविस्वामी यह ना क्लेवर गेनबाज है क्योंकि लेफ्टा मौर्तोलोक्स गेनबाजी जानते है इनको पता है किस प्रकार से बल्लेबाज को कहां फसाना है कोज भी है लेधर बॉल के प्रसिक्षन देते है सभी को तो उस लियास से वो प्रेस्टिज के साथ रेप्यूटेशन के साथ वो गेनबाजी करते है एक ड्रॉप चांस आया दूसरी गेन के उपर फसाया सेम गेन उसी प्रकार की गेन बिल्कुल सही सोट बिल्कुल सेम ये दिमागी खेलता बाविस्वामी का जैसे वो खिलाना चाते दे मेहूल को उसी प्रकार से खिलाया उनको वो जहां उनको सोट खिलाना चाते दे वहीं उनको सोट खिलने में मज़बूर किया ये देखिए अब आप्स्टम के बाहर की पढ़ने के बाद बाहर निकली across the line cross batted shot और उपरी किनारा लगा अपने follow through में खुद भावेश स्वामी ने catch लिया और जो उम्मीद है थी सिंदाई की वो थोड़ी कम हुई है अब क्योंकि एक set बल्ले बाज और चोके के साथ इसी बीच क्या बात है प्रभाव कुछ पड़ा नहीं नहीं बल्ले बाज यस के उपर और ये यस ने भी मुझे मालूम है तीन गेनों में तीन छक्के लगाने का कारनावा किया है जो पहला क्वाडरो फाइनल था वहाँ पे तो यहाँ बे भी उनको पहली गेन के उपर मौका मिला हाफ फॉली गेन तो चौका बटो रहा उन्होंने 48-48 रन मेहुल के जाने के बाद भी स्कोर कार में लगातार रफ्तार पकड़े हुए है यस जीनोंने खाता खोला चौके की मदद से यो मिस आई हिट रफ्तार में हुए गी रफ्तार यस क्या बात है सीधी जड में योरकर पिछली जो गेंदे थी ना उसमें रफ्तार कम थी लेकिन इस बार थोड़ी रफ्तार ज्यादा उसी में हुए गी रफ्तार यस और अब पांच ओर की समापती 48-48 रन चार विकेट के नुकसान पे 18 गेंदों में अब 70 रन चाहिए अच्छी गेंद बाजी बावेश की पटिल के द्वारा बावेश स्वामी सीधी जड में एक बहतरीन गेंद थोड़ा हट के मुविंग तारिगेट अपने आपके लिए यस बना है पहले थोड़ा बाहार निकले उसकी बाद अंदर आए लेकिन जो दो पैरों के बीच में गैप थाना वो कवर नहीं कर पाए सिधी विक्टो के उपर चौथा विकेट 48 के उपर पांच ओवर की समापती के बाद सत्तर रन चाहिए अब 18 गेंदे बची है 23 तेईस रन प्रती ओवर यहां से अगर बनते हैं तो भी मैट टाई होता है मतलब 23 से ज्यादा रन प्रती ओवर यहां पे बनाने होगे यह काम थोड़ा मुश्किल है लेकिन जो बड़े काम करते है वो ही खिलाडी बड़े बन पाते है जो आप कहानी लिखते हैं ना उससे आप बड़े बनते है प्रयास किया था इस बार श्नेहन ले लेकिन नाकाम्याबी अच्छी गेन बाजी बहुत ही बड़िया गेन प्रजय मानना पड़ेगा आज जो भी काम वो कर रहे है उसमें उनको सफलता हासिल हो रही है इस बार बड़ा सोट केलने का प्रयास वहाँ पर दिवियेस और फिल्डर मौजू थे दो लेकिन एक रन वहाँ से एक दो एक दो रन से अप दो जीतने उतनी कुछ खास परेशानी होगी नहीं और प्रजय पटेल एक बहुत ही बड़िया स्टेटमेंट ऐसा यहाँ पर दे रहे कि बोलकर नहीं दिखाऊंगा क्योंकि लोग सुनना नहीं देखना पसंद करते है वहीं उन्होंने किया है क्योंकि उन्होंने दिखाया है अपना हुनर गेन बाजी में भी और बल्ले बाजी में भी और यह फाइनल मुकाबले की यह विपरित परिस्थिती थी यहाँ पे इसी बीच एक बड़ा मैक्सिमम अच्छा कनेक्शन वहाँ पे हुआ राज के बल्ले से और एक बहतरिन सोट वहाँ पे जड़ा और एक बहतरिन रैकोड भी यहाँ पे बनाया आज प्रजाई ने छे गिनों में 6 शिकसर और विपरित परिस्थितिया थी और वो कहते हैं ना कि विपरित परिस्थितियों में कुछ लोग तूट जाते है लेकिन कुछ लोग रेकोड तोड जाते है तो प्रजाई ने वहीं किया विपरीत परिस्थी थी के वो बाधसा बने और वो तूटे नहीं बलके रेकोड तोड दिया हवा में उसके नीचे फिल्डर कोई नहीं नो मैंसलन में गिरेगी फिल्डर जब तक वहाँ पे पहुंचेंगे जब तक फिल्डर वहाँ पे पहुंचेंगे एक रन लेने का पूरा मौका था अच्छी गिनबाजी बहुत ही बढ़िया खामोस रखा है यगर देखा जाए ना तो स्नेहल पटेल को इस पारी में थोड़ा खामोस रखा है 56 रन चार विकेट के नुकसान पे सिंधाई सुपर किंग बहुत ही बढ़िया यहाँ पे जीत की अगर देखा जाए तो आगे बढ़ रही है गोरगाम वारियर्स की टीम क्यूंकि 118 का टार्गेट अब थोड़ा यहाँ से ना मुम्किन लग रहा है क्यूंकि 12 गेंदे बच 56 रन चाहिए 31 रन प्रती ओवर तो बहुत ही बढ़िया उम्दा तरीके से फाइनल में आने का सपना देखा था गोरगाम वारियर्स ने और वो सपने की और आगे भी बढ़ रहे सपना उनका सच होता हुआ नजर आ रहा है क्यूंकि सपने उनके सच होते है जिनके सपनों मे जान होती है पंको से नहीं होता होस्टलों में उडान होती है वो उडान बरी है यहाँ पे गोरगाम वारियर्स ने क्या बात है बहुत ही बढ़िया उम्दा यहाँ पे प्रदासन क्रिकेट का गोरगाम वारियर्स के द्वारा हवा में उसके नीचे पीछे फिल्डर और ड्रॉप चांस और उस ना कुछ मसला होगा नहीं ड्रॉप चांस आएगा लेकिन काफी दूर निकल चुके अगर देखा जाए तो क्योंकि जो मौजूदा सीचुएशन चल रही है ने यहां से सलमन भाई 10 छक्के चाहिए जो मैं केरेबेन वाली गिंती करता हूँ वो 10 छक्के यहां पे चाहिए क्योंकि रन अगर देखोगे ना बाई 61 रन चाहिए 11 गेंदों में बड़ा सोट खिलने का प्रयास तेजगती से बल्ला गुमा लेकिन मात्र होवा चली और बहुत ही बड़िया कॉम्प्रिहेंसिव में कन्विन्सिंग विक्ट्री अगर कही जाए तो बुरा नहीं होगा यूँकि इंप्रेसिव परफॉमंस गोरगाम वार्यर्स के द्वारा हुआ है अच्छी गेन यह फॉलव किया वहां पे इस नहल को चोट लगी है साहिद मेरे ख्याल से क्योंकि तेज गदी से पढ़ने के बाद गेन आ गई थी इस बार अच्छी फिल्लिंग वहां पे रने की मिलेगा और जो हम चर्वा इससे बीच एक और लिम्मैक्सिमुम यहा पे देखने को मिला है इस बार बड़ा सौट दो गेंदो के उपर बहुत ही बढ़िया बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर अगर देखा जाए तो लड़ रहे हैं और स्कुर बड़ता हुआ इसी बीच 70-70 रन साथ वर की समाप्ति के बाद 70 रन और बहतरी तरीके से यहाँ पर सोच लेके उतरी थी गोरगाम वारियर्स की टीम फाइनल मुकाबले में पहले टॉस जीत के बैटिंग एच्छी सोच उनकी और बहुत ही बढ़िया तरीके से उन्होंने 70 48 रन 48 रन चाहिए आखरी 6 गेंदे बची है और जो मैं बात करा था कि एक सोच लेके उतरे थे यहाँ पे गोरगाम वारियर्स की टीम और जीतने का जस्बा था उनमें और वो कहते हैं ना कि सोचने से कहां मिलता है तमन्नाओ का सहर चलना भी परचा है मंजिल को पाने के लिए तो वह चले नहीं दोड़े है यह गोरगाम वारियर्स की टीम तो सेवन्टी सत्तर रंतो कॉम्प्रिहेंसिव कन्वेंसिंग विक्ट्री जरूर यहाँ पे माने जाएगी बहुत ही बढ़िया प्रदासन गोरगाम वारियर्स की द्वारा फाइनल मुकाबले में अपने आपको पहुचाया एक बहुत ही बढ़िया जो सेमी फाइनल मुकाबला था 62-62 रंका उसको डिफेंड किया एक अच्छे कॉन्फिरन्स के साथ आत्मविश्वास के साथ टीम फाइनल में उतरी लेकिन उस फाइनल मुकाबले में जो आखरी पंच लगाना था वो पंच लगाया प्रजई ने बड़े मंच के उपर पंच लगाया और बन गए सरपंच और फाइनल मुकाबले भी एक तरफा ट्राफिक रहा वन वे ट्राफिक देखा गया है फाइनल मुकाबले में देखा जाए तो और पूरी तरीके से यहाँ पे द्वस्त किया है सिनिदाज सूपर किंग की टीम को जो बैटिंग ओरियंटेट टीम थी पहले दो मैच इसमें सौ के उपर रन लगाने वाली टीम उनको अगर आप फाइनल मुकाबले में सौ के अंदर रोकते हैं ना तो ये आपका रुत्बा बढ़ाता है ये आपकी प्रतिष्ठा बढ़ाती है यहाँ पे नोबल क्यूंकि ये जो फाइनल मुकाब था ये जिद का मुकाबला था दोनों टीमों की जिद का सवाल था प्रतिष्ठा का सवाल था क्योंकि यहाँ पे मन्जीले भी जिद्धी थी यहाँ पे जो प्रयास था वो भी जिद्धी था अंत में जो होस्ट ला था ना गोरगाम का वो भी जिद्धी था कि हमें फाइनल जीतना है वहीं होस्ट लेके साथ उत्री टीम इसी बीच यह सबसे खूपसरत सौड स्लॉक स्विप बैकवर्ड स्विप भी कहा जाए तो गलत नहीं होगा क्योंकि बहतर इन तरीके से इस प्रकार का सौड हम ABD को खेलते देखते थे बैकवर्ड स्विप खूपसरत सौड आखरी कुछ लमहों में एक खूपसरत तौफा इस बल्लेबाज ने दिया है दर्सकों को राज 5 गेनों 20 के उपर लड़े है वो पैरों के उपर गेन थी लेकिन रन कोई मिलेगा नहीं और 78 अठट रन 6 गेनों में पारी और कुछ ही लमहे अब यहां से टूनामेंट के बचे हैं मैसब पार्टीदार प्रीमेल लिग इस रियली मैसब बहुत ही बड़िया प्रदसन गोरगां वॉर्यर्स का काबिले तारिफ मानना पड़ेगा छक्का यहां पे लगा है एक और लड़त यहां पे दिखाई दे रही है 84 84 चौरासी रन और वो कहते हैं ना के जीत निस्चित होती है तो कायर भी लड़ सकते है बहादुर वहीं कहलाते है जो हार निस्चित होकर भी मैदान पे हार नहीं मानते वहीं राज कर रहे है क्या बात है क्या बात है एक बहुत ही बड़िया सोच और कॉन्फिरन्स के साथ खत्मा किया यहां पे लेकिन खत्मा हुआ है मैच गोरगाम वारियर्स के पक्स में तो जो इस मैसब प्रीमियल लीग में आठ टीमें जीनों ने प्रतियोगीता में हिस्सा लिया था फाइनल में दो टीमें सिनिधई सुपर किंग्स गोरगाम वारियर्स लेकिन अंत में ताबूत में आखरी खिल तोका किसने गोरगाम वारियर्स ने और 27 रनों से इस मैच को जीता लेकिन बलके ट्रोफी के उपर अपना कबजा किया है चेंपियन के सामने अपना नाम लिखाय गोरिगाम वारियर्स, many congratulations और a well done गोरिगाम वारियर्स for the big victory, हैमन भाई, सलमान रावत का संपर करेंगे पलाख एक में जा फिल आगाजागी, यहा पार उना लिकला फिलावार फिल का लीकला को जागा है, यहाँ उना है उनार वहाँ कनी है। झाल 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 सभी फ्रेंचाइज ओनर सभी कप्तान का सभी खिलाडियों का जीनों ने इस टूनामेंट में हिस्सा लिया और इतनी बहतरीन तरीके से इस टूनामेंट को स्पॉर्ट्स्मेंट स्पिरिट के साथ खेला क्योंकि क्रिकेट अमोवन जो होता है कुछ ना कुछ ऐसा इस कीशियू में हर टूनामेंट में लेकिन ये एक एसा टूनामेंट यहां पर मैंने देखा ए इससे भी पहले भी पहला पार्टीदार समाझ किया टूर्णामेंट हुआ था बीना किसी डिस्प्यूट, बीना किसी इस्यू के खत्मा करना, यह एक मैनेजमेंट के लिए तालिया होनी चाहिए, क्योंकि यह अपने अच्छी बात है, क्योंकि जहां क्रिकेट होता है, about the part of cricket, होता है, क्रिकेट है, लेकिन अंत्वे, ओवरल बढ़िया क्रिकेट सभी के द्वारा, तो जल्दी यहां से अब प्रेजन्टेशन की सुरुवात होगी, तो सबसे पहले, सभी का धन्यवाद, वापिस सभी को हम थैंक्सपूल रहेंगे सभी के, और चेंपियन टीम को भी, कॉंग्रिचलेशन, वेल्डन, सभी ने बहुत ही बढ़िया क्रिकेट का प्रदर्शन, क्या सभी टीमों ने, यहां पर देखा जाए, भले गोरगाम वारियर्स की टीम जीती है, लेकिन सामने हारा कोई भी नहीं है, जीत क्रिकेट की हुई है, जीत पाटीदार समाज की हु अब ओपन समाज में फाइनल में हारे, लेकिन उस प्रदर्शन को अब मैं चाहूंगा कि आप एज एक चैंपियन के तौर पे आंतर समाज में भी अपने आपको प्रस्थाबित कीजे, क्योंकि आप डीजव करते हैं, आपके पास अच्छे क्रिकेटर है, बढ़िया क्रिके और 29 तारिक को भी यहाँ पे एक बहुत ही बढ़िया एक टुनामेंट खेला जाएगा, वो भी पाटीदार समाज का है, इस समाज ने अपने अंडर 23 के प्लेयर्स को बढ़ावा देने के लिए उनको एनकरीजिंग आगे बढ़ाने के लिए एक अच्छा प्लैटफर्म उन उनको प्रदान करने के लिए एक टुनामेंट का आयोजन किया गया है, अंडर 23 पाटीदार समाज का टुनामेंट 28 मई और 29 मई इसी सेटर डे और संडे को वो खेला जाएगा, उसके बाद वो सीजन का एंड होगा इस ग्राउंड का, तो सभी का धन्यवाद पूरी मेनेजम कमिटी, जो भी टीम मेंबर, सभी ओनर्स, जो आपके नजाब को स्क्रीन के उपर नजर आ रहे है, बहुत-बहुत धन्यवाद सभी का, और अब हम आगे बढ़ते हैं, इस मैसब पाटीदार समाज टुनामेंट 2022 आठ टीमों की ये टुनामेंट आठ टीमों ने इस प्रतिय में अगर देखा जाए, तो इनाम जो पहला इनाम है, बेस्ट बैट्समेंट का, जो सबसे बढ़िया बल्ले बाज इस पूरे दिन हमें लगे, as a Creek Heroes application के according अगर बात करें, तो प्रजय पटेल, गोरगाउं वारियर्स के कप्तान है, प्रजय पटेल, बेस्ट बैट्समेंट क ट्रोफी, उनको देने के लिए मैं प्रसंद पटेल को इनवाइट करूँगा, प्रसंद पटेल, वो आएंगे, प्रसंद पटेल, उनके हातों से बेस्ट बैट्समेंट की ट्रोफी, वो इनायत की जाएगी, प्रजय पटेल, काभीले तारिफ, और ये बेस्ट बैट्समें की खास जो बात लगी है ना कि आज उन्होंने रेकोर्ड तोड़ा है 6 गेंदों में 6 6-र लगाए है बहुत ही बड़े कहते हैं ने कुछ खेलाड़ी विपरित परिस्थे में तूट जाते हैं लेकिन ऐसे खेलाड़ी के लिए अमित लीलापर को इन्वाइट करूँगा और वो बेस्ट बॉलर की ट्रोफी दी जाती है मिराज पटेल मिराज पटेल आज बने है महमत सिराज क्योंकि उसी प्रकार की गेंदबाजी की है उन्होंने और तालियों के साथ इनका इस्तक्बाल किया जाए क्योंकि मिराज पटेल अच्छी गेंदबाजी की है आज पूरे दिन एक उबरता गेंदबाज मिला है पाटीदार समाज को और थैंक्यू अमित भाई उसके अलावा और आगे मैन अब दा सिरिस जो इस टूनामेंड में सेंटर पर्सन अफ द जो होगा उसकी बात की जाए तो उस टॉफी को देने के लिए मैं यहाँ पे आमंतरित करूँगा स्रेई पटेल को स्रेई पटेल एक होनहार अल्राउंडर है हेमन भाई के सुपुत्र तो ये टॉफी मैनबदा सिरिस की दी जाती है राज पटेल कलियारी राज पटेल कलियारी से गरेलू क्रिकेट खिलते हैं और उम्दा प्रदसन उनके द्वारा हरफन मौला खिलारी आखरी फाइनल में भी वो लड़े अंतक उन्होंने हार नहीं मानी उन्होंने अपना जज़बा रखा और एक स्टेटमेंट क्लियर किया कि फाइनल भले हारे है लेकिन मैं अभी भी मौजुद हूँ तो बहुत ही बढ़िया पारी तो ये थे तीन पूरसकार और अब आगे रनर सब अबियसली हम जानते हैं अब बले फाइनल में हारे लेकिन आपका जज़बा जो था ना वो बहुत ही बढ़िया था और आपने हार नहीं मानी वो कहते हैं ना के हारना बुरी बात नहीं लेकिन हार मानना ये बुरी बात है लेकिन वो हार नहीं मानी सिंधई ने 27 रनों से भले हारे लेकिन अंतक लड़े और अब बारी हैं यहाँ पे जो चैंपियन की ट्रॉफी हमारे सामने नजर आ रही है ये चम चमाती खुब सुरट ट्रॉफी जिसके लिए ये लड़ाई चल रही थी उसके लिए ये मैस अप पाटीदार प्रिमियर लिग चल रहा है तो ये ट्रॉफी देने के लिए मैं हेमन भाई पटेल को इन्वाइट कुरेंगा एक और वन अप ग्रेट लेजंडरी क्रिकेटर फ्रम पाटीदार समझ और चैंपियन गोर्गाउं वारियास गोर्गाउं वारियर के कप्तान प्रजय पतेल और उनके साथ पूरी टीम भी थोड़ी देर में उनको जॉइन करेंगी ट्रॉफी के साथ तो बहुत ही बढ़िया प्रदस्शन बेल दौन and many congratulations to Gorgaam Warrior and also for the management of Gorgaam Warriors and also I would like to thanks all the member all the all the members all the they are contributed very well behind the screen and also in front of the screen for the smooth conducting of this tournament thanks thanks to all of you झाल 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 झाल